नमस्कार साथियों और आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे जनवरी 2021 के करेंट फेस के बारे में आपको बता दो जनवरी महिने में जो भी आपकी घटना गटी हुई है देश की हो दुनिया की हो या फिर आपकी राज्य से हो उनसे आपकी परिच्छा में किस तरह की कुश् को यहां सामिल किया गया है और इस तरह की कुश्चंस आप सभी जानते हैं कि स्टेट PCSO, Civil Service को इन सब में पूछे जाते रहते हैं वंडे एक्जाम में आप देख लिए SSC, Bank, Railway, Post Office या सिक्छक या आप देखते होंगे कि पुलिस भरती में भी पूछ लेता है पेपर होता ह जो SI में इस तरह के देखिए सीधी सी बात है कि आप अगर किसी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं, Government एक्जाम की तयारी कर रहे हैं और उसमें आपके इस तरह की कुश्चंस पूछे जाते हैं कि एक लाइन में आप देखते हैं कुश्चंस दे देता है और नीचे चार ओप्सन दे देता है आपके लिए, तो एक क्लास आपके लिए बहुत ही मात्वोड रहेगे और इस क्लास में आपके वही कुश्चंस सामिल किये गए हैं, जो आपकी परिक्षाओं में आने की संभा होना है और एक बात और आपको बता दो, देखें आप लोग जब भी किसी एक्जा आँकड़ी कहने का मतलब होता है कि आप देखिए इस दिवस की कौन सी इस साल की कौन सी थीम है आप समझ रहे हैं आप या फिर आप देखिए कोई report जारी की जाती है जैसे मालनी जे आसमानता report ये आप देखते होंगे कि gender gap index आदा है ये पहली बार कब जारी किया गया था ये आपके इस्थाई आंक्डे हो गया है इसे आप लोग क्या कह देते हैं इस्टेटिक जीके भी कह देते हैं इन आंक्डों को हम भी हम लोग देखेंगे और जो करेंट अपेस से जुड़े इससे फैक्ट होंगे उने भी हम लोग विस्तार से जाननी की कौसिस करेंगे और याद रखी है किलास थोड़ी लंबी हो सकती है उसमें कोई द्वराय नहीं ह सूची बना देता हूँ उसमें 12 महीने का आपका करेंट पेस जो भी होगा वो डला रहेगा वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं और इसकी पीडियाप की बात करूं तो आपको टेलीगराम आप लोग जोईन किये होंगे वहां इसकी पीडियाप भी आपको डाल देंगे य क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं नव वर्स एक उस्ताव की तरह पूरे विस्त में अलग-अलग इस्थानों पर अलग-अलग तितियों और विधियों से मनाया जाता है जैसे आप लोग अंग्रेजी कलेंडर में देख लिए इसमें आप सभी को मालु हुए कि जब आप रखना चाहिए और इसमें आप लोग क्या लगाएगे यह उप्सन आपका बिल्कुस सही रहेगा इसमें और आप देखे मद्य आप देखेंगे भारत मेरे म는 अहान जाता है समझ रहे हैं आप लोग लेकिन आपको बता दूह भारत में आप लेगते में वह WORK कि महीने म से तो यह आप लोग कुछ याद रख सकते हैं यह भी आप लोग याद रिखिए हिंदुओं में अगर हम लोग बात करें से तो चैद नव रात्री के पिथम दिन यानि कि गुड़ी पढ़वा पर हर साल विक्रम संबत के अनुसार चैद सोकल पिती बदा से आरम होता है हिंद को नौ वर्स ठीक है तो से भी आप लोग याद रखिएगा दूसरा कुश्चन हमारे सामने हैं अंगला कुश्चन किस एब बन विस चैंपियन को वेटेन का नाइट होड सम्मान मिला हुआ है इसमें आपके सामने चार ओप्सन दिए गया है चार ओप्सन आपको देखने को मिलेगा इसमें कह रहा है कि वाल्टेरी बोटास दूसरा है लुईस हैमिल्टन तीसरा है मैक्स अ बेश्च ट्पन और डी है आपका इलैकस अलवन आप लोगों को इसमें से सही आंसर चुनना है तो इसमें आप लोग देखेंगे क्या होगा लूइस हैमिल्टन यानि कि जैसा रहेगा बिल्कुल सही रहेगा साधवार की F1 विस्ट चेंपियंसिफ लुईस हैमिल्टन को अफ सर की उपादी मिल गई है और वेटिश ड्राइवर हैमिल्टन को बेटेन की क्वीन एलिजा बेट ने सर्वोच नागरिक सम्मान नाइट से सम्मानित किया है और आपको लगाया जाता है और हमेल्टन ने ऐस सम्मान पाने वाली छिटे फर्मूला ऊबन ड्राइवर है, हमेल्टन में पहली 5 ड्राइवर्स को यह सम्मान मिल चुका है इसमें आप देखिएंके सर जैकी स्टिवाट हैं सर इस्टेलिंग मौस हैं सर फैंक भिलियम सैं सर पैटरिक ह और सर्ज जैग वॉथम हैं इस सम्मान को पाने वाले ठीक है तो इसमें आपका पी ओप्सन रहेगा अंगला कुश्चन हमसे हैं क्या पूछ रहा है भारत ने निमोनिया की भारत ने निमोनिया की पहली सौधेसी वैक्सीन लॉंच किया है इसका नाम क्या है बताएए भारत न इसमें नेमोनिया की पहली सौधेसी यानि की देसी बैक्सीन लॉंच की या जिसका नाम क्या है इसमें आपका शॉप्सन कहरा है न्यूं मोघ क्शूót бол, बी ख कह रहा है रहा है न्यूं मों पेट और ठीक है यानि कि ए ओंप्सन इसमें दिलकुँ और रहेगा क्या रहेगा डियोप्शन आपका बिल्कुछ सही रहेगा और भारत ने निमोनिया की वैक्सीन डवलाफ करने में की मामले में सफलता प्राप्त कर ली और आप जानते हैं पूने में एक संस्था है सीरम इंस्टिटीट आफ इंडिया इसने भारत की पहली सौधिसी व बिल एंड मिलिंडा गेट्स फांडेशन के वीच एक दसक में सहीव से डिवलप किया गया है अब आप लोग कहेंगे यहां दो संस्थाओं का भी जिक्र हुआ है तो इनके बारे में भी जान लिए एक तो सीरम इस्टिटीट आफ इंडिया के बारे में और एक आप देख र में याद रखिएगा और पूने भारत में इसका मुख्याले आपको देखने को मिलेगा अगर हम लोग विल और मिलेंडा गेट्स की बात करें तो इसकी स्थाबना सन 2000 में हुई थी कहा हुई थी सन 2000 में और इसका अगर आप लोगों को हेड़क्वाटर जानना है तो वासिं को आप लोग अगर पूछे जाते एं कृष्टंस तरह कि तो उनके आंसर भी दे पाएंगे अंगला कुछें आपकी सामने क्या हुझ रहे हैं अंगला कुश्चन हमसे पूछ रहा है कौन सेल के अध्यक्ष का कारभार गरहन करने वाली पिथम महला बनी है कौन सेल के अध्यक्ष का कारभार समालने वाली पिथम महला बनी होई है इसमें आपके पास आप्सन है अनीता चौदरी देपिका सिंग सोभा मंडल सोभा देवग यानि कि आप लोग क्या लगाएंगे, C option विल्कुल सही रहेगा, C option सही रहेगा, अब आप लोग कहेंगे कि sell का पूरा full form क्या होता है, क्योंकि आप देखते हैं, bank हो फिर आपका railway हो इस तरह इक चाओं में, इसके full form से भी questions पूंच लेता है, तो इसका full form है Steel Authority of India Limited, इसका कार आपना हुई थी, 19 जनवरी, 1915 को, इसका headquarter आपको कहां देखने को मिलेगा, New Delhi में, ठीक है, चलते हैं अंगले question की तरफ, अंगला question हम से पूंच रहा है, कौन बैक्ती, नए उप्चुनाओ, आयुक्त, नियुक्त किये गए हैं, क्या पूंच रहा है, कौन बैक्ती, नए उप्चुनाओ, आयुक्त, नियुक्त किये गए हैं, यह जनवरी के महीने में हुई थे, इसलिए आप लोगों से questions पूंच रहा है, इसमें आप पूंच रहा है, करनात, B कह रहा है, ओमेश, सिन्हा, C कह रहा है, राजिंद भोसली, और D इसमें आप से कह रहा है, दिवाकर सिन्हा, बताईए, इन में से क्या लगा होगे, तो मुझे लगता है कि आप लोगों ने लगा दिया होगा, उमेश, सिन्हा, उमेश, सिन्हा, चुनाओ के आयोग के बारे में अगर बात करें आपसे, तो आप सभी जानते हैं कि राश्पती के द्वारा इसकी नियुक्ति की जाती है, इसमें कोई दोरा नहीं होने चाहिए, भारती निरवाचन आयोगा, आप लोगों ने समीधान में पड़ा भी होगा, और आपको बता दू, जो उमेश सिन्हा है, यह उतर्पते स्केडर के बर्स 1986 के आई, एसा अधिकारी भी है, ठीक है, तो यह भी आप लोग या अगर हम लोग बात करें भारती निरवाचन आयोग के बारे में, तो इसकी स्थापना की बात करें तो 25 जन्मरी 1950 को इसकी स्थापना की गई थी, और आप सभी लोग जानते हैं कि भारती निरवाचन आयोग का काम होता है, लोग सभा, राश्टपती, उपराश्टपती, रा राज्यों में भी अपना चुनाओ आयों होता है ठीक है और इसमें लोग चुनाओ के पहले अध्यक्छ की बात करें तो सुकुमार सेन् थी और जिसका हेड़कोटर आपको निव दिल्ली में देखने को मिलेगा कहां देखने को मिलेगा और इसमें आप देखेंगे अगर तो इसमें क्या देखना है आप लोगों को 25 जनवरी 1950 तो आप लोगों ने date याद रखी लिए कि नहीं रखी है तो रहा लिए कि नहीं रखी है और एसे आप लोग जरूर याद रखेगा और सम्मीधान का आर्टिकल अनुचित 324, चुनाओ आयुक से सम्मंदित है, इसको भी आप लोग याद रखेएगा तो इसमें आप लोग B option लगाएगे ठीक है? अंगला question है, हमारे साबने, कौन बैक्ती केंदری उद्धोगिक सुरक्षाबल के नए माहनिदेशक बने है? बताए, क्या लगाऊगे इसमें? कौन बैक्ति हाल में ही केंदری सुरक्षाबल के नए माहनिदेशक बने है? इसमें आप लोगों के सामने option है नरेंद राजपूद, B कर रहा है विमलेश चौदरी, C कर रहा है सुबोध जैसवाल और D कर रहा है दीपक धीरज आप लोग NDA की तैयारी करते हैं तो आपने देखा होगा इस तरह की questions फूच लेता है कई बार, ठीक है? तो इसमें आप लोग क्या लगा होगे हैं? बताइए तो इसमें आप देखेंगे सुबोध जैसवाल होगे, C option आपका बिल्कु सही होगा क्या होगा? C option बिल्कु सही होगा और जैसवाल के बारे में अगर हम बात करें तो महाराष्ट केरर के 1985 बैच के IPS अधिकारे हैं, अभी क्या हैं? IPS अधिकारी रहे हैं और उनकी नियुकति पद भार गहन करने के से 30 सेप्टमबर 2022 तक प्रभावी रहेगी, याद रखिएगा आती है केंद्रिय उड दोगेक सुरक्षा वलके तो इसकी स्थापना आपको पताओं कि 10.GO89 की गई थी, इसका हैड़कॉरटर आपको न्यु दिल्ली में मास्टर बने हैं लियोन मेंडुक का भारत की कौन से ग्रेंड मास्टर बने हैं 63 शर्षट भी एकत्र भी 78 बताइए इनमें से कौन होगा तो आप लोगों को याद रखना चीज़ इसमें सर्षट भी होंगे 67 क्या होगा 67 भारत की लियोन में मिंडॉन का मज आपको बता दूँ कि 14 वर्स की उम्र में भारत की सरसट भी ग्रेंड मास्टर बन गये हैं और आपको बता दूँ कि में इटली में तीसरा और आखरी नौर्म हासिल करते हुए या उपलब्दी अपने नाम की हुई है और आपको बता बात की गई है तो गुआ के बारे में भी कुछ याद रखियेगा और आम ऐसे कहीं लोगों की दिल्चस्वी भी रहती है गुआ जाने की जात रहती है या नहीं रहती है यह जूट बोल रहा हूँ तो आपको बता दूँ कि गुआ राज्य के बारे में तो आप सभी को सीटें हैं और विधान सवा में आपकी 40 सीटें आपको देखने को मुलेगी याद रखें इस तरह के कुश्चन्स पूच लेता है कई बार ठीक है सेटों के बारे में भी कुश्चन्स आ जाते हैं अब चलते हैं हम लोग अंगली कुश्चन की तरफ अंगला कुश्चन क्या पूच रहा है पिती बस विस व्रेल डिवस का मनाय जाता है बताईए विस varying दिवस आपके सामने 4 अप्शन दिये गए दो जनवरी चार जनवरी पांत जनवरी तेन जनवरी तो बताईए कुछ तो आपको उता दू चार जनवरी को और हल साल आप देखते होंगे चार जनवरी को विस्ट व्रेल दिबस के तौर पर लुईस बैल की जैन्दी पर मनाये जाते हैं और व्रेल लिपी के विसकारक थे लुईस बैल इनका जनब हुआ था 4 जनवरी 1809 फ्रांस में और आप सभी को मलग हुगा कि ये ब्रेल एक ऐसी भासा है जिसका उपयोग दिश्टी बादक लोग जिनकी आखे खराब होती है लोग पढ़ने और लिखने के लिए करते हैं तो इसे आप लोग जरूर याद रखेगा ठीक है और आपको यह भी याद रखने उनके सम्मान में किनके लुई ब्रेल के दोजार उन्नीस में सहित्तराष्ट महासवार द्वारा विस ब्रेल दिवस अनमोधित यानी वनाने कब किया गया था एक तरह से ठीक है तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं आंगे चलते हैं हम लोग अंगला कुश्शन क्या है हमारे सामने किस राजसरकार ने राज में तमिल अकादमी की इस्थापना की है बताइए किस राजसरकार ने राज में तमिल अकादमी की इस्थापना की हुई है बिहार दिल्ली गुवा पंजाब तो इसमें आप लोग दिल्ली लगाएंगे दिल्ली के बारे में भी कुछ पॉइंट आपको बता दो क्योंकि आप देखिए राजधानी है हमारी दिल्ली और आप से कुश्चन्स हो सकता है पूछ ले तो याद रखे दिल्ली भारत की राज से से कादा क्या जाधान भी करते हैं सिक्छा के लिए स्वास्त के लिए श्मझे रहे हैं अगर आप लोग यहां विदाल्सवा सीटों की बात करें तो आपको 90 सीटने को बहें और लोग सब्सक्राइब लोग आपको 7 सीट धे मे dif देखने को बहें राज सब्सक्राइब अ तो ये भी आप लोग याद रखेगा आगे चलते हैं हम लोग अंगला कुष्चन है हमारे समने इन मैंसे कौन जम्मू कस्मीर बलद्दाक के नए चीफ जस्टिस बने है जस्टिस पायल गोस्वामी जस्टिस सुरेस चत्रवेदी जस्टिस पंकस मित्थल और जस्टिस होएं कि जम्मू कस्मीर को दो भागों माट तिया गया था जम्मू कस्मीर लद्दाक और आप देखें दोनों आपके संगसासिट एक तरसे राज्ज्य हैं आपके केंदसासिट ऑर आप सभी को मालूगा कि लद्दाक में आपके राजवाल होंगी और लेकिन विधानसभा का यहीं होगी लेकिन जमु कस्मीर में दिल्ले की तरह आप देखेंग्य बिधान सब्हाभी आपको देखनेे को मिलेगी। तो इसमें आप देखेंगे सी ऑप्सन आपका विल्कु सही कर रहेगा पंकच मिदतल और इसके बारे में अगर आप दोनों के लिए आपका एक तरह से क्या है हाई कोट है ना इसलिए आप समझ रहे हैं तो जम्मू किस्मीर के बारे मैं आपको बता दूं तो आप सभी जानते हैं कि यह बहुत पुराना राज है इसका फाउंडे सन की बात करें तो 14 मैं 1954 की पास देखने को मिलेगा लेकर लग 30 सक्रूबर 2019 को यह अस्तित में आया था ठीक है तो यह आप लोग याद रख सकते हैं और इसकी राध्धानी की बात करें तो लद्दा की कहां देखने को मिलेगी लेसे करने को मिलेगी ये आपलो याद रख separately और नए अगर सौरूम में बात करें जमूग असमीर की तो अभी आपने देखा है आया हुआ है कोई बड़ी बात नहीं है कि बड़ी बात हो तो बताईएगा ठीक है और जमूग की सबसे बड़ा नगर और जमूग नगर समझें है चली अंगले कुष्टन की तरफ हम लोग कौन बेकटी अखिल भारतिये चेस फाइडरेशन की नए अद्धेक्च बने हैं बताईए आप लोग चार ओप्सन आपकी सामने दिए गए नीरा साय नंद किसोर जैन याराकिस पम्वी तामवी और संजे कपूर तो यह समें याल रखें संजे कपूर होंगे कौन होगे आप पूछेंगे कि इसके बारे में भी बता दीजे ओल इंडिया चेस फांड फैड़रेशन के बारे में तो आपको बता दूँ इसका हेड़कॉर्टर आपको चैन्ने में देखने को मिलेगा और इसका इसकी स्थापना उन्नीस से इंक्यावन में हुई थी ठीक है यह भी तक जीतने वाली खिलाडियों को तीन करोर उपे देने की घोष्णा किये हुई है पहला इसमें कुष्टन क्या है पंजाब राजिस्थान उत्तरविदेश तमिलाडू बताइए आप लोग तो इसमें राजिस्थान होगा अब आप कहेंगी राजिस्थान के बारे में भी क तो 1949 में इसकी स्थाफना उगई थी 30 मार्च 1949 को अस्तित में आ चुका था इसकी क्यापिटल जैपूर है आप लोग यानि की क्यापिटल कहने का मतलब राजधानी की बात कर रहा हूं और आपको बता दूँ यहां विदान सभा सीटों की बात करें तो 200 सीटें देखने कुम तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं चलते हैं अंगले कुश्चन की तरफ और मेरा ऐसा मानना है कि देखिए कोई मेडल जीत के आजाता है उसके बाद आप उस पर पैसों की बरसात करते हैं मुझे लगता है यही पैसा अगर आप लोग पहले खिलाडियों के जो पिसीख्छन होता है आप वो जब सीखते हैं उस समय खरच किया जाए तो आप देखिए हमारे देश में मेडल जीतने व किस तरह इसी ने सम्मानित किया जाता है अंगला खुश्चन ने कौन बेक्ती भारत में बेटिंग के नए उच्चायुक्त नूप्त किये गए हैं बताइए कौन होंगे इसमें अब पहला option क्या रहा है आरूमाडो पीटर्सन बी कह रहा है आपका एलेकजंडर एलिस जेपी थॉमस हूजों जोंसन बताएए तो इसमें आप याद रखेए बी-उप्शन होगा एलेकजंडर एलिस क्या होगा एलेकजंडर एलिस भारत में वेटे साइक कमिशनर एक तरह से नुक किये गए हैं ठीक है अंगले कुश्चिन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कौन वेक्ति भारतिय सेना के मानौ अधिकार सेल के पहले तर्मुक बने हैं कौन वेक्ति मानौ अधिकार सेल के पहले तर्मुक बने हैं देखें, मानो अधिकार से हलकाने का मतलब होता है कि आप लोग इंसान है, आपके अधिकार होते हैं, आपके अधिकारों को आपने देखा होगा संभीधार के भाग तीन में आप लोग मौलिक अधिकार भी देखते हैं, और आप लोगों कई तरह के मौलिक अधिकार भी मिले ह बोलने की सुतंता है आप लोगों को लिखने की सुतंता दी गई है आप देखिए आने जाने की सुतंता दी गई है आपको विरोत पर दसन करने की सुतंता दी गई है आपको संगठन बनाने की सुतंता दी गई है लेकिन याद रखिए इस सुतंता आप लोगों को वहीं तक द मानवर्धिकार सेल की पहले त्रमुक कौन बने हुए है इसमें यह आप्सोन कहा रहा हे? रगुनाद सिंग्, जितन सिंग्, मोहन चोपड़ा गोतम चोहान तो याद रखिए गोतम चोहान होगे cooling कौन होगे gotham चोहान भालतिय सेना ने पहली बार माना अधिकार मुद्देफर गौर करने और बलके ट्रैक रेकूर्ड को बहतर बनाने के लिए सुझाओ देने के लिए प्रमुक मेजर रेंग के अधिकारी की नियुक्ति की है और मेजर जनरल गौतम चोहन ने ये अत्रिक्त महाने दे सकते माना अधिकार की रूम में अपना पदल एक तरसे गहन किया हुआ है ठीक है तो ये भी आप लोग याद रखेगा अंगले कुश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं अंगला कुश्चन क्या मुश्रा है हम से जारी The Chronicle of Philanthropy 2020 की रिपोर्ट में कौन सबसे बड़े दानवीर बने हैं बताइए कौन सबसे बड़े दानवीर बने हुए हैं दानी आप लोग समझते ना उसी की बात की जा रही है तो इसमें आप लोगों से पहला रतन टाटा जेफ बेजोस मार्क जुकरवर ऑथर ब्लेंग तो आपको बता दो इसमें आपके होंगी जेफ बेजोस यानि की बी ओप्सन आपका बिलकुत सही रहे गया है आप देखिए बिजनेस में नहों और आप देखिए अगर यह कमात करते हैं तो बहुत सारे एक तरह से क्या करते हैं दान भी करते हैं आप देखेंगे जारी दा क्रोनिकल ऑफ ठिलान थरौफी एक तरह से आप कहसे कि बारिसिक रिपोर्ट है हर साल यह निकलती है और इसके मताबिक दुनिया के सबसे अमीज सक्षन ने 2020 में सबसे बड़ा द 732.49 अरब रुपी होते हैं दान किये थे और पिछली सालों के माकाबले इससे बार अरब पतियों ने कम दान किया है विजोस के दान को यदी एक और और देखें तो 2020 में 10 तरवादिक दान करने वालों में से 2.6 अरब डॉलर यानि कि 190.46 अरब रुपी का युग दान किया ह है जो आप देखें कि वर्स 2011 के बाद सबसे कमदान है क्योंकि कोरोना महामारी में आप लोग याद रखें बहुत लोगों को फरक पड़ा है अगर हम लोग इसके क्रोनीकल और थेलेंथ्रोफी की बात करें तो इसकी इस्थापना 1988 में की गई थी ठीक है यह आप लोग की हुई है बताइए इसमें आप लोग क्या करोगे हरियाना लगाओगे विहार लगाओगे या फिर आप देखिए मद्पिदेश यासम लगाओगे बताइए तो मुझे लगता है इसमें से आप लोग मद्पिदेश लगा दोगे क्या होगा मद्पिदेश होगा इसमें और और अब आप कहेंगे कि मद्धिदेश के बारे में भी कुछ बता दीजे तो आप लोग कहेंगे तो बता देता हूँ जरूर बताओंगा आप लोगों से वादा किया है तो वादा तो निभाना ही पड़ेगा तो आपको बता दो देखें सन 2000 के पहले मद्धिदेश छेतफल मे सबसे बड़ा राज जुगा करता था जब तक आप देखेंगे चटीज़ गड़ आपका मद्धिदेश का हिस्सा था लेकिन आप सभी को मालूएं कि चटीज़ सन 2000 में अलग कर दिया जाता है मद्धिदेश से और एक नया राज बनाया जाता है उसके बाद मद्धिदेश क नमबर दूसरा है चेथफल की दृष्टी से पहले स्थान पर आपका राजिस्तान है और आपको बता दूँ इसका राज बनानी की बात होते हैं एक नमबर 1956 को इसे राज बनाया गया था एक नमबर सन 2000 को इसे पुनरगठन करके 36 गड़ को अलग कर दिया गया था इसकी रा से संबंदित भार्थी खलाड़ी माइकल किंडो का नेधन हो गया यानि की मौत हो गयी यानि की डेथ हो गयी बताइए किस खेल से जुड़े हुए थे हौकी फोटबॉल करकेट बास्केटबॉल तो हौकी याद रखिएगा इसमें क्या याद रखिएगा हौकी आप लोगो उनको याद रखना पड़ेगा ये हौकी से जोड़े हुए थे वर्स 1975 में हौकी विस्तिकब में भारत को जीत दिलाने वाले माइकल किंडो का 73 की एज में उनकी देयर्थ हो गई ठीक है तो आप लोग याद रखिएगा आँगे चलते हैं लोग कुश्टन क्या पूछ रहा है अंगला आपसे किस देश ने हाल में ही मित्युदंड की सजा को समात कर दिया आप लोग देखते हैं फांसी या मित्युदंड यानि की मौत की सजा उसी की बात की जा रही है तो इसमें आप देखेंगे साउदी एरब लोग देखते हैं ना यूरेसिया में इस्तित एक देश है यूरोम में भी और एसिया में भी ठीक है और चेटफल्म की आधर पर आप देखें दुनिया का सबसे बड़ा सबसे नौबा सबसे बड़ा राज्य एक तरह से और आपको बता दूं यह पहले सोविय संग का हिस्स समझे रहे हैं आप लोग चलिए तो यह भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में कजाग के राष्टपती ने कानून में संसदी पिस्ताव पर हस्ताक्षर किये जिसमें वित्युदन के उन्मूलन काहन किया यानि कि खतम करने की बात की गई है ठीक है मद्देशिया में लगबग 20 बरसों से बिखलांग है एक तरह से चलें आंगे हम लोग अंगला कुशन क्या होश्रा है हमसे हमारे दिश्च में अभी आप जानते हैं कि होती है मौत की सजा दी जाती है फांसी दी जाती है मित्युदन्ड दिया जाता है किसी आंद्विदेश हाई कोट की में नहीं मुख नयादीश कि रूम में निघ किया गया है बिमलीश कुमार गोड अजीस सिंग चावला अरूप कुमार गोषवामी सीतारम सर्मा बताइए अप लोग तो इसमें आप लोग एखेंगे ल्ग क्या लगा बीं अरूप कुमार कुस्वापी क्या लगा गें अरूप कुमार को सौम Always तरह से उच्छे नहाला की और बात आती है अंदप्पेडेस की तो अंधपदस के बारे में भी बता देता हूँ पहले आप लोगों को मालर होगा कि अँदप्पिदेस का हिसा ही हुगा करता ठाते लेकिन अब आप सभी जानते हैं कि उसी अलग राज बना दिया गया इसके इस्तापना एक नबंबर 1956 को भी थी इसकी केपिटल यानि कि अगर हम लोग राध्धानी की बात करें तो अमरावती देखने को मिलेगा और आप सभी लोगों को एक पॉइंट वर रियाद होगा एक कुष्चन से भी कई वार पर इच्छाओं में पूछा जा चुका है भासाई अधार पर गठित होने वाला पहला राज आज सभा में 11 सीटें देखने को मिलेगी लोग सभा में 25 सीटें देखने को मिलेगी कितनी 25 ठीक है आंगे कुष्चन से हमारा अंगला किसे गूगल क्लाउड की एसिया पिसांच्छित की प्रमुक की रोम में नियुक्त किया गया है आप लोग बताइए इसमें पहला ओप् कौन करन वाजवा यह आप लोग गूगल क्लाउड फिलोट फॉर्म के बारे में बात करें तो आपको मालू होगा यह लॉंच हुआ था अपरेल 2008 में इसका ओनर है आपका कौन है गूगल ही है ठीक है यानि कि आप देखिए गूगल आप लोग सर्च करते हैं गूगल को एक तरह से आज का भगवान समझने लगें कुछ भी बोली आपके सामने फिरगट हो जाता है अंगला कुश्चन है मारे सामने कौन पूरुष्ट टेस्ट मैच में एमपारिंग करने वाली पिथम महिला बनी है कौन पूरुष्ट टेस्ट मैच में एमपारिंग करने वाली क्या लगाओगे इसमें तो आप याद रखे डी ओप्सन होगा किलेयर पोलो साग ठीक है और साथ जनवरी 2021 की बात है भारत और अस्टेलिया के वीचे एक सिडनी में क्रिकेट ग्राउंड में मैच हुया था और किलेयर पोलो साग एंपारी करने वाली पिथम महला बनी है और 32 साल की पोलो साग एस मैच में चौथे या एंपारी की भूमक्या निभार ही थी ठीक है तो यह आप लोग जरूरी याद रखेंगे चलिए अंगले क्विश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं अमेरिकी राष्टपती जो वाइडिन ने किसी अपना अटाउनी जनल चुना ह बताइए केमरो रोच एलेक्स जोसिंडा मेरिक गार्डलेंड पीटर मार्वल तो याद रखें मेरिक गार्डलेंड होंगे इसमें आप सभी लोगों को मालू होगा कि अमेरिकी राष्टपती पहले डॉनल्ड ट्रम्प हुआ करते थे अब नए निर्वाचित राष्टपती हैं जो वाइडिन समय रहे हैं आप लो चलिए अंगले कुश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लो पिती वर्ष यानि की हर साल फिरवासी भारती दिवस कब मनाया जाता है इसमें आपके सामने ओप्सन है 8 जनवरी 9 जनवरी 10 जनवरी और यह है आपका 13 जनवरी इन 4 ओप्सन में से एक ओप्सन सही होगा वही ओप्सन आप लोगों को चुनना है अब आप लोग कहेंगे कि एक तो सही होगा लेकिन कौन सा सही होगा यह आप लोगों को बताना होगा तो याद रखी 9 जनवरी होगा इसमें क्या होगा 9 जनवरी आपका बिल्कु सही होगा यानि कि भी ओप्सन आपका बिल्कु सही होगा और पहली बार ये 2003 में मनाये गया था समझ रहे हैं कब मनाये गया था 2003 में बनाये गया था इसे नौ जन्वरी समझ रहे है कि नहीं समझ रहे हो कि अगर हम लोग इसकी इसकी बिसाय यानी की थीम की अगर बात करें तो आत्म निर्भर भारत में योगदान इसकी थीम रखी गई थी क्योंकि आप सभी को मालुख होगा कि इस तरह की थीम के बारे को कुश्टन्स कई बार पूँच लेता है समझ रहे हैं आप लोग तो इनके बारे में भी जरूर याद रखा करें गया मालुख चला कुश्टन्स आपकी सामने आ गया और आप लोगोंने अंसर नहीं दे पाए नहीं दे पाए समझ रहे हैं आत्म निर्भर भारत में योगदान और इसके मुख अतिती थी थी सुरी नाम की राश्पती चंदिका प्रिसाज संतोस की यह भी तरवासी माना जाता है वो दच्छड अफीका से वापस भारत लोटे थे उन्होंने भारत की सुतंता संगराम का नितित किया था और भारत की जीवन को सदेओं के लिए बदल दिया था एक तरह से उसी समय को एक तरह से आप लोग क्या मनाते हैं तरवासी भारती दिवस की मनाते हैं तो इसी आफ लोग याद रख सकते हैं चली अंगले कुष्टन की तरव हम लोग बढ़ते हैं अंगला कुश्टन हम आते सामने क्या है किस राज्य में भारत का पहला फायर पार्क खोला गया है आपके सामने हैं तमिलाडू जहरखन महाराष्ट उरीसा तो आप ल भूमनेसवर में देश का पहला फायर फार्ग खोला गया है इसका उद्देश सामन जन को अगनी सुरक्षा से संबंदित ओपायों के पिती ज्यागरू करना है ठीक है याद रखिएगा चलें तो अंगली कुष्ण की तरक चलें या पर उडिसा के बारे में कुछ पॉइंट आप लोगों को बता दूँ वरना आप लोग कहेंगे कि उडिसा के बारे में आप लोग कुछ नहीं बताए तो उडिसा के बारे में अगर हम बात करें तो 26 जनवरी 1950 को इसका गठन हुआ था इसकी राध्धानी आपको भूवनेसवर में देखने को मिलेगी और यहां विध राज में इतनी सीटें आपको सही चुनना होता है उनमेसे तो आप लोग याद रखिएगा ठीक है और वैसे अपने राज के बारे में तो आप लोगों को याद रखना ही होगा क्योंकि आप लोग जब इस्टेट लेवल का कोई एक जम देते हैं तो उसमें जरूर इस तरह क्यine questions पूछ लेता है अंगला question है कौन भारती है मूल के बेक्ति अमेरीकी सेना के मुख सूचना अधिकारी बने हुए क्या बने हैं मुख सूचना अधिकारी बने हुए इसमें देखें आप लोगों कि असोख निगम अरविंध प्रजापत राज एयर रमेस लोखंडे तो तो इसी आप लोग याद रखिएगा चलते हैं अंगले कुश्यन की तरफ इसमें क्या लगा होगी सी ऑप्सन बता चुका हूँ ठीक किस बैंक ने सेना के जवानों के लिए सौर सैलेरी अकाउंट लांच किया हुए इसमें एक्सेस बैंक बंधन बैंक कैनरा बैंक HDFCA bank बताइए कौनसी बैंक की बात हो रही है बंधन बैंक तो इसमें क्या लगा उगए बंधन बैंक कहां कोलकाता जानते हैं आप अश्टिंबंगाल में कोलकाता आप लोगों को मालु होगा और इसके लिए बंधन बैंक ने आर्मी के साथ एक MOU भी किया हुआ है, हस्ताक्षर भी किया हुआ है, इस अकाउंट के मार्म से सेना के जबानों को कई सुविधाय भी दे जाएंगी, और जीरो बैलेंस पर अकाउंट खुलेगा, खाते में एक लाख रोपे से जानदा की रासी पर 6.30 का ब्याज भी मिलेगा और बैंक के सभी ATM पर unlimited threat transaction की सुविधा भी मिलेगी, तो हमारे आर्मी आप जानते हैं कि हमारे सेना हमारे लिए 24 गंटे खड़े रहते हैं, आप सोचिए गर्मी हो, सर्दी हो, बलसाद हो, कोई भी मोसम हो, वो हमारे लिए वहाँ खड़े हुए हैं, हमें उनका सम्मान करना चाहिए, एक ज्यान की बात नहीं दे रहा हूँ, अगर हम लोग चैन की नींद ले रहे हैं, सो रहे हैं, सांस ले रहे हैं, तो उन्हीं की बदौलत, ठीक है? अंगला कुक्षन है, कौन भारती है? अखिल भारती है, फुटवाल महासंग के पहले ओप महासचिफ बने हैं, अखिल भारती है, फुटवाल महासंग की बात हो रहे हैं, AIFF की, आरुन जादा हो, भिमल चावला, अभी से क्यादा हो, आनन सिनहा, बताइए आप लोग, तो इसकी स्थाबना 1948 में हुई थी, ठीक है, FIFE की बात हो रही है, ठीक है, और वैसे आपको बताऊं, तो यह बहुत पुरान असंग है, यह 23 जून 1937 में ही एक तरह से एस्तित में आ चुका था, एड़क्वार्टर की बात करने तो नियू दिल्ली में देखने को मिलेगा, इस हिंदी दिवस कम मनाया जाता है, बताइए, तो इसके बारे में अगर हम लोग बात करें, आप देखिए, दो तरह का हिंदी दिवस होता है, आप समझ रहे हैं, इस हिंदी दिवस या वर्ल्ड हिंदी डे, आप सभी कमाल हुगा, कम मनाया जाता है, 9 जन्वरी, 10 जन्वर को मनाया जाता है लेकिन आप लोग याद रखेंगा एक बात और 1975 में आयजित पहली हिंदी संभी इन विस्व हिंदी संभीलन की वर्सगाट को चिन्नित कंडिक्ट लिए पहले विस्व हिंदी संभीलन का उद्गाटन पिधानमंत्री इंद्रा गांधी ने किया हुए था ठी ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखेएगा 14 सेप्टमबर 1949 को राजयन सिन्भा कब पच्चासवा जनब दिन था हो क्योंकि उनकी कोसिसों के चलती ही आपको मालू होगा कि हिंदी को अधिकारी भासा के रूम में अपनाये गया था और आप भाती समिधान के अंच्छे कि आप लोगों को भूल जाओगे जनवरी चलते हैं आगे चलते हैं हम लोग अंगला कुश्चन है मारे सामने किस राजगेपूर मुकमंत्री माधाव सींग सोलंकी का 94 वर्स की उम्र में नेधन हो गया यानि कि डैथ हो गई उनकी मौत हो गई उनकी बताईए क्यों भी कुछ बताओगे गुजरात राजिस्थान महाराष्ट हर्याना तो आप सभी को मालू होने चाहिए गुजरात के थे कहां के थे गुजरात के थे अब अगर आप लोग कहें तो गुजरात के बारे में भी कुछ पॉइंट बता देता हूं और आपको मालू होने चाहिए कि गुजरात के ईकुर मुखमंत्री थे और कॉंघ्री सो पाइटी के वरेष्ट नेता भी रहे तीक है चार बार मुखमंत्री के पतपर रहे हैं समझ रहें आप लोग और एक वह भारत के विद्च मंत्री भी रह चुके थे गुजराद की अगर हम लोग बात करें तो इसकी रादधानी आपको लोगों को मालू होगा कि गांधी नगर है क्या है गांधी नगर है और इसकी स्थाबना एक नब एक माई माई 1970 को की गई थी यहां आप लोगों को बिधान सावा में 180 सीटें देखने को मिलेगी राज सावा में आपको 11 सीटें को मिलेगी और लोगसावा में आपको 26 सीटें है अब ही वहीं के हैं समझ रहat चली यहंगे चलते हैं हम लोग, कौन बैक्ती है, जैफ बैजोस को पीछे छोड़ कर, दुनिया के सबसे अमीर बैक्ती बने हैं, दुनिया के सबसे अमीर, बिल गेट्स, मार्क जुकरवर्ड, और एलोन मस्क, या फिर मुके सम्भानी, बताईए, मुके सम्भानी को आप और टेसला के CEO हैं यह, ठीक है, एलोन मस्क, दुनिया के सबसे अमीर बैक्ती बन गए हैं, इनकी संपत्ती की बात करें तो 188.5 बिलियन डॉलर थी, जो अमेजन्स के CEO जेफ वेजुस की तुल्ला में 1.5 मिलियन डॉलर आधेक है, तो यह भी आप लोग याद रखिए, टेस लागी बात करें तो इसकी इस्थाफना एक जुलाई 2003 को हुई थी, एड़कॉर्टर आपको United States में देखने को मुलीगा, USA में, चलिए अंगले question के तरफ बढ़ते हैं हम लोग, पिती वर्स राष्टी युवा दिवस कम मनाये जाता है, बताएए, आपके समने 10 जन्वरी, 11 जन्वरी, 12 जन्वरी, 13 जन्वरी, तो आप सभी कमाल होगा कि 12 जन्वरी इसमें देखने को मिलेगा, क्या देखने को मिलेगा, 12 जन्वरी, क्या 12 जन्वरी, और यह स्वामी वि रखी गई यूबा उस्तार नई भारत का ठीक है तो इसकी थे में भी याद रखी अब आप लोग कहेंगे कि बेवेका स्वामी बेवेका नंद के बारे में भी बता दीजे कुछ तो इनके बारे में भी आप लोग वैसे पड़े होंगे तो इनके इनका जनब हुआ था बारे जनबरी 1863 में कोलकाता में और इनकी डेथ हुई थी चार जुलाई 1902 को ठीक है याद रखीएगा चलते हैं आंगे चलते हैं हम लोग कौन वैक्ति अमेरिकी खुपिया एजनसी C.I.A. के नए निदेशक बने है C.I.A. जानकते हो आप देखते होंगे कि कई सभी देशों की लगभग आप देखिए खुपिया एजनसी होती है इसका पहला ऑप्शन है Cameron Charles William Burns Tom Pearson Michael Moody तो बताइए इसमें क्या करोगे William Burns टीक है तो इसमें B-Option आपका दिलकुछ सही रहेगा और इसकी इस था आपना अठारे सेप्टमबर 1947 को हुई थी Kendriya को भी आ एजनसी की टीक है USA की चले यांगे चले हम लोग अंगला कुष्टेन है हमारे सामने जारी हैनली पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा इस्तान मिला है बताइए इसमें पहला ओप्सन कह रहा है आपसे 37, 89, 85, 91 बताइए आप लोग क्या करोगे क्या लगाओगे 85 आपका बिलकुल सही है अब आप लोग कहें कि हैंली पासपोर्ट तो यादर की इंटरनेशनल एयर ट्रांजेक्सन ट्रांसपोर्ट एसोसियेशन के आकड़ों के आधार पर पिदीवस हैनले एंड पार्टर नर्स द्वारा हैनले पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया जाता है ठीक है यह आप लोग यादर जापान के पास अगर देखें आप लोग सबसे उपर देखने को बिलेगा जापान क इसों की दिना वीजा के यात्रा कर सकते हैं अपने पासपोर्ट पर कोरिया जर्मनी आपका तीसरे नंबर हुए है ठीक है भारत आप देखेंगे पचाप सी बेस्ते इस्थान पर है और अगर पाकिस्तान की बात करें तो 107 बेस्तान पर है चीन की बात करें तो 70 बेस्तान बोटा 90 सिलेलंका 100 बंगलादेश 101 नेपाल 104 एक बात और आपको बता दू देखिए याद रखिए जब भी इस तरह के कोई इंडेक्स आता है रिपोर्ट आती है सूचकांक आते हैं तो इसमें हमारे पड़ोसियों का क्या इस्थान है उन्हें भी याद रखा करेंगा चलत थे बताईए लेखक थे या अगरतग थे विज्ञानिक थे अभी नेता थे तो आप सभी को मालू होगा कि लेखक थे किताबों लिखने का काम करते थे भारती अमेरिकी उपन्यासकार बेद महता का 86 बर्स के उम्र में डैथ हो चुकी है आपको बता दूं कि 20-20 सदी के एक तोर पर जाने जाते हैं जिन्होंने अमेरिकी पाटकों की भारत से पहचान कराई और मेता 24 किताबें में बॉलकिंदा इंडियन इस्टिट्स प्रोटेट ऑफ इंडिया और महत्मा गांधी एंड एप स्टल्स सामिल है इसमें ठीक है तो 24 किताबें इन्होंने लिखी हुए मताईए कम बनाते हैं voulais इसमें पहली डिट आप लोगोंकी सामने है 15 जनवरी दूसरी कह रहा है 13 जनवरी और तीसरा कह रहा है 12 जनवरी 11 जनवरी तो आप लोगों को मालोः को कि 15 जनवरी को मनाया जाता है कब 15 जनवरी को इसके Пार बादे में कुछ Оर और कि इसके बारे में और क्या याद रख सकते हैं कुछ रखना है याद कि सेना दिवस्त कि पंद्रह जन्वरी को कि जो हमारे बहादुर सेना थे रहे सेना नहीं रहते हैं उन्हें सेलामीद भी दी जाती इस दें तो यह हमारे लिए जिन लोगों अपने जान निचागा कर दी है चलिए अंगली कुश्चन की तरफ हम लोग भरते हैं कौन बैक्ती इंटेल की नए सी इओ बने हैं इसमें पहला ओप्सन क्या कह रहा है आपसे जैंस फॉल्क भी कह रहा है पेट गल्सिंजर डी कह रहा है डेनियल गुड और डी कह रहा है जीजे इसमर्थ तो आप लोग क्या लगाएंगे पेट पेट और यह आपके गल्सिंजर ठीक है यह आप लोग याद रखिएगा और इंटेल की अगर हम लोग बात करें तो इसकी स्थापना अठारे जल जुलाई की 1960 में हुई थी और इसका हेड़क्वाटर आपको यूएसे में ही कैलिफॉनिया यूएस में ही देखने को मिलेगा ठीक है अधिकतर इस तरह की कंपनिया आप देखते होंगे यूएसे की ही रहती है ठीक है भी ऑप्सन होगा इसमें आप लोग याद रखिए अंगला कुशन है कौन बैक्ती पुर्दगाल में भारत की नए राजदूत नियुक्त किये गए है रंजन इसमें क्या कह रहा है रंजन ऊस्वाल हारून खान मनिस चौहन निरमल सिंग तो इसमें आप सभी को मालम होना चीह हैं मनिस चौहन हैं मनिस चौहन हैं भारत्ष सरकाने पोर्दगाल में मनिस चौहन को निया राज़दूत बनाये गया है भारति विदेश सेवा यान कि chicos के 1994 की अधिकारी मनीश चोहान रहे हैं तो याद रखिए चलते हैं आंगे चलते हैं जारी टुम टुम ट्राइफिक इंडेक्स 2020 के अनुसार कौन दुनिया का सबसे जानदर ट्राइफिक बाला सहर बना है इसमें आपका विजिंग चीन मॉस्को रूस मॉंबई भारत सिर्डि लगाओगे और मास्को आपको बता दो दुनिया का सबसे भीडवाला वाला सहर रहा इसके बाद दूसरे स्थान पर भारत की मंबई रही है आर्थिक राध्धानी भी आप लोग कहते हैं समझ रहे हैं तो इसे भी आप लोग याद रखेगा आंगे चलते हैं लोग क्या पूरुराष्टपदी तो आप सभी कुमाल होगा कि संगीतकार थे अच्छे संगीतकार थे क्या थे अच्छे संगीतकार थे मसूल सास्तिय गाय को संगीतकार रहे हैं ठीक है हो 89 साल की एयर की उम्र में 89 बर्स की उम्र में इनका नेधन हो गया है और गुलाब मुस्तपा ख गुलाम मुस्तापा खान आप लोगो ने कुछ मूवी इस तरह की देखी होगी उसमें समय रहे हैं तो यह याद रखीगा तीन मार्च 1931 को इनका जनम हुआ था और 17 जन्वरी 2021 को इनकी डेथ हो गई थी यह डेटें कमी पूस्ता है लेकर बता देता हूंगी कभी कुष्चन से अगर बन जाए तो आप लोग आसानी से इसका अंसर दे सकेंगे अंगला कुष्चन है किस देश की फटोवालर बैन रूनी ने खेल से सन्यास लिया है एक किस देश के थे इंग्लेंड ब्राजील रोस क कानाड़ा तो याद रखें इंग्लेंड के थे कहां कि थे इंग्लेंड के थे इस तरह के कुष्चन भी कई बार मुझ लेता है मैंचिस्टर यूनाइटिट यूनाइटिट के पूर दिगज खलाड़ी रहें वेन रूनी ठीक है चलिए अंगले कुष्चन की दरब बढ़त मनीश कुमार बताई यह लोग मनीश कुमार होंगे इसमें और यह कुष्चन से याद रखिए हो सकता है कि आपकी परिक्षाओं में पूछे ले क्यों कि 2020 में आपने देखा है कुरोना मामारी किस तरह से परिशान किया हुए है ठीक है और दिल्ली के एम समय भारत का पहला यह लगाता है तो यह भी याद रखिएगा मनीश कुमार है कि चली आंगे चलते हैं लोग है अंगे कुष्चन से हमारा अठारे जन्मडी दूजार इकीस को एंडी आरेफ ने अपना कौन सा इस्थापना दिवस मनाया है एंडी आरेफ ने कौन सा अपना इस्थापना इस्थापना आपको माल होगा कि सन 2006 में हुई थी इसका हैड़कवार आपको न्यू दिल्ली में देखने को में लेगा ठीक है तो यह आप सोलेवा है कौन सा है सोलेवा है ठीक है क्या लगाओगी बी आपक्षन आपका सही है राश्थी आपदा पिति क्रिया वलभी से आप लोग कहते हैं और यह आपकी जन्वरी 2006 में आई हुई थे 19 जन्वरी को चलिए आंगे चलते हैं लोग किस राज के राजपाल ने वन इसकूल वन आई एस योजना सुरू की है तमिलाडू उडिसा केरल मेहाल है इमने से आप लोग बताईए तो इसमें होगा केरल और आपक बहुत च्छा राज है शिक्षा के चेत में देख लीए महलाओं की स्थिखी के चेत देख लीजे आप लोग संपत्ती के चेत में देख लीजे समझ रहें साख चलता हो लिंगन पात हो तो सबसे भेतर विदसन करता है कि केरल किरल और इसकी राध्धानि आप लोगों को माल देखने को लेगी और आपने देखा हुए भारत में जो भी इंडेक्स निकलते हैं उसमें केलल लगबग टॉप पर ही रहता है और विहार आपने देखा विहार उत्तरपिदेश मद्दपिदेश नीचे से टॉप कर रहे होते हैं चलिए अंगले गोश्ण शमारा किस ब्यक्ति की जन्दिनन पर 23 जन्वरी को किती बर्स पराक्रम दिवस मनाने की गोश्णा हुई है बताईए इन में से मुराजी देशाई सुवाश्चंद बॉस पीवी इनल सिंभा और एक हैं आपके चंद सेकर आजाद कौन होंगे आपने देखा होगा केंद सरकार ने हाली में महान सुदंता सेनानी और आजाद हिंद भॉस की संस्तावक थे नेता जी सुवाश्चंद बॉस नेता जी सुव मनाय जाएगा ठीक है और इस बर्स आपने देखा होगा कि निता जी की 125 जैनती मनाई गी है 125 भी सुवाश्चंद बॉस आपको बता दूं कि इनका जनम 13 जन्वरी 1897 को हुआ था इनकी डेथ यानि की मौत 18 अगस्त 1945 को हुई थी चलिए अंगले कुश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं किसने महलाओं की एकलबर्ग में थाइलेंड ओफेंड 2021 का खिताब जीता हुआ है बताइए इनमें आपके सामने चार ओप्सन जीएगा मिया बेस फेल्ट या फिर आपके हैं के रोलीना मारिन से हैं ताइजू कि बताइए कि क्या लगा हुए आप लोग तो याद रखिए इसमें होगा के के रोलीना मारिन ठीक है के रोलीना मारिन आपका सही रहेगा इन्होंने ताइजू इंको 29 और 21 सोले से हराय था ठीक है चली आंगे चलते हैं हम लोग अंगला कुश्चन है हमारे समने किस राज की सरकार ने डेगन फ्रोट का नाम बदलकर कम लम कम लम फ्रोट किया है राजिस्थान गुजरात मद्पदेश का रुना ठक तो आपको बत पूरवी भारत में आप लोग देखते होंगे अपने देखा होगा मयानमार और चेन की सीमा पर इसे राज की बात करें तो इसे संगसासिस चित बनाए गया था 21 जन्वरी 1972 को लेकिन राज कदर जया मिला था इसे 20 परवरी 1987 को इसकी केपिटल यानि कि आप देखेंगे राध्धान अगर देखने को मिलेगी यहां विधान सभा सीटे आपको 60 देखने को मिलेगी राज कि क्या है हिमाचल पेदेश न अरण चल पेदेश की बात करें हिमाचल पेदेश तो आप देखेंगे यहां आपका देखने को मिलेगा कभी कभी हो जाता है कंवा करता दिवस परेड में सामिल होने बाली पहली महला फाइटर पाइलिट बन चुकी हैं बताईए इसमें होगा सुर्भी चाफला अनीता कॉमारी गीता राओ भावना कांथ तो भावना कांथ ठीक है Yuk क्या होगा डी ओंसन आपका बिल्कुल सही होगा है भाटी पाइप से नकी पहली फैले लेट पाइलेट भावना कांथ बनी हैं, ठीक है? चलिए यहांगे चलते हैं अंगला कुश्चन है हमारे सामने हुई गुश्चना की मताबिक किस राज में भारत का पहला सरम आंदोलन संगरालै खुलेगा सरम आंदोलन संगरालै खुलेगा तमिलाडू या फिर पंजाब या केरल असम बताई इसमें तो इसमें याद रखे केरल होगा आपका क्या होगा C-Option आपका बिल को सही होगा C-Option क्या स्था होगा बिल को सही होगा आपका एक तरह से आप देखें परेटन के अंध भी बन जायगा यह चलिए हैंगे हम लोग चलते हैं अंगला कुशिन है हमारे सामने महरा सरकार ने गोरे वाडा चिडिया घर का नाप बदल कर कि इनके नाम पर रखा है तो बाला साफ ठाकरे और आप सभी जानते हैं बाला साफ ठाकरे के बारे में उधाव ठाकड़े उन्हीं के बेटे हैं और एक लंबे समय तक आप देखिए राजनीटी में इनका हस्तिशिप काफी बड़ा रहा है इनकी जन्म की बात करें 23 जन्वरी 1926 को इनका पूने में जन्म हुआ था और 17 नवंबर सन 2000 बारे में इनकी डेथ हुई थी मुंबई में तो याद रखिएगा और एक और बात बता देता हूं महराष्ट के बारे में कुछ फॉइंट बता देता हूं आप लोग कहेंगे कि महराष्ट के बारे में नहीं बताया हुआ है महराष्ट की राध्धानी आप लोगों को मालू है क्या है मुंबई सुने हो मुंबई बिंटर राजधानी के अगर पूछ ले तो नांगपूर है याद रखिएगा ठीक है और इसे राज़ बनानी की बात करें तो एक माई 1960 को इसे राज़ बनाया गया था ठीक है और एक माई को आप महराष्ट डे भी मनाते हैं बात्र राश्क दिवस यहाँ आपको देखने को मुलएगा बिधानासवा सीटें 282 विधान परिशत भी यहाँ उसमें आपको 78 सीटें देखने को मलेगी लोगसभा 48 सीटें देखने को पलेगी ठीक है चलते हैं आगे चलते हैं कौन बेक्ती सौमनात मंदिर ट्रश्ट की नए अध्यक्ष बने योगी यादितनाद नरेंद मौधी महवन भागबत तरिवीन तोगर्णिया तो याद रखे एक कौन होगे नरेंद मौधी साहब हिंदू टेंपल है आपको मालव है गुजरात में गुजरात में आपको देखने को लेगा इतिहास में के बारे में आप लोगों ने काफ़ी पढ़ा हुआ और इस पद पर वो असीर यानि के होने बाद चुनने वाले दूसरे पिधान मंत्री है इससे पहले आपने देखा होगा मुराजी देशा मुराजी देशाई भी इस पद पर रहे चुके हैं मंदिर नियास का द्यक्च नियुक्त हुए थे चली आंगे बढ़ते हैं हम लोग क्या करना है आंगे भारती देलबी ने हावडा काल का मेल ट्रेंड का नाम बतलकर क्या रखा है मुखरजी एक्सप्रेस गांधी एक्सप्रेस नेताजी एक्सप्रेस या सावरकर एक्सप्रेस तो याद रखे नेताजी एक्सप्रेस इसका नाम रखा है नेताजी एक्सप्र की बाद की है उत्हरपिदेश Kings अन्द्पिदेश मंद्था तो याद हिमाचल पिदेश के बारे में बता है और हमाचल पिदेशिस आप लोगों को गुंबने की वड़ी को राज बनाए गया था यहां विदान सभा सीटें आपको 68 देखने को मिलेगी राज सभा में तीन सीटें लोग सभा में आपको चार सीटें देखने को मिलेगी ठीक है चलिए आंगे चलते हैं हम लोग कौन बेक्ती है टीसी सुसील कुमार की जगए एलाइसी के नए प्रबंद नेदेशक बने है दीपक साय जैरा मोसवाल सिद्धात महंती रमन सर्मा बताए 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 एलाइसी आप लग जानते हैं न कमी भीमा भीमा कुछ करवाए हो सिद्धात महंती होंगे इसके अपना एक सेक्टमबर 1956 को भी थी और इसका हैड़क्वाटर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा ठीक है चलते हैं आगे चलते हैं आप लोग और आपको बता दो कुछ हम जो आंकड़ी बताते हैं उससे जानदा गर आपकी दिमाग में आते हैं तो आप लोग नीचे कम बताइए कौन सा स्थान मिला है तो इसमें आप देखेंगे हमें चौत्रा स्थान मिला है फोर्त नंबर पर हम लोग रहे हैं चारवी नंबर पर जिसमें भारती सेना को चौत्रा स्थान मिला है और इसमें आप देखेंगे इस सूची में अमेरिका को दुनिया की सबसी बचल का डेथ हो गई इनकी मौत हो गई एक कों थे गायक लेकक या फिर अबिनेता या कभी बता गी कों थे हुशा तो यह आप सभी जानते हैं गायक थे कौन थे गायक गायक घायक गायक घाना गाने वाले गाय कि चलिए कई त्हुता को चलिए कई इन्हों ने में कई विस्थद फिल्म हों में के लिए लिए गान間 गाये हुए है भाजन भी किए है in a अंगति हमारे किसे जकार्था में आसियान सघ्यवाले में भारत का अंगला राजदूत किया गया है और मेंग जैसबाल जैन्थ खोव रागडे आलोग सोनी बिनीत दशपांडे अ बताइए तो याद रखिए जैन्थ खोव रागडे हैं खोव रागडे हैं इनके बारे में यहां एक आया हुआ है आशियान आप लोग और इसका हेड़क्वाटर जिकारता इंडोनेसिया में देखने कुम लेगा यह आप लोग याद रख सकते हैं याद रखने में क्या जा रहा है तुछ जाएगा चलिए याँँए चलते हैं हम लोग अन्गला कुशन है मारे समने किसे भारती है गरतग को किस भारती है generate 2021 का प्रुस्कार मिला है अजीत चंद चंदपाल को रण जी सिंग सिंगल को देवपाल माथल को निखिल स्री वास्ता को बताईए तो याद रखे निखिल स्रीवास्ता होंगे इसमें कौन होंगे निखिल स्रीवास्ता होंगे जब आप लोग कोई अच्छा गाम करते हैं तो आपको फुरुसकार मिलना अच्छी बात होती है कैडिसन सिंगल समस्या और रामानुज ग्राफ लंबी समय तक अनुतरित सवालों को हल करने के लिए एक युवा भारती गड़ तक निखिल स्रीवास्ता को और दो अनलोगों के साथ 2021 के पितिष्टित माइकल लेवं सीला हैल्ड फुरुसकार से समानित किया गया है ठीक है और इनमें कैलिफोनिया विस्विध्याले वरकल के निखिल स्रीवास्ता है और येकल पॉलिट टिकनिक फेडरालрос ब्साने हैं के एड़ एड़म मार्कस हैं और एलविस विद्याले की डेनियल एलन इस फिल में सामिल हैं तो निखल स्रीवास्तों के बारे में याद रखिए का अच्छे से यही पूछा जा सकता है आपसे बाकी दो को अगर याद रखना है तो रखिए नहीं रखना है तो नहीं रखिए पिती वस राष्टी वाल का दिवस का मनाया जाता है पिती वस राष्टी वाल का दिवस का मनाया जाता है 24 जन्वरी 22 जन्वरी 25 जन्वरी 21 बताईए तो आप सभी जानते हो कि 24 जन्वरी को मना जाता है कि इसकी सुरुवाद आपको बता दो कि 2008 में महिला और वाल विकास मंतरा ले भारत सरकार द्वारा इसकी की गई थी यह आप लोग जरूरी आज सकता है 24 दन बरी है जरूर याद रखीएगा और इसका अधिस यही होता है कि भारती समाज में लेंगिक्स आसमानता वाल का सिक्छा का महत तो उसके स्वास्त वापोसन के वारे में जाग रूपता फैलाना समय रहे हैं महिलाओं को एक तरह से सतक्त बनाना सक्ती साली बनाना इनका एक तरह से उद्देश ही रहता है और डिजीटल पीडी हमारी पीडी थीम इस साल की इसकी रही थी तो यह आप लों याद रख सकते हैं थीम से भी कई बार कोश्यंस पूच लेता है पितिवस राष्टी मत दाता दिवस कब मनाय जाता है 22 जनवरी को 24 जनवरी को 25 जनवरी को 26 जनवरी को बताए राष्टी मत दाता दिवस की बात हो रही है 25 जनवरी को मनाय जाता है कब मनाय जाता है 25 जनवरी को मनाय जाता है और इसके बारे में अगर कुछ और पॉइंट बताए इसका मनाने का उद्देश यही होता है कि मद्दाताओं को जो मद्दान करने की बात होती बोट डालने उसके पिती जागरू रखें क्योंकि आप सभी जानते कि आपका बोट बहुत कीमती होता है एक तरह से लोकतंद को बचाने के लिए आपकी अधिकारों को बचाने के लिए ठीक है मद्दा इस साल की थीम की अगर बात करें हम लोग इस दिवसकी तो मद्दाताओं को सचे सुरक्षत और जागरूख बनाना एक तरह सी थीम रखी गई थी अगर आप लोग जागरूख रहेंगे आप लोग अ पैसा खरच करेगा वो पैसा निकालेगा भी इस बात को भी आप लोगों को जान लेना चाहिए क्योंकि जब कोई खरच करता है तो वो पहले निकालेगा जरूर और आप सभी जानते हैं भारती निर्वाचन आयूप का गठन हुआ था कब 25 जमरी 1950 को एक तरह से आप कह सकते हैं उसे को मनाते हैं और इस देवस को मनाने की बात करें तो 25 जमरी को 2011 से राश्टी एम अद्दाता देवस की रूमू में मनाने की सुरुवात हुई थी चलते हैं आगे चलते हैं किस राजी की सरकान ने बालिकाओं के लिए पंक अभियान की सुरुवात की हुई है पंक अभियान यसमें आप देखिए उत्तरपिदेश उडीसा मद्दपिदेश करनाटक अब क्या होगा इसमें मद्दपिदेश होगा ठीक है पंक अभियान इस तरह की अभियानों से भी अब देश ठीक है और बेटियों का एक तरह से समग विकास हो इसके लिए अब यहां चलाए गया पंक कि चलिए अंगले कुश्टिन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग कितने बच्चों को राष्टी है पुरुसकार बाल पुरुसकार 2021 मिला है 25 32 43 और 57 बताईए तो इसमें आप देखें कि 32 होगा 32 बच्चों को बी ओप्सन आपका दिलको सही होगा बाल पुरुसकार केंद्री महला और इवंबाल विकास मंतराले ने बच्चों के लिए एक तरह से पुरुसकार दिया हुआ है इसमें कई वच्चे सामिलें अगर आप कहें तो वच्चों के नाम भी बता देता हूँ अमेया लगूणू बियोम अहूजा हिदय और किष्चना अनुराग रमोला तनुच समद्दर बिनिस कैसम सुहार्त डे जियोती कुमारी कुमर दिभ्यांस सी कामिसोर जगनाद वाग मारे राकेश किष्चना के स्री नाव मोजिस अगवाल बीर कस्यब नम्या जोसी अर्चित राहूल पाटिल आयूस रंजन हिमेश चादल वादा चिराग भानसाली हर्मन जोच सींग मुहम्मद सुयव आनंद अन्वेश सुभम पिधान अनुजयन सुनित सिसोलकर पिसिद्दी स सविता कुमारी अर्सिया दस पलक सर्मा मुहम्मद रफी काम्या कारती के खुसी चिराग पटल मंत्रा जितेंद हर्खानी ठीक है नहीं आप लोग याद रखिएगा कोई चलिए अंगले कुश्चन की तरफ बढ़ते हैं लोग नाम नहीं पूछे जाएगा मुझे लगता है कि राज्यों में पूछा जाए तो बहुत बढ़ी बात है लेकर केंदर में कोई परिक्षा होती सेंटरल लेवल की तो उसमें बहुत मुस्किल लेता है 26 जन्वरी 2021 को पूरे भारत में कौँसा गरतन दिवस मनाया गया है सतरवा बहतटरवा छेतरवा अठतरवा तो आप सभी को मालूगा कि 72 क्या 72 आप सभी जानते हैं कि और आ आप लोगों को मालूगा कि पहला गरतन दिवस 26 जन्वरी 1950 को मनाय गया था देखिए आजादी तो हमें आपका कब 15 अगस्त 1947 को मिल गई थी लेकिन आप सभी जानते हैं कि पूरी तरह से हमारा जो समिधान लाग हुगा था 26 जन्मरी 1950 को हुगा था इस दिन कई संस्थाओं का एक तरह से बनाई गई थी अस्तित में आई हुई थी तो उसी को आप लोग याद रखिएगा और 26 नवंबर भी होता है आपको बता दू 26 नवंबर 1949 को कुछ फिरावधानों के साथ आपका समिधान लागू किया गया था इसलिए आप जानते हैं कि समिधान देबस की रूम में 26 नवंबर को मनाया जाता है हुई गोशना के अनुशार कितनी हस्तियों को पदम सम्मान 2021 मिला है पदम सम्मान तो आपको बता दूँ पदम सम्मान को आप लोग जानते हैं कि नहीं जानते हैं 119 हस्तियों को 119 लोगों को अब आप लोग कहेंगी की लिष्ट बता दीजिए तो बहुत वड़ी लिश्ट होगी आप लोग कहें तो आप जैसा आप लोगों की चाहों कि इसमें कोई राय नहीं होने चाहिए इसमें मुझे लगता है कि खास खास लोगों को आप लोग याद रखेगा खास खास लोगों को गयाद रखेगा क्योंकि आप से कुष्टिंस अगर कोई चर्चा में रहा हो बेक्तित और उसी अगर दिये गया होंगे तो जरूर मुझे लगता है questions पूचे जाने की संभावना वनी रहेगे क्या वनी रहेगे questions वनी रहेगे 119 को एक तरह से आप देखे 7 को पदम भी भूसन मिला हुआ 10 को आप देखेंगे पदम भूसन मिला हुआ और 102 को पदम से मिला हुआ आप सभी जानते हैं कि पदम पुरुसकारों की गुष्णा हर साल गरतन दिवस यानी की 26 जन्वरी को की जाती है और वर्स 1905 में इस्थावित किये गये थी पुरुसकार ठीक है और लेकिन 1978 हो 1989 हो 1993 हो 1997 हो इस दोरान निलंबित भी रहे हैं बंद भी रहें और आप सभी जानते हैं भारत के सर्वोच नागरिक संबान भी है ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखिए और पदम भी भूसन की बात करें तो आसाधारन और विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है बाकी आप लोगों को बता दूँ कि देखिए जो नाम है उन्हें आप लोग कहीं से भी डाउनलोड करके अपने पास रख लीजेगा उस समय आपने देखा होगा जब मिले थे उस समय हम लोगोंने बाद भी की हुई थे की थी या निकी थी क्योंकि नाम एक तरह से आप देखे चलिए खेर थोड़ी बड़ी कलास हो रही है यह लेकर बता देता हूं पदम भीभूसन की बात करें तो साथ लोगों को मिला है इसमें सिंजो आवे ए पबलिक अप्रियस में मिला है जापान के हैं इस वी बाला सुवमनन्यम एःम मरने के बाद ह Whats. कला के यह लोगों के हैं तमिलाडु के हैं। डोक्तर वेले मुनपप Saturday मैडिसन के करना टक्की, स्री शुदानला सींक कफ्नी इने मरने के बाद मिला है, Science and Engineering USA के है शुदर, सदर् wijन शुर्ण मुलाना वहीरादिक खान पैर अध्यात्मिक की छित में तिल्ली के हैं बीवी लाल परात्त 25 शंहां जुड़ी हैं यिग सुद़ासें साहूं कला के चिते हैं उडिसा के इन साथ नावों को याद रखें इनसे questions बन सकता है पदम बूसन की बात करें तो इसमें आप देखें कि किसनन नायर सांतिक कुमारी एक कला के चिते से जोड़ी हुए केरल से हैं तरुन गुगोई इन्हें मरने के बाद मिला है एसम के चिते से हैं और चं गैसु भाई पतल इने मरने के बाद मिला है पबिक अपयस से जुड़ी रहे है घुजरात के खंवे साधित इन्हें भी मरने के बाद मिला है अध्यात्रमचिते से जूड़ी है उत्तरप दिस है रजनी तेवी दास यह उद्देव से जुड़े हैं महराष्ट के तरलो चन सिंग पबलिक अफेस थर्याना की हैं ठीक है तो यह आप लोग याद रखेएगा इनी से मुझे लगता है अगर questions पूछा जाए तो इनी से आसानी से आप लोग उनकी आंसर दे सकेंगे आंगे चलते हैं हम लोगा किसे मड़ीपूर हाई कोट के नई चीफ जस्टिस के रूम में नियुक किया गया है बताईए पहला उप्सन है जेपी खुराना खुराना पीवी संजय कुमार और और यह आपके केके रंजन केके रंजन अब आप लोगों को बता देना है चार में से कौन सही हो है त आपके पीवी संजय opioid में यहां मड़ीपूर के बात ही तुमरीपूर के बारें में मैं कुछ प्वाइंट बता देता हो आप लोगों को आप देए हैं मडीपूर पूर्वी भारत में एक राज़ और इसकी राधदानी इंधाल है आप लोगों को मालू है और इसे राज और यहां विदान सभा सीटें आपको 60 देखने को मिलेगी लोग सभा सीट एक दो देखने को लोग सभा सीटें दो है और आज सभा सीट एक है यह आप लोग जरूर याद में रखिएगा चलिए आंगे चलते हैं लोग अंगला कुश्चन है हमारे सामने पूरू भारती है खिलाडी पिसांत दोरा का नर्धन हुआ है वो किस खेल से संबंदित थे इसमें आपका ए ओप्सन करा है फोटवाल होकी क्रिकेट वास्केट वॉल तो यादर कि फोटवाल से जुड़े हुए थे फोटवाल से किसे फोट राज बनाए गुजरात मत्विदेश उत्तरफिश मडीपूर तो याद रखिए उत्तरफिदेश होगा अब आप कहेंगे कि उत्तरफिदेश के बारे में भी कुछ पॉइंट बताईए आप सभी जानते हैं कि उत्तरफिदेश जनसंग्या में सबसे बड़ा राज है एक ब तो इसे आप देखेंगे कि कब राज बनाए गया था 24 जन्वरी 1950 को राज बनाए गया था इसलिए आप देखते हैं 24 जन्वरी को उत्तरफिदेश दिवस के रूम में बनाया जाता है और आप देखेंगे यहाँ विधान सभा में आपको 403 सीटें देखने को मिलेगी विध ग्लॉबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा इस्थान है बताईए दूसरा पांचवा सात्वा नौबा तो याद रखी सात्वा है क्या है सात्वा है क्या है सात्वा है ग्लॉबल क्लाइमेट इंडेक्स रिस्क इंडेक्स इसमें सात्वा स्थान है ठीक है तो इसे भी आप लोग याद रख सकते हैं इसमें अगर हम लोग बैस्विक जल्वाई जोखिम सूचकांग समझ रहे हैं anges गजब साधवी नमेर पें इंडिया अंतराश्विक परियावन फिंक टेंक जर्मों बस्विक जल्वाई के सूचकांग जारी करता है तक और हर साल जारी किया जाता है क्या हर साल जारी किया जाता है चलि आगे चलते हैं लोग स्ताथवासता ने इसमें अगर आप लोगों ने एक और मुझसे सवाल पूंचना चाहिए था वैसे आप लोगों के लिए पूंचा नहीं चलिए पूंचा नहीं क्या बूल लगी बाद में पूंचते भी हम इसमें एक और कुष्टन बन सकता है कि टॉप पर कौन है क्या है टॉप पर सबसे किस ब्यक्ति को 2021 का सुभाष्चंद बौस आबदा प्रवंधन पुरुष्काल मिला है रगुनाद रास पदम सींग रमेश नगर कोटी राजन भंडारी बताए कौन है राजिस भंडारी कौन है राजिस भंडारी ठीक है इन्हें आप लोग याद रख सकते है आबदाओं पर बिग्यानिक अध्यन की सुरुवात करने वाले राजन कुमार भंडारी को एक परसे पुरुसकार दिया गया उनकी काम के लिए और तेश जन्मरी को नेताजी स्वास्चंद बौस की जैनती होती ना उसी दिन इसकी घोशना की जाती है चलते हैं यांगे चलते हैं अमेर क हैं इसमें क्या हुगे पारिक साँ है अंगला कुशन है मारे सामने कि सरागने जहें पर्याटन नामक पहल की सुरूवात की हुई है उत्त Łफद्र महाराश्ठ जःकंड केरल तो याद्र की महाराश्च होगा जेल की सुरूवात यानि की जेल घूमने की एक तरह से नई परयाटन शुरू गिया वे तो महराष्ट अंगला कुशन है कौन इस्टोनिया की पहरी महला तदानमंत्री बनिया है इसमें रिजा ओलेक्स फिनी मूरे और काल काजा कलास लिसा हेंडरसन तो याद रखें काजा कलास हैं काजा कलास हैं और आपको बता दूँ उन्नी से कानवे में सदंता हंसिल करने के बाद के स्टोनिया ने देश में पहली वार किसी महला को पिधानमंत्री बनाया गया है तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं इस्टोनिया की आपको बताना है कि हमारे देश की सबसे पहली महला पिधानमंत्री कौन थी पहली महला राष्टपती कौन थी और दुनिया की सबसे पहली पिधानमंत्री महला किस देश की बनाया गया थी कौन थी बताना है और याद रखें इस्टोनिया आपकी यूरोप का देश है ठी है चलिए आंगी चलते हैं लोग किसे मिस्तर में भारत का अंगला राजदूत नियुक्त किया गया है इसमें आपका ओप्सन है दिस्वेस कुमार सिना बिमल कुमार नेट अजीत बिनाय गुपते रमिश्वक पिकास तरपाटी तो यादर की अजीत बिनाय गुपते होंगे इसम आपने कौन बेखती कजाकिस्तान में भारत के अंगली राजदूत नियुक्त किये गए हैं तो यसमें निहार जो सौनी वरुन चतुरविदी अर्विंद गोस सुब्दरसनी तिरपाटी तो इसमें याद रखिए सुब्दरसनी तिरपाटी होंगे अंगले कुश्चन की त किसके SBI के और SBI की बारे में अगर बात करें तो एक जुलाई 1955 को इसकी इस्थापना ही हुई थी हेड़कॉर्टर इसका निव इसका हेड़कॉर्टर कहा है SBI के State Bank of India का मुंबई में तो इसमें SBI किसे 42 में उपसेना प्रमुक की रूम में नियुक्ति की गई है किसकी केकी सिंग एमके तिवारी सीपी मोहनती जेपी जोसी तो याद रखिए सीपी मोहनती होंगे इसमें जारी वर्स 2020 के विश्टाचा धारना सूचकांग में भारत को कौन सा इस्ता मिला है बताए च्यासी वा नवासी वानवेवा च्यानवेवा तो आपको बता दूँ इसमें 86 वा मिला हुआ है हमें ए उप्सन आपका विलकुल सही रहेगा इसे आप लोग क्या कहते हैं विश्टाचार बहुत सूचकांग भी कहते हैं करेश्टन और यह ट्रांसफेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी किया जाता है 2019 में भारत को 180 देशों में से असीवा इस्थान मिला था और ट्रांसफेरेंसी इंटरनेशनल एक अंतराष्टी गयर सरकारी संगठन है इसकी स्थापना एक 180 देशों को सामिल किया गया था अंगला कुश्चन है हमारे सामने पिती वर्स यानि की हर साल भारत में किस बेक्ती की इसमीर्थी को में 30 जनवरी को सही तिवस मनाया जाता है इसमें पहला ओप्सन है आपकी सामने भगस्निंक महत्मा गांदी या फिर आजीब गांदी या पंडिश जवालाल नहरू तो बताइए आप लोग तो मुझे लगता है कि आप सभी को माल होगा इसमें महत्मा गांदी लगा ओगे आप सभी लोगों को माल होगा कि महत्मा गांदी की अत्या जन्तीस जनवरी 1948 को साम की टाइम बिढला हाउस में आपने देखा होगा न पॉइंट वी आप लोग याद रखेगा और मात्मा गांदी के बारे में वैसे आप लोगों को मालू भी होगा कि इनका जनम दो अक्टोबर 1889 में हुआ था इनका पूरा मनाम मोहंदास करमचन गांदी था ठीक है अब आंगली कुष्टन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं जाता है 5TVर्स विष्ट कोष्ट Divas कम मनाय जाता है इसमें पहला ओप्सें कहा रहा है 29 जनवरी को ब्दिक वहारा है 30 जनवरी már यह फिर इसे मनाया जाता है तो यह भी आप लोग इसका उद्देश यही होता है मनाने का देखिए कि लोगों के भी कुछ रोग जो होता है इसको लेकर जागरूपता पैदा हो और वो इसके रोग ठाम के लिए कुछ उपाए अपनी तरप से भी करें और आप देखे कुछ लोग सरका अंगला कुश्चन है मारे समने कौन बैक्ती ACI क्रिकिट परिशत के सबसे युवा अध्यक्ष बने हैं A कह रहा है मुरली कार्तिक B कह रहा है राकिस डेटली C कह रहा है जैसा है और D कह रहा है आसीस नहिरा और आप सभी को जैसा है के बार में तो मुझे लगता है कि आप सभी जानते भी होंगे तो इसमें आप लोग लगाएंगी क्या जैसा है किसके बेटे हैं जैसा है आप लोगों को बताना है अगर आप लोग ACI क्रिकिट काउंसिल की बात करें तो इसकी स्थापना 19 सेप्टमबर 1883 में हुई थी ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखिए इसके हेड़कॉर्टर की बात करें तो कोलंबुक स्रीलंका में आपको देखने को मिलेगा आगे चलते हम लोग कौन बैक्ती नेशनल हेल्प अथोर्टी के नए सी इ वो बने है आरेस सर्मा ऐसेस अगवाल पीके माथुर या फिर आपका डी ओप्शन है जेके सिंगल बताई इसमें क्या लगाओगे कुछ लगाओगे वही तो याद रखिए आर एस सर्मा क्या है आर एस सर्मा है इसकी ठीक है तो इसमें आपका ए ओप्शन बिल्कुस ही है और इसकी फाउंडरेड यानि की स्थापना की बात करें दोहजार अठारे में इसकी स्थापना की गई थी यह आप लोग याद रखिएगा अंगला क्यूशन है हमारे सामने जारी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 के मताबिक किस राज्य को नियाय देने की मामले में सीस इस्थान मिला हुआ है यानि की टॉप इस्थान मिला हुआ है इसमें तमिलाडू महराष्ट केरल या फिर जहार घंड तो याद रखिए इसमे की ओ बने है इसमें धुरपूरी अमंजयन राम मोहन राओ राम चंदन दस तो याद रखिए इसमें आपका सी ऑप्शन होगा क्या होगा सी ऑप्शन होगा एस्वी आई के बारे में पहले भी बता चुका हूँ तरसे एक बार सुन लीजे इस्टेट बैंक इस्टेट बैंक ऑफ इंडिया की अगर बात आए तो एक जुलाई एक जुलाई 1955 को इसकी स्थापना की गई थी और इसका हैड़क्वाटर आपको इस्टेट बैंक ऑफ इं नासा की कारकारी पिर्मुक बनी हुई है नासा को आप लोग जानते हैं कहां की अंत्रिक्ष एजनसी है और हमारी एजनसी का अंत्रिक्ष एजनसी का क्या नाम है इसमें पहला ओप्शन के रहा है अनीता कंथ रस्मी देश-पांडी भव्यालाल निसा दरबाटी तो याद चुलाई 1908 में हुई थी और इसका हेड़कोटर आपको बॉसिंग्टन डीसी USA में देखने को मिलेगी और USA यानि कि अमेरिका की अंत्रिक्ष एजनसी है तो यह आप लोग ज़रूरी याद रखेंगे जैसे आप लोग दास नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एड्मिनि अलीट ट्रॉफी अगरे दोजार इकीस का खिताब जीता है बताई अगरोदा तमिलाडू बिहार कुजरात इन में से आप लोगों को एक उप्सन चुनना है एक उप्सन तो चुनना है लेकिन सही कौन है इस चुनना है तो आपको मालून चीट तमिलाडू है इसमें क्या है तमिलाडू है तमिलाडू के बारे में कुछ और बता देता हूं हो सकता है कि आपसे कुश्टन्स पहुंच ले देखे तमिलाडू की राजधानी कहा है सबसे पहले तो यही कुश्चन से आप से पूंच रहा हूं मैं मैं ही पूंच रहा हूं क्या गहा रहा हूं मैं ही पूंच रहा हूं आप लोगों से बताए आपको दच्छन भारत में देखने को मिलता है न चैन नही सुनाए तमिलाड की राजधानी है चैन नहीं और इसके अगर राज बनानी की बात हो तो 26 जन्वरी 1950 को इसे राज बनाया गया था और यहां आप लोग देखेंगे लोकसवा सीटें आपको 29-49 सीटें देखने को लेगी 39 लोकसवा सीटें राजसवा सीटें अठार है और विधान सवा सीटें 234 ठेक है यह आप लोग याद रखेगा चलिए तो यह है आपके जन्वरी महीने के जो भी घटनाय रही है उनसे जितने तरह के कुश्टन्स बन सकते हैं उनका एक ओवर्वीव हम लोग उन्हें ले लिया है आप लोग जब भी पेपर देने जाते हैं तो इनने जागर आप ल ले लेंगे सभी कुश्टन्स को सामिल करके बात करेंगे ठीक है नमस्काल सातियों चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे करेंट अफेस के बारे में और आप लोग उन्हें देखा होगा पिछली क्लास में हम लोग जन्वरी महीने का जो भी घटनाय गटी उस समय की उससे और याद रखिए इन क्लासों में हम लोग आपका करेंट अफेस तो कवर कर ही रहे हैं उसके साथ आपका इस्टेटिक जीके भी कवर किया जा रहा है इस्टेटिक जीके का कहने का मतलब यह होता है कि आप सभी जानते हैं कि देखिए आप लोग किसी एकजाम की तयारी करते हैं तो उसमाई आप लोगों को दो तरह की आखड़े देखने को मिलते हैं एक तो आपकी इस्थाई आखड़े होते हैं एक आप देखते होगी कि आज इस्थाई आखड़े आपको देखने को मिलेंगे जैसे माल लीजे आप लोग कोई दिवस मना जा रहा है या फिर आप ranking कुछ और हो सकती है लेकिन आप देखिए पहली बार इंडेक्स कब जारी किया गया था किसके दुवारा जारी किया गया था यह इसके इस्थाई आकड़े होंगे और मुझे लगता है कि दोनों और इस्टेटिक जी के वो या फिर आप देखिए करेंट पेस हो यह आपकी परिक्षाओं की दृष्टी से बहुत ही महत्पूर रहते हैं और इसे लिए कहता हूं कि करेंट पेस कबर करते रहा करेएगा और इसके लिए आपकी एक प्लेलिश सूची बना दी गई है मंतली करे सर्विस हो इस्टेट PCS हो या वंडेक जाम हो वंडेक जाम कहने का मतलब है कि आप देखिए SSC बैंक रेलवे या फिर आप देखते हैं टीचर भरती होती है या फिर आपका पुलिस सेना या MPSI, UPSI इस तरह के जो भी स्टेट SI गरवाते हैं उनमें भी इस तरह के अगर पूछे जाते हैं कि एक लाइन में उसका कुश्णस देदेगा और चार आपको नीचे ऑप्सन देदेगा तो एक किलास आपकी उस पर इच्छा की दरश्टी से बहुत ही महत्तमूर रहने वाली है और इसकी PDF की बात करें तो टेलीगरम पर आपको PDF मिल जाएगी या पर आप वेवसाइट पर जाकर भी इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ देख सकते हैं तो चलिए हम लोग क्या करते हैं कि पहला कुश्णस सुरू करते हैं क्या है हमारा पहला कुश्णस एक फरवरी 2021 को भारतिये तट रक्चक बल ने अपना कौन सा इस थापना दिवस मन हाई आप लोग क्या लगाओ गें आप लोग इसमें लगाओ आप लोग 25 बार यानि कि आपका D option कैसा रहेगा बिलक्स सही रहेगा क्या रहेगा डी ओप्षन आपका विल्कुष सही रहेगा आपको बता दूँ इसकी अगर हम लोग भालतिय तत्रक्षक वल की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी एक फरवरी मुख्याल है निव दिल्ली में आप लोग उनको देखने को मिलेगा तो यह आई आप लोग याद रखिए भालतिय समुद्र की सुरक्षक करने की लिए एक तरह से इसकी स्थापना की गई थी तत्रक्षक वल की और इसके नाम से ही एक तरह से आप सभी को माल होगा और यह रक पिती वर्स विस्व आद्द भूमी दिवस कब मनाया जाता है क्या कह रहा है पिती वर्स विस्व आद्द भूमी दिवस कब मनाया जाता है इसमें पहला ओप्सन आप से कह रहा है एक फरवरी को दोसरा कह रहा है दो फरवरी सी तीसरा तीन फरवरी और डी कह रहा है चार फ क्या रहेगा वी ओप्सन आपका विल्कों सही रहेगा अगर हम लोग इसके आद्ध भूमी के बारे में बात करें तो आद्धे के दो फरवरी को हर साल विस भर में आद्ध भूमी दिवस मनाया जाता है लेकिन इसके बारे में और कुछ कोईंट भी याद रखना चाहिए आप वेट लेंड्स एंड वाटर इस बार की 2021 की क्या रही है ठीम रही है ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखेगा और एक कुष्टन साबसे यह भी मूचा जा सकता है कि पहली बार विस आद्ध भूमी दिवस कम मनाया गया था बताए तो यह विस आद्ध भूमी दिवस का पहली बार दो फरवरी 1997 को रामसर सम्मेलन के 16 वर्स पूर्वी होने के आउसर पर किया गया था तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं और अगर हम लोग 2020 के आद्ध भूमी थीम की बात करें आद्ध भूमी दिवस की थीम की तो उस समय की थीम रही थी आद्ध भूमी औ जय बिवित्ता ठीक है चली अंगले कुष्टन की तरफ बढ़ते हैं अंगला कुष्टन क्या कह रहा है अंगला कुष्टन है मारे सामने तीसरा किस राजित की सरकार ने हर घर पानी हर घर सफाई मिसन की सुरूआत की है किस सरकार ने हर घर पानी हर घर सफाई मिसन की और D कह रहा है बिहार तो बताइए क्या होगा इसमें होगा आपका पंजाब क्या होगा पंजाब अब आप लोग कहेंगे कि पंजाब के बारे में कुछ सत्रे देखने को मिलेगी राज सवा सीटें साथ देखने को मिलेगी लोग सवा सीटें 13 देखने को मिलेगी ठीक है तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं आंगे चलते हैं लोग इसमें याद रखी इसमें आपका A होगा क्या होगा A option अंगला question है भारती खिलाडी असोग डिंडा ने किस खेल के सभी प्यारूपों से सन्यास लिया है यानि कि छोड़ने का मूर मनाया हुगा एक तरे से किरकेट, होकी, फोटवाल बेडमिंटर तो याद रखे किरकेट है, क्या है किरकेट खेलते थे, अब इन्होंने सन्यास ले लिया है यह आप लोग जरूर याद रखे और असोग के बारे में अगर हम लोग बताएं तो इन्होंने 13 बंडे मैच खेलिए जिनमे 12 विकेट लिये हुए थी वही इन्होंने 20 मैच खेलिए हुए है और इसमें 17 विकेट लेने में सफल रहे थे ठीक है, तो यह भी आप लोग याद रख सकते है अंगली कुश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते है अंगला कुश्चन कह रहा है क्या पूछ रहा है, कौन भारत की सबसे कम उमर की महला पाइलेट बनी हुई है बताइए ए कह रहा है, इसमें हैं लताफ चोहन बी कह रहा है, सिबांगी तोमर और सी कह रहा है, तितीक्छा 24 और डी कह रहा है आपसे, आईसा अजीज तो मुझे लगता है कि इसमें आप लोगों ने अगर करेंट फियस नीज पेपर पढ़ते होंगे तो आप लोगों को माल होगा, आयजा आईसा अजीज इनकी उमर आप देखेंगे 25 साल आप लोगों को देखने को मिलीगा ठीक है, और इनके बारे में अगर और कुछ बताऊं तो साल 2011 मैजीज ने लाइसेंस आसिल किया था और उस समय उनकी उमर आप देखेंगे तो करीब 15 साल की थी, ठीक है अंगला कुष्टन है मारे समने, कौन सब्द, बर्स 2020 का आक्सफोर्ड हिंदी सब्द चुना गया है, कुरोना, मजदूर आत्म निर्भरता, पलायन बताईए इनमे से कौन चुना गया है, तो आत्म निर्भरता, आप लोग देख रहे होगी कि नई सरकार जब से मौदी गवर्मेंट आई हुई है, मौदी गवर्नेंस आप लोग कहा करिएगा, ठीक है भारत सरकार होती है, तो यह आत्म निर्भरता की और काफी जोर दे रही है इसलिए आप देखे, 2020 का ऑक्सफोर्ड हिंदी सब्द चुना गया है, कौन? आत्म निर्भरता, ठीक है अंगला कुप्षिन है हमारे सामने यह कर रहा है, पिती वर्स फिसल कैंसर देबस, कब मनाया जाता है 3 फर्वरी, 4 फर्वरी 5 फर्वरी, या 6 फर्वरी बताई इसमें तो इसमें याद रखे आप लोग क्या रहेगा? इसमें 4 फर्वरी रहेगा क्या रहेगा? V option आपका 4 फर्वरी यह जरूर आप लोग याद रखिएगा ठीक है और इसके बारे में अगर हम लोग और कुछ पॉइंट आप लोगों को बताओं तो इसका उद्देश आपको पहले भी बता चुकाओं कि इसका उद्देश मैं जागरूपता और उस बीमारी के बारे में एक तरह से लोगों को जागरूप करना है ठी मैं हूँ और मैं रहूंगा यह थीम रही है ठीक है यह आप लोग याद रखिएगा और सबसे पहले विस्ट कैंसर दिवस वर्स 1993 में जेनेवा सुईजेलेंड में यूनियन फोर इंटरनेशनल कैंसर कंट्रोल की द्वारा मनाय गया था अंगला कुश्य ने मारे सापने किस सहर में भारत का पहला इंप्यूटी क्लीनिक खुला गया है बताईए से पहला ओप्सन इसमें क्या कह रहा है भोपाल हैदरावाज जलगाओं या फिर चंडीगड़ तो इसमें आप देखेंगी चंडीगड़ होगा क्या होगा चंडीगड़ होगा डी ओप्सन आपका विल मरीजों के इलाज के साथ पुनरवास की विवस्ता की गई है और मरीजों को दुरगटना के बाद सावन जीवन जीने में कोई परेशानी ना हो और इस क्लीनिक में सबसे पहले मरीज के छतीगिस्त अंग का इलाज किया जाएगा और उसके बाद उसे डॉक्टर की देखवे ए आई यू माप्स करिए फिर से सुन लिए ए आई यू द्वारा जारी वर्स 2020 के लोगतं सुचकांग में भारत को कौन सा इस्थान मिला हुए है आप देखिए एक तरह से आप खुद जानते हैं एक बात को तो हमारे देश में जितनी भी हमारी रेंकिंग आती है उनमें हम खराब ही है समझ रहे हैं आप लोग अब एक क्यों खराब है या आप लोग भी जानते हैं जानते हैं या नहीं जानते हैं यह बताना पढ़ेगा तो 32 भा या 48 भा 53 भा सरसट भा बताईए तो आप सभी को मालूँगा थिरेपन भा है इसके बारे में लेकिन कुछ और की जाती है ठीक है यह आप लोग और इसके पेवानों में अगर हम लोग बात करें तो चुनाव पिक्रिया वह बहूलता बाद को ध्यान में रखा जाता है सरकार की कालसरली राजनितिक भागेदारी राजनितिक संस्किती नागरिक आजादी इन सभी को इसमें ध्यान रखा ज चाहिए और हम लोग 2019 में किस स्थान पर थे इंक्यावन भी कौन से इंक्यावन इंक्यावन 51 और विसका सबसे बड़ा लोगतंत होने का दम भी हम लोग भरते रहते हैं लेकिन क्या इस्तिती है आप सभी लोग बहतर समझ सकते हैं और इसमें लोग अगर सबसे ऊपर की बात करें तो नौर्वी को आप देखेंगे टॉप इस्तान में ला हुआ है ठीक है तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं इनसे कुष्टन क्या होता है कि कई बार पूझता रहता है बहुत बुरी इस्तिती रहती है और अगर हम लोग चलें आंगे चलें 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 या ने चलें अगर हम लोग एकोनोमिस्ट इंटेलीजेंस यूनिट की बात करें तो इसकी स्थापना 1946 में की गई थी और इसका ह अध्यक्ष कर दोष्ट्य राश्टि च्वर्यशंथ की अध्यक्ष बने हुए है आपके सामने चारुपशन है को बताई ए कौन है कि तो यस मुझे मन्यम, इसके बने है नए अध्यक्ष बनाए गये है कि एन एस एन एस सी सुनाया आप लोगों ने जैसे आप लोग नेशनल से कॉर्टी काउंसिल कहते हैं इसके इस्तापना आप लोगों को मालू होना चाहिए कि 19 नवंबर 1998 में की गई थी ठीक है यह आप लोग याद रख सकते हैं कि चली आंगे चलते हैं अप लोग अंगला कोशन हमसे क्या पूंच रहा है अंगला कह रहा है दिल्ली सरकार ने दिल्ली सरकार ने इलेक्टोनिक बाहनों को बढ़ावा देने की तू किस अभियान की भी देते रहते हैं तो इसी को लेकर आप सभी को माल होगा इनकी काफी तारिफ भी की जाती है स्टार्ट दिल्ली सुष दिल्ली एलेक्टो दिल्ली इलेक्टोनिक बाहनों को बढ़ावा देने के लिए राज में सुष दिल्ली अभियान की शुरुआत की है और आपको बता सोसल मीडिया हैंडल को जंता से सीधे जुड़ने के माध्यम में रूम में इस्तिमाल किया जाएगा और एलेक्ट्रोनिक बहान खरीदने में सबसेटी या किसी अन्य सिकायतों को दूर करने एवी खरीदारों की सफुता की कहानिया और पिसंसापध को भी सांजा कर दिल्ली ब है देए गेए मुखमंदरे और यहां अगर हम लोग सीटों की बात करें कि विधान सबा सीटें भी है राज-सबा सीटें आいきます चलिए अंगे लोह जारी रिपोर्ट के मुताबिक कौन बरस 2020 के सबसे मुलवान भारतिय सेलिविटी बने है एक रिपोर्ट जारी की गई है और इसके मुताबिक आप लोगों को बताना है कि 2020 के सबसे मुलवान भारतिय सेलिविटी बने हुए है इसमें A option कह रहा है अमिताप बच्चन, B कह रहा है सोनुसूद, C कह रहा है कंग्रा रनोत, और D कह रहा है विराट कोईली, तो आपको बता दूँ विराट कोईली है, कौने इसमें विराट कोईली है, और इस report में आप देखेंगे विराट कोईली 23.77 करोड अमेरिकी डॉलर क bond value के साल लगाता 14 साल 2020 में सबसे valuable भालती सेलिविटी रहे हैं, और इस सूची में आप देखेंगे दूसरे नमबर पर फिल्म अविनिता अक्षाकुमार, और तीसने नमबर पर आप देखेंगे रडवीर सिंग सामल है, और मुझे लगता है इन सबी लोगों को आप लोग जानते भी होंगे, चलिए आंगे बढ़ते हैं हम लोग, किस देश के पूर्व करिकेटर, ब्रूस टेलर का 77 साल की उम्र में डैथ हो गई है, इनकी मौत हो गई है, कौम थे, न्यूजिलेंड, औस्टेलिया, इंगलेंड, आयरलेंड, बताइए आप लोग, तो आप लोगो जिसे आप लोग न्यूजिलेंड कहते हैं, क्या कहते हैं, न्यूजिलेंड कहते हैं, और इसकी राध्धानी की बात करें तो विलेंगटन है, आप सभी जानते हैं, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, याद रखी एक और बात बता दूँ आपको, भारत का मैप हो, आपके राज का मैप हो या दुनिया का मैप हो इसे बहुत अच्छे से आप लोग पढ़ लिएगा और मैप का साहगरार लेकर आप लोग पढ़िएगा तो यह क्या होगा कि आपकी प्रीक्षा में अगर कुष्चन साता है तो आसानी से उसके आप लोग आंसर भी दे अंगली कुष्चन की तरब बढ़ते हैं किसे भारत के लिए गूगल क्लाउड का एमडी नियुक्त किया गया है विकास कुमार रित्खुराना विक्रम सिंग बेदी और निसान्थफाल सिंग रविंद सिंग चौबडा तो याद रखिए विक्रम सिंग बेदी हैं क्या है गूगल क्रोड की बात करें तो आप देखें गूगल की है एक तरह से प्लेट पॉम है इसकी इसता अपना अपरेल 2008 में की गई थी साथ अपरेल को ठीक है आगे बड़ते हैं लोग विलोंबर्ग द्वारत जारी इनोवेशन इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा इस्थान मिला ह है श्यालीजवा पचास वा अंधावन वा या फच्पन चप पैंसट वा बताईए इनोवेशन इंडेक्स की बात हो रही है तो इसमें याद रखे भारत को कौन सा इस्थान मिला है पच्छास वा फिफ्टी नमबर बहारत है और इसकी भारत आपको बात करें दच्छेंड कोरिया इसे इंडेक्स में आपको टॉप पर देखने को मिलेगा ठीक है तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं बैस्विक नवाचाल सूचकांग भी कह देते हैं इनोवेशन एक इसके द्वारा जारी की जाती है भारत आपका पच्यास बे नंबर पर है जरूर आप लोग याद रखिएगा चलिए हम लोग आँगे चलते हैं आँगे क्या पूश्रा है आपसे एग विलूम बर्क की बात करें तो आप देखिए गए कक्टूबर 1981 में इसकी इस्ताफना हुई थी और New York USA में इसका Headquarter आपको देखने को मिलेगा कि नहीं देखने को मिलेगा New York में इसका Headquarter देखने को मिलेगा चलिए अंगले कुश्चन की तरब बढ़ते हैं किस खेल से संबंदित भारत के पूरक लाड़ी अक्तर अली का डैथ हो गई यानि कि इनकी मौत हो गई है आप लोगों को बताना है इनका किस खेल से संबंदित थे टैनिस, फोटोवाल, क्रिकेट या फिर सतरंज बताईए तो ये थे टैनिस से, ठीक है किस ते थे टैनिस से जोड़े हुए थे अगले कुश्चन की तरफ लोग चलते हैं कौन शौवी टेस्ट मेच में दोहरा सतक लगाने बाले दुनिया के पहले क्रिकेटर बन गए बिराट कोली भारत बाबर आजम पाकिस्तान जो जो रूट इंगलेंड इस्टी वन इसमित ऑस्टेलिया के हैं बताईए तो आपको देखने को मिलेगा जो रूट हैं इंगलें सवेंगलेंड के हैं सौविट टेस्ट मैच में समझ रह commendable वो क्रिकिट से जोड़े निर्धन हो गया यानि कि death हो गई है यानि कि मौत हो चुकी है एक किस से जुड़े हुए थे वो कौन थे वो अभीनेता गायक लेकक या फिर कभी तो याद रखे अभीनेता थे क्या थे अभीनेता थे अंगला कुशन एक किस राज सरकार ने जमीन की धोकादरी रोकने ही तो पिते एक जमीन को 16 अंको का यूनिक आईडी नंबर जारी किया है इसमें आप देखेंगे उत्तर पिदेश या फिर महराष्ट या उडिसा या फिर हरियाना बताइए तो आप देखिए उत्तर किया हुआ है उत्तर पिदेश ने उत्तर पिदेश ने ये काम किया हुआ है कि जो उत्तर पिदेश की योगी सरकार है इसने जमीन धोकादरी रोकने के लिए हर जमीन का 16 अंकों का यूनिक आईडी नंबर एक तरह से आवंटिद बाठा गया है और इससे कोई भी व्यक्ति घर बैटे एक क्लिक करके जमीन का पूरा विवरा जान सकेगा और इस 16 अंकों के यूनिक आईडी नंबर को राजय सुबेभाग तिरसी आवासी है और विफसाइक भूमी को चिन्नित कर यूनिक आईडी नंबर जारी करा है और इसे योजना में जरीमीन के पुराने मालिक के स सबसे बड़ा राज्य आप सभी जानते हैं आप लोगों को बताना है जनसंख्या में सबसे छोटा राज कौन सा है और 24 जन्मरी 1950 को उत्तर पिदेश को राज बनाया गया था इसे लिए 24 जन्मरी को आप लोग उत्तर पिदेश दिवस भी मनाते हैं और यहां अगर हम लोग विधान सभा और लोग सभा सीटों की बात करें और राज्य सभा और आपकी विधान सभा सीटों की बात करें तो आप सभी कुमाल होगा कि 403 आपको विधान सभा सीटें देखने को मिलेगी 100 आपकी विधान सभा सीटें देखने को मिलेगी और 31 आपकी राज्य सभा सीटें और अस्ति आपकी लोक सबसीटें देखने को मिलेगी इसी गुडा भाग के कारण सीटों के कारण आप देखे इस कहा जाता है कि दिल्ली की जो गद्धी है इसका रास्ता उत्तर पिदेश से उकर जाता है और आप देखे कि अधिकतर पिदानमंत्री आपके उत्तर पिदेश स की पहली महला महा निदेशक बनी है जैमीना फेरिस मेरा टैमी मार्क जुवास नगोजी ओंकोजो एवला और डीएपी ओसो मेलेडी जुवाए बताइए इसमें क्या लगा होगी विस्व व्यापार संगठन के बारे में सुने हों के नहीं तो याद रखे इसमें नगोजी ओं कोजी एवला है ठीक है और इसके बारे में अगर हम लोग वर्ल्ड ट्रेड और्गनाइजिशन यानि कि विस्व व्यापार संगठन के बारे में बात करें तो इसकी इसताफना एक जन्मरी 1995 की होई थी और इसमें में मेंबर आपको सदस देखने को मिलेगे 164 और इसका हैड डेविड वांडर टेम पैन पेटर हैंड हैंड सकम और डी है आपका इस्टीवन इसमित बताएजिए इसमें से चार में से पोई तो यह खोगा और आपको बता दूँ इसमें इस्टीवन इसमित हैं इस्टीवन इसमित हैं कौन है डी ओप्शन आपका बिलकु सही होगा और अश्टिलिया के धागड वल्लिवाजी स्टीपन इसमें इन्हें 2021 का एलन बॉर्डर मेडल समान मिला हुआ है ठीक है तो याद रखिएगा चलिए आंगे चलते हैं लोग अब पिती वर्स विस्व दलहन दिवस कब मनाय जाता है दलहन तो आप लोग खाते हैं ना साथ फरवरी को नौ फरवरी या दस फरवरी या फ्रागाप का ग्यारा फरवरी तो याद रखिए दस फरवरी को मनाय जाता है किसको मनाया जाता है दस फरवरी को मनाया जाता है और दस फरवरी 2021 को दुनिया भर में विस्स दलहन दिवस मनाया जाता है और यह दिवस दस फरवरी को ही मनाया जाता है और इस दिवस को मनाने का उदेश दलहन की पैदावार को बड़ावा देना है आप देखें प्रोटीन भी आपको मिलता रहता है और पहली बार 2016 को अंतरश्टी ये दाल वर्स गोसित किया गया था विसे दालहन देवस मनाने की की सुरुआद दस फर्वरी 2018 से सुरू हुई थी यानि कि पहली बार ये दस फर्वरी 2018 को मनाय गया था आंगे आपका कुश्चन सुच रहा है किस खेलाड़ी को जनवरी 2021 के लिए ICC मैं मैंस प्लेयर ओफ दा मन्त अवार्ड के लिए चुना गया है इसमें पहला है जो रूट पहले है इस T1 इसमें विराट कोईटी रिसाप पंथ तो बताई इसमें रिसाप पंथ होंगे साहब कौन होंगी रिसाप पंथ होंगे आंगे चलते हैं हम लोग किस राजी की सरकार ने चात्रों के लिए मुकमंत्री विज्ञान की तिवा परिक्षा इस क्रीम के गोशना की हुए है कि यह तरह कि कुशार्व में पूचे जाथे रहते हैं फिर चाहिए ऋपनिक कोई यह उजना जारी करें तो आप हर्यान क kole दिल्ली या गुजराद तो या रखी इसमें दिली लगाएंगी स्कुर्ण हर्याना कि क्यों लगाएंगे केबिनेट की वैठक्ट में कच्छा नौवी के एक हजार मेधावी चात्रों को पांच रुपई की रासी विज्ञान चात्री के रूम में देने के लिए मुखमंती विज्ञान की दिभाब परिक्षा स्कीम को मंजूरी दे गई है और बच्चों में एक तरह से आप देखे व कुछ पॉइंट आप लोगों को बता देता हूं जिने आप लोग याद रख सकते हैं याद रखोगे या नहीं रखोगे सबसे पहले तो यहीं बताओ मुझे एक नबंबर 1956 को करनाटक को राज बनाये गया था क्या बनाये गया था अगर हम लोग यहां इसकी राध्धानी क की बात करें तो बैंगलोर आप लोगों को देखने को मिलेगी विधान सवा सीटों की बात करें तो 224 देखने को मिलेगी विधान परिशत 75 सीटें विधान परिशत भी एस राज्य में राज्य सवा सीटें बारह हैं और लोग सवा सीटें 28 है ठीक है तो यह आप लोग हमाइब आती है उससे कि एक रहा है फरवरी महिने की दूसरे द्वभीबार को बेखर इन wp evenly मैंगे की दूसरे सम्झल African Q model अंभी महिने की दूसरे सुख्वार भार को मनाया जाता है है इसमें आप लोग धी यह option आपका बिल्कु सही रहेगा क्या रहेगा बिल्कु सही रहेगा और आपको बता दू यह दिवस फरवरी महीने की दूसरे संबार को मना जाता हूं मिरगी एक निवरो लॉजीकल इस्तिती है जो दौरे की कारण बन सकती है और मिरगी दौरा पढ़ता पढ़ना रोगी और देखवाल करने वाले दोनों के लिए डरावना भरामक होता है और ऐसे इस्तिती में जागरुकता बढ़ाने के लिए समझ बढ़ाने के लिए एक तरह से से मनाया जाता है ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखेएगा अ कि अ कि यह भी आप लोगों से क्या बार कुश्चन्स बन जाता है ना इसलिए बात कर रहा हूं चली अब हम आंगे बढ़ते हैं अंगला कुश्चन है हमारे सामने किस राज्य में भारत का पहला थंडर स्टॉर्म रिसर्च टेस्टिब बैड बनाने की घोश्चना हुई है जारकंड उत्राकंड उडिसा मडीपुर तो यह आप याद रखे उडिसा में होगा क्या होगा सी ऑप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा अब आप लोग यह भी कहेंगे कि हमें उडिसा के बारे में भी बताई है क्योंकि आप लोगों की आप लोगों की जानने की जिग्यासा भी तो होती है ना कि उडिसा के बारे मे पता देता हूं कि भवनेसुर है और इसी स्थापना एक अप्रेल 1936 को हुई बहुत पुराना राज्ज है आपका और यहां देखें कि बिधान सभा सीटें 147 हैं लोग सभा सीटें 21 हैं राज सभा सीटें यहां 10 देखने को बिलेगी क्या देखने को मिलेगी और इसके भारत मौसम बिध्यान विभाग IMD ने उडिसा के बाला सोर में भारत के पहले थंडर स्टॉर्म रिसर्च टेस्ट बैड को इस्तावित किया है और आपको बता दू उडिसा और पूर्वी राज्जों में विजली के जटके कारण होने वाले जानमाल के घातक नुकस टेस्ट बैड का उद्देश होगा अब आपके मन में आ रहा होगा कि जे भारती मौसम बिभाग बिध्यान क्या है तो इसकी इसता अपना 1875 में हुई थी है ठीक है है हेड़को आटर इसका डियू दिल्ली में देखने को मिलेगा चली आंगे बढ़ती हम दो किसी किसने फै और सी कह रहा है आपसे शुरूती छिलर और मानसा बना नसी तो याद रख्षी से में मानसा बना नसी होगा ठीक है क्या होगा और यह तेलंगाना की है ठीक है और बी एल सी सी फैमीना मिस इंडिया 2020 का किताब इन्होंने अपने नाम किया हुए है तो यह भी आप लोग पर रोक लगा दीगे हिमाचल पिदेश आंद्र पिदेश आवनाचल पिदेश उत्तर पिदेश तो आपको बता दो इसमें हिमाचल पिदेश होगा क्या होगा हिमाचल पिदेश होगा यह उप्सन आपका दिलको सही रहेगा लेकिन हिमाचल पिदेश की बारे में भी कुछ जान लेना चाहिए आप लोगों को अगर questions पूंचा जाता है तो आसानी से इसके आँसर देपाएंगे तो इसकी राध्धानी इसे मिला देखने को मिलेगी हिमाचल की देश की और दूसरी राध्धानी इसकी धरम साला है और इसे 25 जनवरी 1971 को इसे राध्धा देखने को मिले जाएंगी राध्धा सावा सीटे तीन और लोग सावा सीटे चार देखने को मिलेगी आपको ठेक है आँगे बढ़ते हैं लोग पिती वर्स तेरे फरवरी को राध्धी महला दिवस किसकी जैनती पर मनाया जाता है अगर आप से पूंचा जाए तो अगर आप लोगों को मालू हुआ करें तो आप लोग नीचे लिखती या करिएगा और जितनी अधिक जानकारी हुआ करें उतना मैं तो कहता हूं लिखा करिएगा तो इसमें आप लोग C आप करी B आपका बिल्कु सही रहेगा सरोजनी नाइडू अगर हम लोग सरोजनी नाइडू के बारे में बात करें तो आपको मालू होगा कि इनका जनम तेरे फरवरी 1889 को हैदराबाद में हुआ था इनकी मौत दो मार्च 1949 को लखनव में हुई थी अहां लखनो hooks में और सरोजनी नाइडू याद रखे देश के किसी राज जी की भारत के किसी राज जी की पहली महला राज़पाल बनी थी उत्तरपेदेश की पहली महला राजपाल थे एठीक है सरोजनी नाइवरों अंगला कुष्ण किती पर्स विस्त रेडियो दिवस कम मनाय जाता है विस्त रेडियो दिवस की बात हो रही है बताइए कम मनाय जाता है विस्ट रेडियो दिवस ते तेरह फरवरी चौदर फरवरी पंदरह फरवरी या दस फरवरी और एक और इसका महला दिवस की थीम और आपको बता देता हूं महला नितत कोविद 19 की दुनिया में एक समान भविस को तराप्त करना इसकी थीम रखे गई थी ठीक है क्योंकि थीम पूंच लेगा आपसे हो सकता है और इस बार अगर हम लोग रेडियो की बात करें तो 13 फरवरी को यह मनाया जाता है ठीक है और इसकी थीम की बात करें तो इस बार की थीम इसकी रही थी निव वर्ड निव रेडियो यानि नई दुनिया नया रेडियो ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखेगा अंगला फॉल्क जैसन वूड मारियो द्रागी लिंफो मार्क तो याद रखिए इसमें आपका मारियो द्रागी होंगे एंग्लेंड यह रोब में आप देखते ना उसी की बात हो रही है किसे टाटा मोटर्स के नई एंडी और सी ओके रूम में न्यूक्त किया गया है जैंस खुज मार्क लिश्टू सेला अलवीरो जॉंसन वेलो ग्रासज बताईए तो याद रखिए इसके मार्क लिश्टू सेला होंगे क्या होगे इसमें आपका भी ओप्सन क्या करोगे बताईए इसमें आपका भी ओप्सन और इसकी अगर इस्थापना की बात करें तो 1945 में इसकी इस्थापना की गई थी और इसके फाउंडर थे जे आर्डी टाटा थे और इसका हेट क्वाटर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा चलिए तो आगे हम लोग बढ़ते हैं किस भारती है विकेट कीपर बल्लेवाज ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से सन्यास लिया है दिनेश कारतिक नवन ओजा रिदी मान साहा और रिसपंथ बताईए इसमें कौन होंगे नवन ओजा कौन होंगे नवन ओजा होंगे इसके भारती के टीम के विकेट कीपर भी रहें बल्लेवाज भी रहें इन्होंने सन्यास लेने का एक तरसी एहलान भी किया हुआ है चलिए आंगे बढ़े अन्हेला कुश्यन है हमारे सामने आईपील क्रिकिट टीम किंग्स 11 पंजाब ने अपना नाम बदल कर क्या रखा है आईपील टीम किंग्स 11 पंजाब ने अपना नाम बदल कर क्या रखा है पंजाब किंग्स पंजाब टाइगर पंजाब लाइंस या फिर पंजाब तूनस तो याद रखे पंजाब किंग्स रखा हुआ है क्या रखा हुआ है पंजाब किंग्स और भी इसके बारे में कुछ बताओं थी ठीक है ते भी आप लोग याद रखिएगा अभी होगा था ना अब आंगे आपको बता तो इसी नाम से जाने जाएगे पहले इस टीम को किंग्स 11 पंजाब कहते थे चलिए आंगे बढ़ते हैं लोग पीएम मोधी ने किस राज में महाराजा सोहिल देओ किस मारक का सलन्याज किया हुआ है और मुझे लगता है कि अगर आप लोग राजनीती को थोड़ा बहुत समझते होंगे और आप लोग थोड़ा बाद निकुच पेपरों से जुड़े र होती रहती है आपको बता दू 995 एडी में का जनम होता है 1050 में की मौत हो जाती है समझ रहे हैं और भारती राजा रहे हैं एक तरह से एक समय के तोनी के नाम पर एक तरह से बात हो रही है राजनीती आंगे चलते हैं लोग कौन भारती मुल्क की महला सेविक्तराष्ट पू पूजी विकास कोस्त की अध्यक्ष बनी हुई है तो प्रीती से नहां होंगी इसमें क्या होंगी प्रीती से नहां डी ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा देखिए यहां सेविक्तराष्ट की बात हुई है उनाइटिड नेसंस की बात हुई है तो आपको बता दू 24 अक् अपना 1966 में की गी थी इसका हेड़क्वाटर भी आपको निव आर्क में देखने को मिलेगा ठीक है चलिए आंगे बढ़ते हैं हम लोग किसे भारतिय टेलीविजन अकेडमी के 22-22 अंसकेंड में ने हॉल ऑफ फ्रेम का पुरुसकार मिलाय साक्षी तंबर एकतकपूर आसानेगी दिव्यांका तिरफाटी तो याद रखिए एकतकपूर एक आपकी विवादों में भी रही थी आप सभी जानते हैं रही थी या न चलिए आंगे चलते हैं अंगला कोक्षिन है हमारे सामने पिसिद ब्यक्तिद एम राम जो इसका नेधन डेथ हुई है आने की मौत हुई है वह कौन थे पूर्वर राजपाल पूर मुक मंतरी पूर किरकेटर या फिर पूर रच्छा मंतरी बताईए तो आपको बता दूं पूर्वर राजपाल थे ए ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा चलिए आंगे बढ़ते हैं कौन आईपीएल की त्यास में सबसे महेंगे खिलाडी बने हैं आप देखे इस तरह के किरकेट से कुश्चंस आ जाते हैं और मुझे लगता है किरकेट के प्रैमी होंगी तो व तो याद रखी क्रिस मौरिस अब आप लोग कहेंगे कितने महेंगे भी के थे तो आप लोगों को गर माली हो तो बताईए जल्दी से बढ़ना मैं तो बताऊंगा ही है यह दच्छी डफीका को और लाउंडर है ठीक है और राजिस्तान रोयल्स की टीम ने ने 16.25 करोड रो बात आप लोगों से पूचनी है मुझे आप लोग इसे IPL को सही समझते हैं या घलत समझते हैं क्योंकि आप देखिए अंड कोई देश इस तरह कोई मैच नहीं करवाता है देखिए मुझे लगता है दो देशों के बीच मैच अगर होता है तो ठीक है लेकिन अपने ही देखिए जहां तक पैसे की बरबादी की बात है तो आप सभी जानते हैं इसमें बहुत जाना बरबाद होता है लेकिन आप देखिए दूसरी तरफ कमाई भी होती है तो आप लोगों को क्या सोचना है आप जरूर बताईएगा क्योंकि यह कुरो नाम हामारी में आप ने द असम होगा क्या होगा असम होगा असम जानते हो कहां है असम पूरवी भारत में देखने को मिलेगा और असम में कनेक्टिटी के उद्धे से महाबाहु ब्रह्मवपुत यह उजना की शुरूआत की गई है और इसे यह उजना की अंतरगत कई चोटी बड़ी पर यह बनाया जाए जाने आने को आस्थान बनाय जाए असम की बारे में अगर हम बात करें है तो आप देखें कि इसले 26 जनवरी 1950 को राज बनाया गया था और इसकी राधनी दिस पूर है यहां विदान सबस्थीटें 126 हैं राज सबस्थीटें साथ हैं लोग सबस्थीटें 14 देखने को मिलेगी 14 ठीक है चलिए आंगे बढ़ते हैं विस पैंगोलीन दिवस कम मनाये जाता है विस पैंगोलीन दिवस कम मनाये जाता है A कह रहा है फरवरी महिने की तीसरे सनी बार को B कह रहा है फरवरी महिने की तीसरे रभी बार को C कह रहा है फरवरी महिने की तीसरे बुद्द बार को D कह रहा है फरवरी महिने की तीसरे मंगल बार को बताएए कुछ इसका मालू चलेगा तो इसमें मुझे लगता है फरवरी महिने के तीसरे सनीबार को फरवरी महिने के तीसरे सनीबार को यानि कि ए ओप्सन इसका बिल्कु सही रहेगा क्या रहेगा? बिल्कु सही रहेगा और दुनिया भर में यह मनाया जाता है और इसका मनाने का उद्धिस यही कि पैंगुलिन जो जीव होते हैं इनकी पैजाती पैजाती को बचाना एक तरह से आप सभी जानते हैं कि खतम होती जा रही है तो यह भी आप लोग याद रखेगा पैंगुलिन और पैंगुलिन एक गहरे भूरे या पीले रंग भूरे रंग का जुन्डा कार्जीव होता है ठीक है और साब छिपकलियों की तरह दिखाई देता है यह आप लोग जरूर याद रखेगा चलें आगे चलते हैं यह option लगाओ ठीक है इसकी पहले आप लोग पीडियाप डाउनलोड कर लीजी उसके बाद मुझे लगता इस किलास को देखें तो और बेतर आप लोग समझ पाएंगे किसे किसने ऑस्टेलियन ओपें 2021 में पुरुश एकल का खिताब जीजा हुआ है तो इसमें ए करहा है डेनियल मैदवेडेयों पी करहा है रोजर फेडर और सी करहा है नवाग चुकोविच होड़ी करहा है रफेल नडाल रफेल नडाल को तो आप लोग जानते होंगे रहेगा सी ओप्सन विल्कुल कि उन्नी सो पांस से चला रहा है पता है यह बहुत पुराना सर्भीया के स्टार खिलाडी है नोवाग जुकोवच इन्होंने ओस्टिलियन ओपन किताब जीता है और इन्होंने रिकॉर्ड नौवी बार उस्टिलियन ओपन का किताब जीता है और जुकोवच का यह अठारवा ग्रेंड सेलेम किताब भी है और इन्होंने अपने जो पितीदवंदी थे डैनियल मैदवेदियो इन्हें साथ पांच छे दो छे दो से हराकर चलें आगे चलते हैं जिसने किसने ओफ्टिलियन ओपन 2021 में महला एकल का खिताब जीता हुआ है वहां देखिए पुरुस में नोवाक जुकोवच है अगर महला में पूछा जाए तो जैनी फर्वेरडी नवमी ओसा का सेरेना बिलियम्स या सिमोना हालेव तो याद रखे नवमी ओसा का है ठीक है इन्हें भी आप लोग याद रखेगा और आप सभी को मालग होगा कि जापान की टेनिस खिलाडी है नवमी ओसा का इन्होंने ओस्टेलियन ओपन 2021 में महला एकल का किताब जीता हुआ है और फाइनल मुकाबले में ओसा का ने अमेरिका की जैनीफर एक अर झहरए बॉरेडी को सीथे सेट में छे चार और छे की निसयदी से हराय हुए था हुआ है चली है आगे चलते हैं राजिस्थान पंजाव गुजरात उत्राखंड तो याद रखिए उत्राखंड होगा इसमें क्या होगा उत्राखंड होगा उत्राखंड सरकार ने क्या किया हुगा है एक फैसला लिया हुगा है कि महलाओं को महलाओं को ससक्तिकंड एक तरह ससक्त बनाने के लिए सक्ति साली वनाने के लिए फैसला लिया गया है और जो पितक यानी की फितकी संपत्ती होती है, उसमें अधिकार देनी के लिए सरकार अध्यादिश लाकर आई है, उत्रास्थ ऐसा करने वाला भारत का पहला राज्ज बन गया है, ठीक है, उत्राखंडी के बारे में आप सभी जानते होंगे यहाँ आभी कुछ सब मैं पहले काफी उठाफटक भी चली हुई थी कई CM बदले गए थे उन्होंने का ये सही ने फिर उन्होंने का ये सही ने इसकी रादधानी देहरा दूने है और आप सभी को मालू है कि 9 November सन 2000 को 2000 में इसी उत्रपेदी सिर्कल के अलग करके बनाए गया था बिदाज सभा सीटें यहाँ 71 देखने को बलेगी दाज सभा सीटें 3 और लोग सभा सीटें 5 देखने को बलेगी ठीक है चलिए आँगे चलते हैं हम लोग पिती वर्श विस्य चिनतन दिवस कम मना जाता है मुझे तो लगता है कि आप लोगों को चिनतन करते रहना चाहिए तो विस्य चिनतन दिवस की बात हो रही है पहला Metro क्या कह रहा इसमें 20 फरवरी 21 फरवरी 22 24 फर्वरी तो याद रखे इसमें 22 फर्वरी होगा आपका क्या होगा 22 फर्वरी को दुनिया भर में विश्चंतन दिवस मना जाता है और यह दिवस दुनिया भर में कई जब गाइड और गर्ल स्काउंट को एक दूसरे के लिए सहारना दिखाने की अनुमती देता और इस दिन को खास त", पर गर्ल गाइड और गर्ल सकाउट के बारे में सोचने के लिए विस्थी भर में मना जाता है और इस दिन को महलाओं की सम्मान के तौर पर भी देखा जाता है तो यह भी आप लोग याद रखिएगा चलिए आने चलते हैं हम लोग चलें की ना चलें आपका जैसा मन हो इसका विसायरा है सांती स्थाफना अंगला फुक्षन है हमारे समने कितिवस बिस्व मात्वासा दिवस कम बनाया जाता है 21 फरवरी 24 फरवरी या 25 फरवरी क्या है मात बिस्व मात्वासा दिवस मात्वासा आप लोग समझ रहे हैं उसी की बात हो रही है तो 21 फरवरी को बिल्कुस सही रहेगा आपका दुनिया भर में मनाया जाता है ठीक है कल्चरल डाइवर्टिटी को प्रमोट करने के लिए इस दिन को खास्तोर पर मनाया जाता है और इस दिवस को मनाने का उद्दिश भासा में विवित्ता को बड़ावा देना है एक तरह से और 1909 में मैं यूनेसकोने से एक तरह से शुरू किया था है कि सुई कि दी दी वही थी ठीक है कि चली अब हम लोग आंगे चलते हैं हमारी भासा चले आंगे अंगला है कुश्चन हमारे सामने कौन बैक्ती निर्याद संगठन की एफ आई ए ओ ने नए अध्यक्च बने है निर्याद संगठन आयात संगठन नहीं निर्याद यानि कि हम लोग पहचने की बात हो रही फेडरेशन ओप इंडियन एक्सपोर्ट और्गनाइजेशन की बात हो रही है इसकी स्थाफना 1995 में की गई थी टेक है इसका है एड़क्वाटर आपको कहां देखने को में लेगा न्यू दिल्ली में बी पल वल ए सक्तिवल या फिर आपका सी एस जैसंकर या डी पीस वदर मद्विदेश सरकार ने किस सहर का ना बदल कर नर्वदापुरम कर दिया है मुरेना अली राजपूर होसंगाबाद या जबलपूर तो आप सभी गमाल होगा कि होसंगाबाद होगा इसका और एक बात आपको बता दू यहां मद्विदेश की बात हुई है तो इस आप समझ रहे हैं और इसकी स्थापना की बात करें तो एक नबंबर 1956 को इसकी स्थापना की गी थी राजज के रूम में आये था और भौपाल इसकी रादधानी है यहां विधान सभा सीटें आपको 230 देखने को बिलेगी लोग सभा सीटें 29 देखने को बिलेगी और रा आपसे लोगों से कह रहा है रंडमी सींग बीर सल्वान खांग अक्षर कुमार या वरुन धमन बताइए इनमें से तो एक होगा लेकिन कौन होगा यह आप लोगों को बताना होगा कौन होगा बताइए कुछ अक्षर कुमार कौन होगी अक्षर कुमार दादा साहब फालके के बारे में सुने हैं इनका जनम 30 अपरेल 1870 में हुगा था 30 अपरेल 1870 में इनकी डेथ हुई ती 16 फरवरी mogą दीन सो चावालीस को पर दादा साहब फालके की तरह से सम्मान में दिया जाता है पुरुसकार और इनकी सता संवाइस परसकार कि समप्慧ार में 1979 मेंव हुआ अनि reign 69 में commanders फोनषर में पाहिली थी इसे पुरुसकार दादा साहब पाल के परुस्कार पाने वाली देवी का रानी थी जरूर आप लोग याद रखेगा और 2000 अगर अभी लेटिस्ट की बात करें 2020 में मिला जो यह अमिताब बच्चन को चलिए आंगे चलते हैं लेकिन वेश्ट एक्टर की बात हो रही थी तो अक्छार कुमार ठीक है अंगला कोईशन है पित्ती वर्स केंद्री उत्पात सुल्क दिवस का मना जाता है 20 फरवरी 21 फरवरी और अंगला है आपको 23 फरवरी और 24 फरवरी तो याद रखे 24 फरवरी को केंद्री उत्पात सुल्क दिवस का मना जाता है 24 फरवरी को और इससे मनाने का उद्देश यही होता है कि केंद्री उत्पात और कृस्टम बोर्ड ऑफ इंडिया का देश के आर्थिक विकास दिये जाने वाले एकदान का सम्मान हो और इसके जरिए टेक्स सिस्टम के बार अब लोग टेक्स देते हैं समय रहे हैं आंगे चलते हैं अब हम लोग पीछे तो चलेंगे ने अंगला कुष्ण ने कौन वेक्ती राष्टी अनसूची जंजाती आयों के नए अध्यक्ष बने राम निवास मातुर लोकिस थारदवाज सुरेंदर राओ विजय सांपला ए लेकि MPPSC में जब तक ASTSC Act आते थे उस समय तक आपने देखा हो बड़ी संख्या में इससे कुष्ण सापके पूचे जाते थे लेकिन आप आपने देखा है कि नया से वरस आ चुका है तो उसमें भी आपकी दो-तीन कुष्ण साथ ही रहते हैं इस तरह के तो इसमें विजय स अनुसूचित जाती आयोग ठीक है और जे अनुसूचित जाती हों के जो AST के लोग होते हैं इनके हितों की रक्षा के लिए काम करता है और भारती समीधान का अनुशित 338 से आयोग से संबंदे थे आप सभी जानते हैं ठीक है और एक और आप लोग याद रखिए जो 65 बा से दोनों को मिलाकर एक हुगा करता थे लेकिन आंगिसल के लिए इसे अलग कर दिया गया था नवासीवे समीधान संसोधन 2003 द्वारा तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं अनुसूचित जाती और अनुसूचित जाती इनसे संबंद जितने भी पॉइंट हो सबको याद रखे केरल होगा इसमें और आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं जो भी आपके देश में कोई रिपोर्टें आती हैं उसमें आप देखेंगे केरल सबसे उपर देखने को मिलेगा स्वाप आप देखे साक्षर्टा की बात हो लिंगन पात की बात हो सबसे बहतर है आपका किसका केरल का है और इसकी स्थापना की बात करें तो एक नमूंबर 1956 को राज बनाए गया था इसकी राध्धानी तिरुवनद्पुरम है यहाँ विधान सभा में 140 सीटें देखने को मिलेगी और लोग सभा में 50 सीटें देखने को मिलेगी ठीक है तो यह आप पास मंगलापुरम इस्थि टेक्नो सिटी में इस विध्याले का उद्गाटन किया गया है डिजीटल यूनिवसिटी की शुरुआत राज की तरफ से नई टेक्नोलोजी को बढ़ाबा देने और लोगों की जीवन में सकारातमक बगलाओ लाने के लिए इसका इस्थिमाल कि बिहार उत्राखंड पंजाब करना टक बताएं तो याद रखी समें उत्राखंड है क्या है उत्राखंड आपको देखने को मिलेगा इसमें क्या लगाओगी बी-वक्सन आपका बिल्कु सही है उत्राखंड भारत का ऐसा करने वाला चौथरा राजबन चुका है जहां पु अंगली कुश्चन है आपके यूसुप पठान ने किर्किट के सभी प्यारूपों से सन्यास लिया है वह किस देश से संबंदित हैं बताइए भारत बंगलादिस या पाकिस्तान या इरान तो याद रखिए भारत आप सभी जानते होंगे इने तो जानते हैं कि नी जानते हैं आल राउंडर रहे हैं समझ रहे हैं 2007 में T20 वर्ल्ड कप और 2011 में पचास ओबर वर्ल्ड कप जीतने वाले भारती टीम के हिस्सा भी रहे थे पठान ने आप देख बताऊं तो संतावर बंडे मैचों में 27 की उससे 810 रन बनाए वही 22 T20 मैचों में उनके नाम 236 रन है उन्होंने बंडे में 2 सतक और 3 सतक भी ठोके ठेक है और यह उसुप ने बंडे में 33 और T20 में 13 विकेट भी अपने नाम किये हुए है तो यह हैं इनकी कुछ उपलब्दी भी है तो मिलाडू सरकार ने सरकारी करमचारियों की रेटार्यमेंट उम 69 साल से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है तो ए याद रुखिए 60 सल गहां तो इसमें क्या लगाओगे आप लोग 60 सल लगा दोगे बिना सोचे समझे नहीं सोच ले ना है फिर आपका सोचे समझे तमिलाडू के बारे में कुछ बता देता हूँ आप लोग कहें तो तमिलाडू के बार तो यह पूरे भे कहा देखने को मिलेगा दक्षिन भारत में आपको तम इन आल्व देखने को मिलेगा इसकी रादधानी क्या है भाताब चैण नहीं नहीं जैण से राज्य का बना गया था कि इसे बना गया था 26 जनिवरी पिज्वेंद को को dependent, यहां आपको 244 देखने को सवा में और राज्य सवा सपाम if you have 18 देखने को मिलेगी कितने 28 कुर टिछलिए आंगे चलते है कौन वेक्ति ओएलेक्स और टोल्ट के नए गिलोवल स्थी ओवने हुए है इसमें जग्दीश तिवेदी गौतम ठाकर राजफल सीना अनिल निगम कौन है बताईए तो इसमें याद रखे गौतम ठाकर होंगे ठीक है यह आपका बिल्कुस सही रहेगा अंगला कुशन है मारे सामने किस भाज़ा के पिसे कभी विष्णु नारायन का डैथ हो चुकी यानि की मौत हो चुकी एक तरह से उनकी ठीक है तो मल्यालम तमिल या गुजराती या मराठी तो याद रखे मल्यालम से जुड़े अब है आपका पिती बरस विस एंगियो दिवस्त कम बनाया जाता है 26 परवरी 27 परवरी 28 परवरी या 25 परवरी इसमें आप लोग 27 परवरी लगाएंगे एंगियो आप लोग बना लेते हैं ना किसी काम के उद्देश से आप देखे किसी की मदद करने के उद्देश से तो चलते हैं अंगे चलते हैं भारती खलाड़ी बिने कुमार ने किस अंतराश्टी खेल से सन्यास ही है होकी क्रिकेट या फिर आप लोग देखेंगे फॉट वाल बैडमिंटन तो इसमें क्या लगत रहेगा क्रिकेट होगा क्या होगा क्रिकेट होगा हमारे दिसमें सबसे 27 फरवरी या 28 फर्वरी को मनाए जाता है और एक व्यक्ति की याद में बैक्ति कौन थे बताये कुछ इनके में और समाज में जागरूगता बढ़ाने के लिए विज्ञान के पिति हैं आप सभी जानते हैं विज्ञान क्या होता है सर चंद सेकर वेंकर्ट रमन की याद में एक तरह से मनाया जाता है 28 फरेवरी सन 1928 को इनका जनम हुआ था और नोबल पुरसकार भी मिला था है आप सभी जानते होंगे अगर हम लोग विज्ञान दिवस की बात की जाये तो यह आप लोग ज़रूर याद रख सकते हैं लेकिन विज्ञान की theme की बात भी questions बन सकता है तो इस साल की अगर हम लोग theme की बात करें तो फ्यूचर ओप HTI Impact of Education Skills and परखेस्ताल की theme रही है ठीक अंगला question है हमारी समने किसे बरस 2019 का तितिष्ठित भारती है भारत भारती सम्मान मिला है डॉक्टर मोहिनी डॉक्टर चंदकला डॉक्टर सूरवाला डॉक्टर विजैसरी बताई इसमें किसी लगाओगे आप लोग क्या गरोगे कुछ बताओगे भी तो इसमें आप लोग डॉक्टर सूरवाला त्री ओप्सन आपका बिल्कुल सही रहेगा भारत भारती सम्मान कुछ तो अच्छा किया होगा तबी तो मिला है उत्तर पिदेश हिंदिस अंस्थान के वर्स 2019 के सम्मान फुरुसकारों की गोश्णा की थी जिसमें 5 लाक रुपे का लोहिया आप साहित सम्मान लखनों की दयानांध पांडे को मिला था और 4 लाक रुपे की हिंदी गौरप सम्मान दिल्ली के तरुन विजय को दिया गया था यह आप लोग याद रखिए उत्तर पिदेश के उत्तर पिदेश हिंदी संस्थान का सबसे वड़ा साह में पूछे जा सकते हैं पूछे जाने की संभाव ना रहेगी उन्हीं को सामिट किया गया था चलिए तो आप लोग एंजवाय करिए हम लोग मिलते हैं मार्श महिने की जो भी आपकी घटनाय रहेंगी उन्हें भी हम लोग देखेंगे यह के करके नमस्का सातियों तुछे लिए हम लोग बात कर रहे थे करेंट पेस के वारे में और आपने लोगों ने देखा होगा अभी तक हम लोग दो महिने के करेंट पेस कतम कर चुके हैं एक तो आपने देखा होगा जनवरी महिने की जो भी आपकी करेंट पेस थी उससे आपकी जि देखा था और उसके बाद आपने देखा होगा कि हम लोगों ने फरवरी महीने के जो भी कुस्टर्स बन सकते हैं current voice से उन्हें हम लोगोंने cover किया हुआ था और आज की इस class में हम लोग बात करेंगे मार्च महीने के जो भी आप के questions होंगे current various से कितने तरह की questions बज सकते हैं क्योंकि आप सभी जानते हैं आप लोग अगर किसी government exam की तयारी करते हैं तो आप लोग उन्हें देखा होगा कि आपकी परिक्षाओं में current phase से काफी संख्या में questions पूंचे जाते रहते हैं और आप सभी लोग देखेंगे इस तरह की questions आपके state PCSO जिसमें MPPSE, UPPCS, विहार PCS, राजिस्थान चत्तिसगर या फिर आप देखते होंगे कि civil service में कभी कभी इस तरह की questions उन लाइनर में आ भी जाते हैं और जो हम लोग बिस्तार से इनके बारे में बात करेंगे उन से आप लोगों civil service में भी अगर questions आता है current phase से तो उसका आंसर देने की स्थिती में आप लोग पहुंचेंगे और आप one day exam में देख लीगे SSC bank railway और आपके जो teachers भरती होती हैं फिर या police की या post office आप देखते हों और इन चार options में से आपको एक option चुनना होगा तो इसके लिए याद रखिए हम लोगोंने current phase के लिए बारे महिने का फूरा करप cover करेंगे और playlist सूची बना रखिए इसकी और जिसका नाम क्या है बताइए monthly current affairs 2021 के नाम से इसमें आपके सभी बारे महिने के current affairs के वीडियो डल और याद रखिए इसमें एक और बात बता देता हूं आप लोगों को इसमें हम लोग current affairs की बात करेंगे ही साथ में ही आपके जो बिस्तार से बात करेंगे तो इस इस्थाई आंकडे भी आपके cover हो जाएंगे अब आप लोग यहां भी confused हो गया होंगे current affairs की बात कर रहा हूं स्थाई आंकडों की बात कर रहा हूं और static GK की बात कर रहा हूं यानि कि स्थाई आंकडों की बात कर रहा हूं तो इसे एक उधारन के जरिये हम समझा देते हैं माली जै आप लोग ने देखा हुगा कि report कई report जारी की जाते हैं index यानि कि सूचकांग जारी किये जाते हैं त अब आप देखिए इसमें रेंगिन की जाती है बारत की स्तिधी क्या रही है इसमें कितने देश सामिल किये गए हैं हो सकता है कि पिछली बार आपके कम देश सामिल किये गए हो इस बार अधिक देश सामिल किये गए हो तो यह बदलते रहते हैं तो यह आपकी आइस्थाई आ आप लो, पिती वर्स, यानि कि हर साल विस्व इस्थर पर, यानि कि आप देखे, गिलोबल, यानि कि वर्ल्ड इस्थर पर, सूनने भेदभाव दिवस का मनाय जाता है, इसमें कहरा है, एक मार्च, दो मार्च, या फिर 28 फरवरी, या फिर 25 फरवरी, तो मुझे लगता है कि आप सभी को माल होगा कि एक मार्च को मनाय जाता है, कब एक मार्च को, और इसमें आपको बता दो, कि ए दिवस महलाओं और लड़कियों के साथ भेदभाव और आसमानता देखते हैं, आप लोग, इसे खतम करने के लिए, एक तरह से लोगों में जागरूपता बढ़ाने क लिए इसकी सुरुवाद की गई थी, और सन 2014 से इसकी सुरुवाद की गई थी, ठीक है, यह आप लोग, यह आप रख सकते हैं, आगे चलते हैं हम लोग, अंगला कुश्यन देख लेती है, 78 वे, गोल्डन ग्लोब आवर्ड्स में किसी बेस्ट मोशन पिक्चर का आवर्ड म मिला हुगा है, इसमें पेहला है मीना nari, दूसरा है आपका B option कह रहा है, DA FATHER, C कह रहा है DA MORINIAN, और D कह रहा है, NORMAD LAND, बताई इसमें क्या हुगा? तो इसमें आप लोग देखेंगे, NORMAD LAND होगा, इसमें आपका D option बिलकुल सही होगा, क्या होगा? D option आपका विल्कु सही होगा अमेरी की अभिनेता चैडविक बोस्मेन निदना मान रेनिस ब्लेक बॉटम में लेवे ग्रीन के अपने चितरन के लिए मरने के बाद ड्रामा सणी में सरफ सिट अभिनेता के लिए गोल्डन गिलोव फुरुसकार भी जीता है तो इसे भी याद रख सकते हैं और इसे आप लोग नौमद लेंड भी आप लोग याद रखेगा आप देखते हैं न कि इस तरह के पुरुसकार भी कई बार पूच लेता है अंगला गुष्या ने किसे ऑस्टेलिया में भारत का क्या भारत का अंगला उच्च आयुक्त निउक्त किया गया है तो आपको बता दू यह है आपके राकिस बर्माही या भगबन दीप सींग मनपरीत बोहरा तरवीन तरपाटी कौन होगे इसमें से तो आप देखेंगे इसमें से आपके होगे मनफीत, मनफीत, वोहरा C option आपका विल्कुँ सही रहेगा भारत के नए उच्चायुत कहा निपत किये के और मनफीत, वोहरा की बारे में अगर बात करें तो 1988 बेच के भारती विदिसेवा की अधिकारी है यह आप लोग याद रखेगा अगर इनके उस्टेलिया से पहले की बात करें तो मैक्सको में भारत के राजदूत के पत पर दे अंगला question हम लोग तिक टे कौन बेक्ती प्रेश सूचना विवरो यानि की पी आईवे की नए प्रिधान महानेदिसक बने है सुरेश कुलहरी, अजीद चंदन, सवाई राजपूत, या फिर जैदी भटनागर बताई इनके से क्या लगाओगे अगर आप लोग ने नियूच पेपर पढ़े होंगे तो आप लोगों उसको सभी questions के answer लगबग मालूँ भी चल जाते होंगे तो याद रखे, इसमें जैदी भटनागर होंगे D option आपका, बिल्कु सही रहेगा अब यहाँ पर इस information वीरो की बात हुई है तो इसके बारे मैं कुछ बता देता हूँ क्या बता देता हूँ P.I.B. भी कहते होंगे, इसका अगठान 19-19 में किया गया था तो राष्टी मीडिया के अंद, नई दिल्ली इसका मुख्याल है, आपको देखने को मिलेगा और यह पत्त सूचना कारियाल है यह प्रेस इंफर्मिसें वीरो P.I.B. जिसे कहते हैं भारा सरकार की नीतियों कारिकरम पहल और उपलगदियों के बारे में समाचार पत्रों और electronic मीडिया को सूचना देने बाली पिरमुक एजनसी है और आप लोगों से कई बार कहावी तो जाता है आप लोग इसे एकजाम की तैयारी करते है कि आप लोग P.I.B. को भी देखते रहा करिएगा P.I.B. की साइड को भी करेंट पेस के लिए पढ़ते रहा करिएगा ठीक है चली अंगले कुश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग पिति वर्स विस्व बने जीव दिवस कम मनाय जाता है पिति वर्स यानि कि हर साल विस्व बने जीव दिवस कम मनाय जाता है इसमें पहला उप्सन कहरा है एक मार्च B कहरा है तीन मार्च C कहरा है पांच मार्च और D कहरा है आपका दो मार्च बताइए तो आप सभी जानते हों कि तीन मार्च होगा इसमें क्या होगा तीन मार्च होगा आपका विस्वन जीव और एक तरह से आप देखिए इसका मनाने का उद्देश क्या होता है अगर मुझे लगता है कि इसके सब्दों को आप लोग समझेंगे तो आसानी से इसका आप लोगों को अर्थ माल उचल जाएगा इस दिवस को मनाने का उद्देश यही है कि दुनिया भर में जो लोग थो रहे हैं जीव जन्तू या बनस्वती इनकी ओर लोग जागरोग हो सकें इनकी ओर आकरसित हो सकें इन्हें बचाने का एक तरह से काम करें ठीक है तो इसे यही याद रख सकते हैं और इस तरह इस बन जी बिस बन जी दिवस की बात करें तो वर्ड वर्ड बिल्ड लाइफ डे ठीक है बोरेस्ट एंड लिब लिवली होड संस्टैनिंग पीपल एंड तलेंड यानि कि बन और अजीब का लोग और ग्रह को बन आयर रखना एक तरह से इसका थीन था ठीक है तो आप लोग याद रखेगा अंगला कुप्षिन है हमारे सामने लोगसवा टीवी और राजसवा टीवी का बिले कर क्या नाम रखा गया है एक बात और आप लोगों को मालू हो गई कि पहले आप लोग स से स्चाहब दरसेसर्पी सिंस की तयारी कुथ से इसन थे या पर किसी और एक्जाम की तयारी करते ते तो आप से कह दिया जाता है कि लोगसवा टीवी और आसवा टीवी को आप लोगो खलू करिये है तो आप हुसें दोनों को मिला कर एक न ermore नाम रखा गया है यह नाम क्य इसे आप लोग याद रखेगा और आपको बता दी कि लोगसभा टीवी को 2006 में ततकालीन स्पीकर शॉमनाद बनाजी ने लॉंच किया था जबकि राजसभा टीवी को 2011 में इने भी याद रखे हो सकते हैं अगर कुश्चन पूछे तो आसानी से आप लोग जबाब दे पाएं उन्हें डारेक्ट जन्ता के द्वारा चुना जाता है अगर आप लोग 18 साल के हो चुके होंगे तो मुझे लगता है कि आप लोग भी बोट डालने चाहते होंगे और 2019 में आप लोगसभा चुना के हुए थे उसमें आप लोग ने देखा भी होगा ठीक है तो यह भी आप ग्याद रखिएगा और राजसभा की बात करें तो देखिए राजसभा के जो वार होते हैं उन्हें आपकी विधानसभा की सदस्ट चुनते हैं जो विधायक होते हैं उन्हीं की बात की जरी उन्हें वहीं लोग चुनते हैं और आप देखिए एक बात और आप लोगों को कि जो राजसभा में सीटों की अगर बात हो तो कितनी सीटों होती हैं बताइए कुछ की बात कर लिए तो याद रखिए लोकसभा की बात करें तो आप 543 सदस आपको देखने को मिलेंगे ठीक है और जो मनोनीत किये जाते थे थे एंग्लों इनियन उनका प्रावधान कतम कर दिया गया यह भी आप लोग याद रखिएगा तो इसमें संसर टीवी आप लोग लगा है ठीक है रभी कफूर यह कुश्चन से काफी मातपूर है इसलिए आप लोग याद रखिए अंगला कुश्चन है कौन बेक्टी सेंट्रल बैंक आप इंडिया के नए M.D. और CEO बने हैं बताइए कौन बने हैं केके केपा माटम बेंकट राव रामोहसेना पीके जैन सेंट्रल बैंक आप इंडिया के M.D. CEO की बात हो रही है बैंक आप सेंट्रल बैंक आप इंडिया के बारे में बता देता हूं देखिए इसकी स्थापना 21 दिसंबर 1911 में की गई थी इसका हेड़ कोटर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा ठीक है अंगला कुश्चन है कौन T20 अंतराष्ठी किटकिट में एक ओबर में 6 चक्की लगाने वाली दूसरे एक खलाड़ी बन गया है अंतराष्ठी किटकिट में एक ओबर में 6 चक्की लगाने वाली दूसरे खलाड़ी कौन है बताईए इसमें पहला कह रहा है आपसो निकोलस पूनन बेस्ट इंडि पुलाइड होंगे यानि कि सी ओक्षन आपका बिल्कु सही रहेगा इसमें क्या रहेगा आपका बिल्कु सही रहेगा ये बेश्ट इंडिज और स्री लंका के भीच खेले गए T20 मुकाबले में किरोन पुलाई ने भारत के युगराज सिंग की रिकोर्ड की बरावरी कर ली और आपको बता दूँ कि पुलाई ने इस मेंच में आप स्पैनर अकिला थन्जे के ओवर में 6 चक्के जड़े डाले और इससे पहले एक ओबर में 6 चक्के लगाने बाला रिकोर्ड किसके पास था युगराज सिंग के पास था जिन्होंने आपने देखा होगा 2007 में इंगलेंड के गयनबाच Stuart Broad के ओबर में 6 चक्के लगाये थे आप देखिए आप लोगोंने किर्किट खेला होगा न तो आप लोगों को मालूग हुई हुगा तो पहले युगराज सिंग थे हमारे देश के अंगला कुश्चन में हमारे सामने पित्ती वर्स राष्टिय सुरक्षा देवस कब मनाये जाता है इसमें पहला कह रहा है एए सही होगा लेकर सही ही आप लोगों को चुनना है तो याद रखिए इसमें चार मार्च होगा क्या होगा चार मार्च आपको देखने को मिलीगा तो भारत में राष्टी सुरक्षा देवस मनाये जाता है चार मार्च को याद रखिएगे और इसे मनाने का उद्देश यही है कि देश भर में लोगों को सुरक्षा गिपती जागरोग करना और दो रगटना उसी को रोकना एक तरह से इसका पराओ अंगला कुश्चन है हमारा किस राज में भारत की पहली इंजीनिरिंग रिसर्ष एंड डबलमेंट पॉलिसी लॉंच हुई है पंजाब या उतरफदेश गुजरात करनाटक इनमें पताईए कौन में तो मुझे लगता है कि आप लोग देखेंगे तो इसमें करनाटक आपको देखने को मिल जाएगा अब आप कहेंगे कि करनाटक की बारे में कुछ बताईए क्या करनाटक के वारे में भी जानना होगा आप लोग फूर्ट को करनाटक जानते ना दचिन भारत का एक राज है और इसके बारे हैं अगर आपसे बात की जाए एक तो आप लोग करनाटक में भारत की पहली इंजिरेटिंग रिसर्ज एंड डबलमेंट पॉलिसी लॉंच हुई है और आपको बता दो इस नेती के था बैंगलोर नगरी ये जिले के अलावा मल्टिनेशनल कॉर्परेशन यामिनी की MNC की संस्थाओं को दो करोड रुपे की क्राय की 50% पिति भूतिक पिसकस की जाएगी और काटक की बात करें तो बैंगलोरस की राध्धानी है और यहां आप देखेंगे तो इसे राज बनानी की बात हो तो एक नमोब पर उनीश चपर में राज बनाए गया था और यहां आपको बिधान सभा भी देखने को में लेगी बिधान परिशत भी देखने को में लेगी अगर बिधान सभा की बात करें तो 225 सीटें देखने को में लेगी बिधान परिशत में 75 सीटें देखने को में लेगी और राज्य सभा में आपको 12 सीटें देखने को मिलेगी, लोग सभा में आपको 28 सीटें देखने को मिलेगी, ठीक है? याद रखेगा, दच्छिन भारत का एक राज्य करनाटा, चलिए आँगे बढ़ते हैं हम लोग, अंगला कुश्चन हम से कह रहा है, इज ओफ लिविंग इंडेक्स 2020 में 10 लाग से अधिक आवादी वाले सहरों में किसे शीज सिस्थान मिला हुआ है, यानि की टॉप पर बना हुआ है, इज ओफ लिविंग इंडेक्स 2020 में 10 लाग से अधिक आवादी वाले सहरों में किसे शीज सिस्थान मिला हुआ है, जैपू ब्रूप का बी ओप्सन आपका बिलकुस सही होगा और वहीं 10 लाग से कम आवादी वाले सहरों में बात करें तो सिमला खुट्टॉप इस्तान पर बना हुए और इसके साथ ही 10 लाग से अधिक की आवादी वाले सहरों में बरेली धनबाद और सिरीरंगर को सबसे खराब रेंके मिली हुई है और 10 लाग से कम की आवादी वाले सहरों में बिहार का मुझपर फुर आखरी नमबर पर तो बिहार की स्तिति क्या है आप सभी लोग बेंतर ज समझ रहे हैं इस तरह की कुश्चन्स आते रहते हैं नीती आयों जानते हो या नी जानते हो जो भी रेंकिंग इस तरह की आती हूं आप लोग जरूर याद रखा करेगा चले आगे चले हम लोग और यह आपका सहरी विकास मंत्रा ले इसे पहली बार 2018 में जारी की थी इसे ठीक है याद रखिएगा चलते हैं अंगले कुश्चन की तरफ पिती वर्स अंदराश्टी महला दिवस कब मनाय जाता है दस मार्च आठ मार्च पांच मार्च या दो मार्च तो मुझे लगता है कि आप लोगों को मालू होना चाहिए क्या आठ मार्च क्या आठ मार्च और इसकी अगर हम लोग थीम की बात करें बोमेन इन लीडर सिप एन एकवल फ्यूचर इन एक कोविद नाइनटीन वर्ल्ड यह आपको इसकी थीम रखी गई थी दुनिया में एक समान भविस को प्राप्त करना ठीक है यह आप लोग जरूर याद रखें महला नितित कोविद नाइनटीन की दुनिया में एक समान भविस को प्राप्त करना इसकी थीम रखी गई थी तो ये भी आप लोग याद रखीगा और पहली बार अगर अंतराश्टी महिला दिवस की बात करें तो 1996 में मनाए गया था 1996 में मनाए गया था चलते हैं ले कुशन की तरफ तो आपको बता दूँ इसमें नोरीन हसन है इसमें सी ओप्शन आपका दिल को सही रहेगा और इसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो बित्तिय बाजार की अनुभवी भारतिय मूल की महिला हैं अमेरिकी नागरे नोरी हसन को निवार्क फेडरल रजर्व की तिथम उपाध्यक्चम मुख परिचला निग्यारी बनाए गया है और उनका कारकाल 15 मार्च 2021 होगा वह है निवार्क फेडरल रजर्व में दूसरे नंबर की अधिकारी होगी वह है अपने बैंक की और से फेडरल रजर्व के खुले बाजार की गतीवधियों का निजारन करने वाली समती में बूर्ड देने वाले विकल्फिक सदस्की भूमिक्या भी निवाएंगी ठीक है और पेडरल रजर्व बैंक ऑप इंडिया निव यार की बात करें तो इसकी स्थाफना 1914 में हुई थी USA में इसका हैड़क्वाटर आपको देख डेख होग लेगा बताई आरबी आई के बारे में आप लोग जानते हैं हमारी के अंधरी वैंक है रजर बैंक ऑप इंडिया इसकी स्थाफना कप हुई थी तो इसकी स्थाफना की बात करें तो एक अपरेल 1935 को को कोलकाता में स्थाफना हुई थी इसका हेड़क्वाटर आपको मुम्बई मे में देखने को मिलेगा कहा देखने को मिलेगा मुंबई में देखने को मिलेगा यह आप लोग ज़रूरी याद रखेंगा अंगले कुश्चन की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं और किस सहर में भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्यूनिटी डिस्क खोला है हाल में किस सहर में भा पुलिस एक तरह से यहां एक पुलिस टिस्टेशन में ट्रांसजेंडर समदाए के लिए अलग से एक help डिस्क की निवक्ती भी की गई है और डिस्क का प्रबंधन एक पुलिस समपर के अधिकारी ओए ट्रांजेंडर वैत्ति द्वाना किया जाएगा जिससे समधायक समनवे की रूम में नामित किया गया है और आप सभी जानते हैं कि किस तरह से ट्रांजेंडर जो हुआ करते थे इसके साथ बेदभाव किया जाता था पहले समझ रहे हैं किस भासा के मस्धूर कभी एन एस लच अंगला कुशन है हमारे सामने पिती वर्स पूरे भारत में जन औस दिवस कब मनाया जाता है यानि कि पूरे भारत की बात हो रही है ठीक एंडिया लेवल पर बात हो रही है साथ मार्च को आठ मार्च को दस मार्च को या फिर पांच मार्च को तो आपको बता दूँ इसमे में क्या होगा इसमें होगा आपका साथ मार्च ए ओप्सन आपका बिल्कुँ ठीक रहेगा इसमें क्या रहेगा ए ओप्सन बिल्कु शही रहेगा इस धिवस को मनाने का उद्देश यही है कि लोगों देश के लोगों को जैनरिक दबाओं के पिती, जागरूप और विश्वास पैदा किया जाए और यह दिन पितानमंती भारती जन वास्ति पर योजना की उपलद्धियों को मनाने का भी दिन होता है और इस दिन को देश में लोगों की सरकार की स्वास्ति सेवाओं के जागरूप फैलाने का उद्धेश से भी एक तरह से होता है इसका ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा जन औस दिवस के बारे में ठीक है एक और उल्ली किया गया भालती है पिधानमंतिरी जन औ यह उजना भारत की पिधानमंति नैदमोदी द्वारा एक जुलाई 2015 को घुसित की गए थे तो इससे जरूर आप लोग याद रखेगा और इसे यह उजना में सरकार द्वारा उच गुडवत्ता वाली जैनरेक दवाईयों के दाम बाजार मूल से कम किये जा रहे हैं सरकार और आगे चलते हैं लोग अंगला गुष्टन की तरफ चलते हैं क्या है अंगला गुष्टन हमारे सामने किन दो देशों दो राज्यों के पूर्व राजपाल रहे अंसुमान सींग का डैथ हो गई है यानि कि इनकी मौत हो गई है तो इसमें एक तो आप देखेंगे राज गुजरात के बारे में भी बता दीजिए तो बिल्कुल बताएंगे मैंने बाला किया हुए तो इसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो वैसे राजिस्थान के बारे में तो आप सभी जानते हैं कि छेतपल में सबसे बड़ा है राजिस्थान पहले मद्वधिस हुआ ग अगर हम लोग गुजरात की बात करें तो 30 मार्ज 1929 को इसे राज एक तरह से बनाए गया था और इसकी राध्धानी जैपुर है और यहां आप देखेंगा तो बिधान सबस सीटें आपको 200 देखने को मिलेगी राजी सवा सीटें दस सीटें लोग सबा में 25 सीटें देखने को मिलेगी वहीं अगर हम गुजरात की बात करें तो एक माई उन्डे सो साथ को गुजरात बनाय गया था राज और कैपीटल इसके गांधी नगर है यानि कि इसकी राधानी गांधी नगर है और अगर हम लोग बिधान सबस सीटों की बात करें एक सो ब्यासी देखने को और मुझे लगता है कि आप सभी को मालू होएगी यह बात कि अभी हमारे हम मिनेश्टर साह में हो जो आपकी पिधान मंत्री है यह दोनों गुजरात से ही निकल के आते हैं तो आप समझे यह दोनों गुजराती है ठीक है आंगे बढ़ते हैं आप लोग किस राज में भारत का पहला बन चिकिस्सा केंद खोला गया है तो यह है आपका उत्राखंड कहा है उत्राखंड तो उत्राखंड को भी याद रख लिए थोड़ा और इसके बारे में अगर और कुछ बताओं तो लोगों को प्रकिति के सीधे संपर्क में लाकर उन्हें स्वस्त बनाने की आव होता है बाले जंगल में बनाए गया है क्योंकि बिवहन अध्यानों से पता चलता है कि चीड जैसे बेक्च बिवहन बीवारियों वाले पराणियों से बचने के लिए कुछ तेलिये तत निकालते हैं और उत्राखंड के बारे में अगर हम बात की जाए अगर आप लोगों स से तो आज लोगों को मालू होगा कि 9 नमबर सन 2000 में उत्राखंड को उत्तरपधी स्यलक करके एक नया राज बनाए गया था और इसकी राधानी दे, राधून देखने को मिलेगी, और आपको मालूब का कि यहां 71 सीटें, बिधान सभा में है, राज सभा में 3 सीटें, लोग सभा में आपको 5 सीटें देखने को मिलेगी, अंगली कुश्चन की तरह पढ़ते हैं, किस बैंक ने महला उद्मियों के लिए स्टार्टप उननती नामक प्रोग्राम लॉंच किया हुआ है, इसमें आप लोग बताइए, चार ओप्सन दियेगे, SVI, HDFC, PNV और XS, तो इसमें क्या लगाओगे, क्या लगाओगे, बोलिए कुछ, गया मालूँ हो तो आप लोग नीचे लिख दिया करिएगा, समझ रहे तो इसमें आप लोग लगाओगे, HDFC, B-Option आपका बिल्कुल राइट है, B-Option कैसा है, बिल्कुल सही है, इसे आप लोग, क्या है, इसकी स्थाफना की अगर बात करें हैं लोग, तो इसकी स्थाफना अगस्त 1994 में की गई थी, इसका हैड़क्वाटर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा, मिलेगा, और निजी चित कि HDFC, B-Option की साहता के लिए सलाय काहिकरम, स्टार्ट अउननती, और लांच किया है, और आपको बता दें, इस काहिकरम की तहित, HDFC, B-Option की वरश्ट महिला, अधिकारी, पूरे एक साल तक महिला, उद्मियों की कारोबारी, ल आप लोग उनको उतना इज्जि समान नहीं दिया जाता है, और जैसे ही आप लोग, गवर्मेंट बेक में जाएए, सर आपको बड़ा सर कहकर बोलाए जाएगा, इज्जि समान दिया जाएगा, आगे चलते हैं, कौन बेकती उत्राखंड की नई मुकमंत्री बने हैं, उत् आपको बता दूए एक बात और आपको बता दूए है, उत्तराखंड में बड़ा उठा बटक हुआ है, पता है आप लोगों को, इसलिए हुआ है, कि पहले कोई और मुकमंत्री थे, फिर आपने देखा हो किसी और को मुकमंत्री बनाए गया, तो बीजेपी की सरकार है, तो आप लोग जिस समय पेपर देने जा रहे हैं, उस समय एक बार जरूर पिने देख दिया करिएगा, समझ रहे हैं? आपने देखा होगा, तीरस सिंग रावत बने कुछ समय के लिए मुकमंत्री, फिर इनके बयानवाजी की कारण आपने देखा है, कौन बने थे फिर आपके, पुसकर सिंग धामी, ठीक है? तो मार्च में आपके बने थे तीरस सिंग रावत, आगे हम लोग बात करेंगे पुसकर सिंग धामी कब बने? और अगर हम लोग मुकमंत्री के बारे में आपको बताओं, तो देखे मुकमंत्री उन विधायकों में से ही चुना जाता है, और आपको एक और बात पता देता हूँ, अगर किसी राज में विधान सभा विधान परचद है, तो उनी में से एक किसी मेंबर को एक तरह से चुन लिया जाता है, लेकिन बहुत मायने रखता है, आप अगर किसी सदन के सदस नहीं है, तब भी आप लोग 6 मेने के लिए मुकमं अगर अगर 6 मेने के अंदर आप लोग सदस नहीं बने जाते, तो आप लोगों कुपल से हट ना होगा, चलते आगे, किसे बॉलीवोड अविनेता को, किसे बॉलीवोड अविनेता को, वर्स 2021 के FIAF अवार्ड से सम्माने किया गया है, परेश रावल, अविताब बच्चन, अनिले कपूष, सत्तुवन सिन्हा, बताइए, कौन होगे, तो मुझे लगता है कि आप सभी को मालो होने चीए, अमिताब बच्चन, आप लोग जानते भी होंगे इने तो, तो मसूर बॉलीवो अमिताब बच्चन, और इन्हें 2021 के International Federation of Film Awards से समानित भी किया गया है, और आपको बता दूं कि अविताब बच्चन का नाम FIAF समंध फिल्म Heritage Foundation द्वारा नामित किया गया, जो फिल्म निर्माताओं और आर्काइफिस्ट सिविंद सिंग डुंकर पुर द्वारा इस्थाफि से गयर लाग कारी संगठन है, जो भारक की फिल्म है विरासत की संग्चन, रेश्टोरेशन, पिलेखन और पिदरसनी और अध्यन के लिए समर्पिते एक तरह से, ठीक है, International Federation of Film Act की बात करें तो इसकी इस्तावना 17 जून 1938 को भी थी, इसका ठीक है, यह आप लोग याद रख सकते हैं, चलिए, आंगे चलते हैं हम लोग, आंगे क्या कर रहे हैं, किसने बर्स 2020 में BBC Indian Sport Women of the Year का पुरुसकार जीता है, तो से सुन लिजे, किसने बर्स 2020 का BBC Indian Sports Women of the Year का पुरुसकार जीता है, पीवी सिंदो, हर्मन, हर्मन पींट, कौर, अदीती चोहान, कुनेरू, हमपी, तो इसमें याद रखे को होंगी, कौन होंगी, कौन होंगी, कौन होंगी, कौनेरू, हमपी, यानि कि D-Option आपका बिल्कु सही रहेगा इसमें, और इनने 2020 के लिए BBC International Sportsman of the Year पुरुसकार मिला है, ठीकर, इसके अलाबा, lifetime achievement पुरुसकार अनवभी एथलीट, अन्जू भोबी जोर्ज को मिला है, और अंगरी जी क्रिकेटार, क्रिकेट स्टार बेन इस्टोक्स ने, 19 वर्सी भारती सूटर, मनु भाकर को, इमेजिंग, पिलियर ऑब दा, इयर अवर्ड सेंडी के विज को, और मुझे लगता है कि अगर आप लोग कुश्टेंस को समझ गए, तो आप सोचेगे, एक तरह से 90 परसेंट इस्तिती में आप लोग पहुंच जाएंगे, कि आंसर देने की, ठीक है, तो बैस्विक आर्थिक सूचकांग में भारत को कौन सा इस्थान मिला है 2020 में, 101 बा 105 बा, 109 बा, तो यादर की 105 बा होगा इसमें, सी ओप्सन आपका बिलकुछ सही रहेगा, और Global Economic Freedom Index, जिसे आप लोग बैस्विक आर्थिक सूचतंता सूचकांग के नाम से भी जानते हैं, इसमें भारत 26 इस्थान पर खिसक गया है, भारत 150 इस्थान पर पहुंच चुका है, और ताजा सूची में होंग कॉंग और सिंगापूर पिथम बा, दूसरे स्थान पर हैं, पहले नंबर पर आप देखें क्यों है, होंग कॉंग कॉंग और दूसरे पर सिंगापूर, और इस रिपोर्ट के अनुसार अगर देखें, तो एक बरस में सरकार के आकार निया इक रख सकते हैं, याब रखोगे के नहीं रखोगे, आपको लोगों का रखना कर्तब है, क्या है कर्तब है, लेकिन आपको इसके बारे में भी कुछ बता देते हैं, वरना आपको होगे कि बताय नहीं गया है, एक सो माज बेस्तान पर बहुत चुका है, समझ रहे हैं, आप समझे रही हैं, समझते रही हैं कि ये, चलिए, आंगे बड़े हैं हम लोग, कि न बड़े हैं, और एक देखें, विश्वार्थिक, एक अमेरिकी ठेंक है, हेरिटेज फाउंडेशन, इसके द्वारे ये जारी की जाती है, रिपोर्ट, ठीक है, अगर हम लोग उद्दा है, रिटेज फाउंडेशन के बारे में बात करें, तो 16 फरवरी 1903 में को इसकी धामना की थी, और इसका हेड़कोर्टर आपको असेंग्टन DC USA में देखने को मिलेगा, चलिए अंगला खुक्षन देखते हैं, कौन बैक्ती भारत की नए मुख सांखे की बिद नियुक्त किये गए हैं, तो इमें इसमें केके एके स्त्रीवास्ता, जीपी सामन्त, डीजी मातुर, पीके भौसले, तो याद रखें इसमें जीपी भावत सामन्त होंगे, ठीक है, कौन दसजार अंतराष्टी रन बनाने वाली पिथम भारती महला क्रिकेटर बनी होई हैं, सब्सक्राइब विश्त किड़नी दिवस कम मनाया जाता है किड़नी दिवस आप लोग ने सुनाया यानि सुनाया वसी कि बात हो रहे हैं किड़नी खराब एक तो आप लोग बताइए किड़नी का काम क्या होता है सबसे पहले A करा है मार्च महिने की दूसरे सुमबार को B करा है मार्च महिने की दूसरे मंगलबार को मार्च महिने की दूसरे गुरुबार को मार्च महिने की दूसरे सनिबार को इनमेंसे एक तो सही होगा अब आपको बताना है कौन सही होगा तो याद रखे मार्च महिने की दूसरे गुरूबार को मनाया जाता है यानि किसी ओप्सन इसमें आपका विल्कुल सही रहेगा और इसे वाल्ड किड़नी डे भी कहते हैं आप लोग आपको बता दूँ कि और इस वर्स यह 11 मार्च को पढ़ाता और इस देवस को मनाने का उत्यस यही कि दुनियाबाद में लगातार वड़ रही किड़नी की बिमारियों के मामले में को रोकना और लोगों को जागरूप करना ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रख सकते हैं लिविंग बिल इस साल की अगर थीम आप से पूंच ले तो आप लोग बता सकते हैं विस किड़नी दिवस 2021 की थीम क्या थी लिविंग वेल बिद किड़नी डिजीज ठीक है चलिए अंगले कुशन की तरब परते हैं कौन 28 ग्रेमी फुरुसकार अपने नाम करने वाली पिथम महला बन गई हैं सकीरा, बेउन से, रिहाना और एक हैं आपकी मिंडोना बताईए तो इसमें याद रखिए बेउन से बेउन से ठीक है बी ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा लेकिन आप लोग कहेंगे कि थोड़ा और बताईए इनके बारे में संगीत, समझ रहे हैं, संगीत से जोड़ी हुए है और आपको बता दूँँ, 63 भी ग्रेमी अबॉर्ड में पॉप स्टार व्यूम से ने इस बार चार और ग्रेमी फुरुसकार जीत कर सबसे अधिक यानी की 28 ग्रेमी पुरुसकार अपने नाब करने वाले महला बन चुकी है, लेकिन दियान दे, बेटिस आर्केष्टा और एबं ऑपरेटिव एंग कंडेक्टर है सर जोड सॉल्टी, इनके नाप समसे या देखें 31 ग्रेमी जीतने का रिकॉर्ड, ठीक है, और लेकिन महला के बारे में आये तो बेउंसे हैं, ठीक है, इन दोनों को याद रख सकते हैं अंगला कुश्चिन है मारे समय, कौन T20 अंतराष्टी किर्किट में 3000 रन बनाने वाली पित्हम खिलाडी बन चुके हैं कौन T20 अंतराष्टी किर्किट में 3000 रन बनाने वाली पिलाडी बन चुके हैं, बेन इस्टोक्स, क्रेसगेल, विराट कोईली, करोन, पुलाइड, इसमें आपके विराट कोईली जाब होगे हैं, तीक है, आगे चलते हैं, आगे आपका पिती वर्स, विस्थ उभोगता क्या मतलब होता है कि हम आप, आप देखिए, किसी वस्थ उभोग कर रहे हैं, उसे ले रहे हैं तो उसी को भोगता एक तरसे आप कह देते हैं, ठीक है, तो इसमें 12 मार्च या 15 मार्च, 10 मार्च, 16 मार्च, तो आप सभी को माल भूगकर या 15 मार्च को यह मना जाता है, कब 15 15 मार्च को लेकिन इसके बारे में और भी कुछ जाने का रही हो से भी आप लोगों को बता दो हल साल आप देखेंगे 15 मारच को भोकता ओके अधिकारों जरूरतों के बारे में जागरूपता फैलाने के लिए मनाया जाता है और 200 भोकता दिबस 2021 की थीम रही है पिलास्टिक प के चलते हैं आगे चले हम लोग कुछ और पड़ते हैं आगे कुष्ट्ण से देखते हैं जुऑ क्या है Commissioner Pitti vase राश्टी टीकाकरंड दिवस कम रना जाता है 13 मार्च 15 सोलह मारच 18 मारच को इसी मनाने कि राश्टी वार्ण दिवस कम बना जाता है तो याद के इछ आरिक को तो रिंग לתर पूरे भारत में ठीक है और राष्टी स्तरवा बता रहा है ना और इसे मनाने की राष्टी ठीका रेंट दिवस पहली बार 16 मार्च 1995 को मनाए गया था और इस दिन भारत ने भारत में साल 1995 में मुही के जरीये पोलियो वैक्सीन की पहली खुराग दी गई थी और 2014 में भारत को पोलियो मुक्त देश भी खुषित कर दिया गया था अंगला कुशन है मारे साम पिसित ब्यक्तित लच्मन पई का नेधन हो गया यानि की मौत हो चुकी है और कि वह क्या थे किस छेते से रूड़िये हुए थे चितकार गायक लेखक अभी नहीं था बताइए तो याद रख बनी है कमला चौधरी, सोगंधा सिंह, रानी परताव, भवानी देवी तो याद रखे हिसमें भवानी देवी होंगे क्यांड भवानी देवी होंगे अंगला कुछन हमारे सामने, कौन बेक्ती अंतराष्टी सौर गठवंधन के नए महानिदेशक बने हैं, अंतराष्टी ये सौर गठवंधन के बारे में आप लोग पड़े हो या नहीं पड़े हो, नहीं पड़े हो इस तरह की संगठनों को हम लोग ने कबर किया हुआ है, त तो इसके सुरेश जैसवाल है या अजर मातर है या फिर नरिस्टर पार्टी है, अमित गौतम है, बताइए, तो इसमें आप देखेंगे, अजय मातर होंगी, बी ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा, अजय मातर, आँगे चलते हम लोग, किस बटपॉल, टीम ने ISL 2021 का कि आप जीता हुआ है, किस टीम ने, इसमें मॉंबई सिटी FC, FC गोआ, बेंगलोर FC, केलला बिलाश्टर FC, तो बताइए, इसमें क्या करोगे आप लोग, तो आपको बता दूँं, इन्डियन सुफर लीग, कि साथभी सीजन के फाइनल में में मौचूदा, आपको बता दूं क इसमें मॉंबई सिटी FC ने जीता हुआ है, ठीक है, ए ओप्शन आपका बिलकुँ सही रहेगा, पिसिद ब्यक्ति तो लोग और टेंस का नेर्धन हो गया, यानि की मौत कुछ की, उन्होंने अभिसकार किया था, किसका अभिसकार किया था, तो ए आपको मालू होना चाहिए किसका आप इसकार किया था, बताइए कुछ, ओडियो के सिट का, ओडियो के सिट आप लोगों ने देखी होगी, एक ओडियो, रेडियो की तरह आथा था, उसमें डाली जाते थे, ठीक है, अगला कुशन है हमारे सामने, कौन वेक्ति, I, C, R, I, E, R की नए ने ने दे सक, ब आपके, I, C, R, I, E, R की नए ने देशाखें, दीपक, मिस्रा, इंडियो काउंसिल और रिसर्च और इंटरनेशनल एकोनोमिक रिलेसंस कहते हैं से, ठीक है, आँगे चलते हैं लोग, कुशन हमारे सामने, कौन वेक्ति राष्टी सुरक्षा गाड की नहे महाने देशक बने हैं, NSG, आप लोग सुने हैं, राष्टी सुरक्षा गाड, तो A option इसमें कहरा है, S की माजी, B कहरा है, M, A, गनपती, C कहरा है, Ramis Agarwal, D कहरा, Sita Ram, चौपड़ा, तो इसमें याद रखी, M, A, गडपती होंगे, ठीक है, और इसके राष्टी सुरक्षा सेकोर्टी, सेप्टामर 1966 को भी थी, और इसका हेटकोर्टर आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा, अंगली कुष्टिन हमारा, कौन बैक थी, केंद्रिये रिजर बोर्ड, पुलिस बल, यानि की, C, R, P, F के नए महानिदिसक न्यूप किये गए हैं, असुक चावला, गजिंद जरब पुलिस फोर्स की बात करें, तो इसका हेटकोर्टर कहा है, न्यू दिल्ली में, इसकी स्थाफना कभी थी, 27 जुलाई 1949 में ये अस्दित में आये था, तो आंगे समझ रहें, आंगे चलती हैं अब हम लोग, चलेंगे, कि ना चलें, बताओ, चलना तो पड़ेगा ही, किस देश के पूर वराष्टपती, जॉन मेगोप फुली का 61 वर्स की उमर में नेधन हो चुका है, यानि कि मौत हो चुकी हैं कि, ये कहां के थे तंजानिया, नाइजेरिया, केन्या, इतोपिया, तो आपको बतादू, ये तंजानिया के थे, कहां के थे, तंजानिया के थे ये उप्सन आपका, बिल्कु सही है, और ये तंजानिया आप लोग देख रहे हैं, इसके केपिटल डो, डोडो मा देखने को मिलेगी, समझ रहे हैं, बड़ी अजीब है, इस्ट अफीका का ये देश तंजानिया है, समझ रहे हैं, अफीका महादीम में, चलिए आंगे वर तीसरे बुद्धवार को, मार्च महिने के तीसरे स्वमवार को, मार्च महिने के तीसरे रभीवार को, बताएए कुछ, तो मार्च महिने के तीसरे सुकवार को, मार्च महिने के तीसरे सुकवार को, ये उप्सन इसमें आपका बेलकु सही रहेगा, ठीक है, मार्च महिने के तीसरे सुखवार को नेमित नीन स्वस्त भविस्त इसकी क्या थी थीम थी चलिए खेर आगे बढ़ते हैं सामियाल सुलुहू हसन किस तेज की पिथम महला राष्टपती वनी कैन्या ब्राजील नीदरलेंड तंजानिया तो आपको बता दूँ ये तंजानिया की बनी हुई है टीक है? डी ओप्सन आपका बिल्कु सही है आगे चलते हैं अंगला कुश्टे ने मारे सामने इत्ती वर्स यानि की हर साल विस गौरेया दिवस कम मनाय जाता है गौरेया को आप लोग ने देखा होगा न गाओं में घोंसला बनाती थी 21 मार्च 20 मार्च 25 मार्च या फिर 18 मार्च बताइए कुछ तो याद रखे 20 मार्च होगा इसमें क्या होगा? 20 मार्च होगा और इस बार की थीम रही है आई लाव इस पे रोज याद रखेगा विस गोरेया दिवस की थीम क्या रही है? आई लाव इस पे रोज ठीक है? याद लोग याद रख सकते हैं रखेंगे कि नहीं? और साल 2010 में पहली बार 20 मार्च को विस गोरेया दिवस मनाय गया था, ठीक है? इनका संरक्षन करने के लिए यहने बचाने के लिए एक तरह सी मनाया जाता है चलिए अंगला कॉक्षन की तरह पड़ते हैं जारी वर्ल हैफपीनेस रिपोर्ट 2021 में भारत को कौन सा इस्थान मिला हुआ है? हैप्पीनेस यानि कि खुशी समझ रहे हैं? हैप्पीनेस 134 बा या फिर आप देखी 149 बा 143 बा या फिर 146 बा बताइए कुछ 149 बा मिला हुआ है ठीक है? बैसविक खुसाली रिपोर्ट की बात हो रही है बैसविक खुसाली रिपोर्ट 2021 की बात हो रही है सयुक्त राष्ट की तत्वाधान में एक तरह से सतत्विकास समाधा नेटवर्ग द्वारा बैसविक खुसाली रिपोर्ट जारी की जाती है ठीक है? याद रखिए और सुरुवाद की थी इसकी 2013 में लेकिन जुलाई 2012 में इसके लिए एक पिस्ताव पारिप किया गया था तो आप लोग याद रखे करिएगा और महारत 149 बेस्तान पर 149 देशों को सामिल किया गया था 149 में 149 बेस्तान पर है यानि कि आप समझ सकते हमारी इस्तितिक तनी बुरी है और फिनलेंड को लगातार 14 वर्स विस्त का सबसे खुसाल देश गोसित किया गया है सबसे टॉप पर है और इसमें रख अफगानिस्तान सबसे बुरे इस्तिति पर है सबसे नाख उस्तिति से अफगानिस्तान और आप सब ही जानते हैं अफगानिस्तान की क्या है पाकिस्तान की बात करें तो 105 बे स्थान पर है यानि कि हमसे अच्छी इस्तिती पाकिस्तान की है बंगलादेश की भी हमसे अच्छी इस्तिती 101 बे स्थान पर है 384 बे स्थान पर हमसे अच्छी इस्तिती है इसकी ठीक है तो चली आगे बढ़ते हैं क्या कर सकते हैं हम लोग खुस रही है वस इतना यह कह सकते हैं पिती बर्स विस्तो जल दिवस कम मनाया जाता है पिती बर्स विस्तो जल दिवस कम मनाया जाता है बताई 20 मार्च, 22 मार्च, 24 मार्च या 25 मार्च तो आपको बता दूं क्या बता दूं और बाइसमार्च को मनाया जाता है पानी हमारी लिए कितना जरूरी होता है अप लोग सभी जानते हैं इसे तो यह नहीं जानते हो कुछ पानी का महत इसकी एक पर ऐसे थीम रखी गई थी पानी का महत बलूइंग बाटर याद रखिए इस थीम को चलिए अब हम लोग बैलियूंग बाटर यानी की पानी का महत कितनी महत है हमारी लिए पानी का मुझे लगता है आप सभी जानते होंगे से जारी मिलिटरी डारेक्ट्स की रिपोर्ट की मताविक किस देश की सेना को सबसे तागत़ बर सेना माना गया है बदाएए इसमें भारत या फ Douglas या अमेरिका चीन तो आप लोगों को हैरानी होगी चाइना की सेना को माना गया है हमारा पड़ोसी है ना रख्षा मामलों की वेपसाइग मिलिटरिक डारेक्ट से द्वारा जारी रिकोर्ट के मताविक चीन की सेना दुनिया की सबसे तावधवर सेना माना जाने लगा है और आपको बताँँn सूची में भारती सेन्हा को चोथा अविश्तान में हमेरिका चोथर पॉइंट के साथ दूसरे नमबर पे इसके बाद 59 पॉइंटक के साथ रूस तीसरे नमबर में हो और 48 पॉइंट के साथ तरांस पांच वे इसस्तान से घूंञ घूं को में एक चिंता गवस है, केंद सरकार ने किस नाम से गाउं में LED बलब उपलब्द कराने की योजना की घोसना की है, ग्राम पिकास योजना, ग्राम उजाला योजना, ग्राम उजाला योजना, ग्राम उजाला योजना, बताईए इसमें से, क्या लगा होगे, ग्राम उजाला योजना, यानि कि आपका बिलकुल सही होगा, बी क्या होगा, बिलकुल सही होगा आपका, और एक तरह से आप देख तो विजली की बहुत बचत की जा सकती है और आप देखें विजली इतनी आसानी से नहीं बनती है समझ रहे हैं आप लोग बड़ी किल्लत पड़ती है तो यह आप लोग याद रखेगा अंगले कुश्चन की तरह बढ़ते हैं और सरशटवे राष्टी फिलिम पुरुसकारों में किसे सरफसिष्ट अभिनेतरी का पुरुसकार मिला हुआ है दीपिका पादुकॉन अनुसका सर्मा करीना कपूर कंगना रनोत तो इसमें याद रखें कंगना रनोत होंगी और ऐसा माना जाता है कि इनकी भक्ती के कारण ने पुरुसकार दिये जा रहे है किसे बर्स 2020 का गांधी सांती पुरुसकार मिला हुआ है किसे बर्स 2020 का गांधी सांती पुरुसकार मिला हुआ है अब्दोर करम खान डेवीड डेवीड सन बिली सेखर सेख मुझी बुर रह्मान चीको अलवेरो कुछ बताओगे इसके बारे में तो मुझे लगता है कि सेख मुझी बुर रह्मान ठीक है इन्हें आपका 2020 का एक तरह से गांधी जो आपका गांधी सांथी पुरुसकार दिया जाता है ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखेंगे और रखना चाहिए मुझे लगता है और अगर गांधी पुरुसकार के बारे में बात करें तो आपको बता दूँ कि इस बारसिक पुरुसकारियानी के हसाल दिया जाता है भारा सरकार द्वारा 1995 में महत्मा गांधी की 125 भी जैंती के उपलक्ष में अहिंसा के माध्यम से सामाजी कार्थिक और राजनेतिक परिवत्तर लाने वाले लोगों की पहचान करने हीतु स्थावित किया गया उन्हें इससे पुरुसकार दिया जाता है अब आप लोग कहेंगे कितना इसमें क्या रहता है मामला कितना पैसा रहता है क्या क्या रहता है तो एक करोड तो रुपे नगत रहते हैं और एक पटिका रहती एक पिसस्ती फत रहता है एक उत्किष्ट पारंपरिक हस्त कला हस्त करगा उत्पाद भी इसमें सामिल रहता है ठोई गए और सेख मुझीबूर रह्मान की बात करें तो आप सभी जानते हैं बंग बंधू के नाम से भी आप लोग जानते थे और बंगलादेश के जत्पिर पिता यानि की राष्ट पिता की रूम में भी लोग ने जानते हैं और सेख मुझीबूर रह्मान के जनम आभिजाद आभिभाजित यानि की भारत के गोपाल गंज जिले में हुआ था इनका 17 मार्च 1920 को आप सभी जानते हैं कि बंगलादेश पाकिस्तान वे हमारा ही हिस्सा हुआ गरता था आँगे चलके 1947 में आप जानते हैं कि पाकिस्तान का बटवारा हो जाता है और बंगलादेश पाकिस्तान का हिस्सा रहता है और पागिस्तान के दो टुकडे कर दिये थे और इनकी death की बात करें तो धाका बंगलेंदिस में इनकी 15 अगस्त 1995 को इनकी death हुई थी ठीक है तो ये भी आप लोग याद रुखिएगा आँगे चलते हैं लोग पिती वर्स बैस्विक कवीता दिवस कब मनाया जाता है पिती वर्स यानि की हल साल 20 मार्च, 21 मार्च, 22 मार्च या 24 मार्च बताईए कुछ इसके बारे में भी तो याद रुखिए 21 मार्च इसमें होगा क्या होगा? 21 मार्च होगा 21 मार्च को कि उसना 1929 में की थी, कब 1929 में की थी, तो इसे भी आप लोग याद रखेगा, चलते हैं, आगे चलते हैं, हम लोग बढ़ते हैं, अंगला खुशन है हमारे समने, कौन एथेनॉल नीती को मंजूरी देने वाला भारत का पहला राज बन गया, एस्टेट, भारत का एस्टेट बन चुका है, केरल, तमिलाडू, या असम, या विहार, तो आपको बता दू, इसमें विहार होगा, क्या होगा, विहार होगा, विहार, एथेनॉल, नीती को मंजूरी देने वाला पहला राज एक तरह से बन चुका है, और इसके बारे में बात करें, तो एक तरह से विहार क केमिनेट की बैठक में पुल एक अर्थी से जंड़ों पर मोहल लगी थी जिन में आपका नीतिशकुमार ने मोहल लगाई थी और नीतिशकुमार वहां के मुखमंत्री है न तो याद रखिएगा अब बिहार के बारे में भी बता देता हूँ बरना आप लोग कहेंगे कि बिहार के लोगों के साथ भेदभाव कर रहा हूँ बिहार वैसे बिहार के नीतिशकुमार राजनेती के मास्टर माइंड कह लिए आप लोग और विहार विहार बहुत पुराना राज्च है आजमाज का नहीं है आप सोची आजादी से पहले भी विहार हुआ करता था लेकिन आपको बताओं कि राज्ज का दर्जा इसे मिलता है 26 जन्वरी 1950 को पटना इसकी राधानी है और यहां विधान सभा भी है और विधान परिशद भी है विधान सभा में आप देखेंगे 243 सीटें देखने को में लेगी और विधान परिशद में 75 सीटें देखने को में लेगी राज सभा में 16 सीटें और लोग सभा में आपको 40 सीटें देखने को में लेगी अंगे चलते हैं हम लोग कौन वैक्ती आरेट अरेट अरेट यानि कि आपका वे ओप्षन बिल्कु सही रहेगा चलते हैं अंहले कुश्चन कि इस विशुच्छ眉 रोग दिवस कम मनाया जाता है 26 रोग दिवस की बात हो लिए है और मुझे लगता है कि इसमें अगर हम लोग बात करें 24 स्मार्च या 24 स्मार्च या 22 स्मार्च तो आप सभी लोग जानते होंगे 24 स्मार्च को मना जाता है यह उप्शन इसका बिल्कुछ सही रहेगा क्या रहेगा विसको सही रहेगा किलॉक इस टिकिंग इसके बार की यह थीम रही है ठीक है तो यह आप लोग जे रोग याद रखिएगा इस तरह को कुशन फूचे जा सकते हैं आपकी बरीक्चाम में और बताना एक तरह से मेरा काम है बस 1882 में रोबर्ट कोच ने टीवी के जिवानों की खुच की थी और टीवी के अलाज भारत में मौझूद है फिर भी घातक स्वास्तिती के चलते हर साल विकासियल देसों में आप देखें कि लगबग 1.5 मिलियन लोगों की टीवी से मौद भी होती है तो आप समझ सकते हैं टीवी कितना खतनाक है किस राज जिनने भारत का पहला जानवरों का इंबुलेंस नेटवर्क सुरूं किया हुआ है किस राज जिनने भारत का पहला जानवरों का इंबुलेंस नेटवर्क सुरूं किया है तो आप सभी को माल होना चाहिए ए आंधपेदेस होगा ठीक है अब आप लोग कहेंगे कि आन्दपेदेस के बारे में बाता ही है तो मुझे लगता है कि देखे जानबरों की मतलब आप समझ रहे होगी कि जानबरों मतलब जानबरों के लिए एक तरह से पहले आपको बता दू तेलंगा ना आपका अंध्विदिस का हिस्सा गुगा करता था आप सभी को माले होगी कि भासाई आजार पर गटेत होने वाला पहला राज आंध्विदिस थी था एक नवंबर उनेंसतों चपन को इसकी स्थाफना की गई थी इसकी राध्दानी की बात करें तो अमरावती है और यहां आपको बिधान सभा भी देखने को मिलेगी लेकिन विदान सभा में 175 सीटें देखने को मिलेगी और बिधान परिशाद में यांठावन सीटें देखने क तो राशसभा में 11 सीटें देखने को मिलेगी लोकसभा में 25 सीटें देखने को मिलेगी एक कहान ही है और कि उसके बाद आप देखिए किसे वर्स 2020 के लिए ब्यादसब्मान मिला है ब्यादसब्मान आप लोग जानते ना उसी की बात हो रहे हैं रविंद चत्रवेदी सरत पागरे आलोक नागर विनीत होसले बताईए तो व्यास सम्मान किसे मिला है सरत पागारे को भारती साहित के लिए दिया जाने वाला एक तरह से ज्यानपीट फुरुसकार है कि बाद दूसरा सबसे बड़ा व्यास सम्मान है और इसे आप लोग 291 में दिया गया था अब बात है किसी बर्स 2020 का महराष्ट भूसर्ण फुरुसकार मिला है महराष्ट भूसर्ण की बात हो रही है किसी बर्स 2020 का महराष्ट भूसर्ण फुरुसकार मिला है तो यह में तलता मंगिसकर सिया गोसाल आसा भूसली सुनीदी चोहान तो आपको ब अगला कुश्चन है हमारे सामने कौन बैक्ती यू आई डी ए आई के नए CEO बने संजीब मित्तल्म सौरफगरग विश्नु फिर्जापत हसन अहमात बताईए कौन बने सौरफगरग कौन सौरफगरग विश्नु आपका बिलकुश सही है यू आई डी ए आई गवर्मेंट एजनसी आप सभी चानते 28 जनुवरी 2009 में इसकी स्थाफन की गी थी हेड़कोर्टर इसका न्यू दिल्ली में देखने को मलेगा आधार सुने उसी से जुड़ा ह पने साफनने में किसे भारती बिमान पतं प्राधिकर्ण का चेयरमेन बनाये डाये गया है चंद सेकर सेное विमल जैन, संजीब कुमार दिवाकर गुपता, तो बताइए इसमें कौन लगाओगे, संजीब कुमार लगाओगे आप लोग, क्या लगाओगे, संजीब कुमार, C option आपका बिल्कु सही रहेगा, अगर आप लोग एयरपोर्ट अथवर्टी ओप इंडिया की बात करें, तो भाती खाद निगम की बात हो रही है, तो इसके याद रखी 38 चन्दों पे, यह option आपका बिल्कु सही रहेगा, लेकर फूर्ट कॉर्परेशन आप इंडिया की बात करें, तो इसकी इस था अपना 14 जन्मरी 1965 कोई थी, और निव दिल्ली में इसका हेड़क्वाटर, यानि की मुख्याले आप लोगों को देखने को मिलेगा, 65 फिल्म फियर अवाड में किसी बेस्ट एक्टर का अवाड मिला हुआ है, इसमें है आमिर खान, इर्फान खान, रणवी सी, रणवी सी और अनिल कपूर, इन चाल में से आप लोगों को एक चुनना है, एक तो सही हो गई, वो दौब लोग भी जानते हैं, मुझे लगता है, तो इसमें हो गए आपकी, क्या है, बताए यू कुछ, तो इसमें हो गए आपकी इर्फान खान, कौन होगी, इर्फान खान, यानि की बी आप्शन आपका बिल्कु सही रहेगा, ठीक है, आगे है आपका कुश्चिन्स, क तो इसमें डॉक्टर आयूस भारगाओ, डॉक्टर नंद कुमार लसी, डॉक्टर बैभावदास, डॉक्टर सरन कुमार लिमबाले, तो याद रखी, डॉक्टर सरन कुमार लिमबाले हैं, ठीक है, इनने दिया गया है, सरसुती सम्मान में लाए रहे रहे, सरसुती सम्मान ठीक है और इसकी स्थाफना 1991 में पहली बार हुई थी हरी राय बच्चन को दिया गया था आदम कता के लिए हिंदी में ठीक है तो चलिए आगे आगे बढ़ते हैं हम लोग Asia Money West Bank Awards 2021 में किसी भारत का सर्वसिष SME Banks चुना गया है SBI HDFC PNV Access तो आपको बता दूँ HDFC को चुना गया है HDFC के बारे में बता चुका हूँ अगर आप कहें तो फिर से बता देता हूँ इसके इस्तापना आपको बता दो कि अगस्त 1994 में हुई थी और मुंबई में इसका हेड़कवाटर आपको मुख्याल है देखने को मिल जाएगा किसे इंक्यावन बाद दादा साहब फाल के पुरुसकार मिला है दादा साहब फाल के पुरुसकार की बात हो रही है इंक्यावन बाद अभी हाली में आपने देखा होगा मिला है गोविंदा, रजनीकांत, अनिलकपूर, मिथुन चकवरती तो याद रखे रखे रजनीकां और रजनी कंत, आप देखेंगे एक साउथ के सुपरश्टार माने जाते हैं, कहते हैं कि एक बार विसे राजनी कंत किसी मुवी में मार दीया गय थी, और एक बार दिखा दिया गया है, आप सचीए कि किसी बिलंद द्वारा, तो कहते हैं कि वहाँ थेटर में आग लगा दी गई थी लोगों के द्वारा और आपको बता दू कि इस पर उसका के पारम दादा साफ आलकेक जन्द देबस पर 1969 में शुरू किया गया था ठीक है तो याद रखिए देविका रानी को आप लोगों कुमालो होगा चली आंगे हम लोग चलते हैं चलें जारी बैस्विक लेंगिक भेदभाव भेद अनपात रेपोर्ट 2021 में भारत को कौन सा इस्थान मिला हुआ है 124 वा, 145 वा या 152 वा बैस्विक लेंगिक अनपात रेपोर्ट की बात हो रही है समझ रहे हैं तो याद रखिए 140 वा मिला हुआ है बी ओप्सन आपका बिल्कू सही रहेगा 156 देश को इसमें सामिल करके एक तरह से सूची तेयार की गई थी और इसमें 140 वे इस्थान पर रहे हैं 2020 में अगर हम लोग बात करें तो हमारा इस्थान 112 वा था 153 देश उस समय सामिल किये गया थी तो आप देखें हमारी इस्थिति बुरी ही रहती है तो आप समझ सकते हैं विस आर्थिक मंच बैस्विक लेंगिक अंतरा रिपोट जारी कलता है अब आप कहेंगे कि इसके विस आर्थिक मंच यानि कि वर्ल्ड एकोनोमी फॉम के बारे हम लोग उने विस्तार से बाग की हुई है आप लोग इंपोर्टेंट और्गनाइजिसन के नाम से प्लेइलिस्ट सुची बनी हुई है उसी आप लोग देखेंगे तो आप लोगों को मालूँ चलेगा वैसे आपको बता दूँ तो वर्ल्ड एकोनोमिक फॉरूम कि इस्थ जबू ईv द्वारा विकासित कुष रिपोर्ट भी हैं जैसे विस आर्तिक मंच के द्वारा ऊजाै संकवन शुचकंग यहीं जारी करता है तो इन्हें भी आप लोग याद रखेगा तो ये थे आपके जो भी questions इसमें सामी किया गया थी जो March महिने में आपकी घटनाए गटी जो भी current phase था उसका उससे जो आपका निचोड कही है आप लोग उन questions को सामिल किया गया था और जब भी आप लोग पेपर देने जाते हैं तो मुझे लगता है इन questions को देखकर आप लोगों कुछ जाना चाहिए ठीक है और इन्हें आप लोग देखते रहिए और हम लोग अपरेल महिने का भी cover करेंगे सभी महिनों का बार है महिने का कवर करके आप लोगों को छोड़ देंगे ठीक है आपके पास कोई कमी नहीं रहने देंगे चलिए आप लोग एंज़वाय करिए हम लोग मिलते हैं आंगे नमस्काल सत्यों जैसा कि आप सभी लोगों को वालो होगा कि हम लोग मंतली करेंट अपेस कवर कर रहे थे और अभी तक हम लोगोंने तीन महिने का करेंट अपेस कवर कर लिया है और इसके लिए एक स्पेसल फिलेलिष्ट सूची ही बना दिया है उसका नाम रखा है हम लोगोंने मंतली करेंट अपेस 2021 के नाम से और इसमें आप लोगोंको 12 महिने की करेंट अपेस की किलासे मिल जाएगी और इन सब की PDF डाउनलोड करने के लिए आप लोग टेलीग्राम जाइन कर लिए जी वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं या फिर इन आप लोग वेबसाइट पर जाकर भी देख सकते हैं वहां भी आप लोग देख सकते हैं और आज की इस कलास में आप लोग अपरेल महिने के करेंट पेस को कवर करेंगे अपरेल महिने में जो भी घटना एं घटी हुई है उन से सम्मंदित आपकी परीक्षाओं में किस किस तरह की कुश्चन्स बन सकते हैं उन सभी कुश्चन्स को यहां सामिल कर लिया गया है और आप सभी लोग बहतर जानते हैं कि आपकी लेवल के एकजाम होते हैं या इस्टेट लेवल के एकजाम होते हैं उन एकजाम में करेंट पेस से अच्छी खासी संख्या में कुश्चन्स पूछे जाते हैं तो मुझे लगता है कि काफी अद तक आपके करेंट पेस कवर हो जाएगा चलिए और इसमें आप लोग देखि question पिती वर्ष विस आप्रेल दिवस कब मनाया जाता है हर साल विस आप्रेल को मनाया जाता है। जागरूकता बढ़ाई जाए और दुनिया भर में बहुत से संग्रटन ऐसे भी हैं जो ऑटिजन स्पेक्ट्रम डिस ओर्डर के निदान और उपचार के लिए योगदान भी देते हैं अब आप लोग कहेंगे कि इसे कम पहली बार मनाए गया था तो सयुक्तराष्ट महा सवा सवा ने इसे आपको बता दो कि एक नवंबर 2007 को विस ओटिजन जागरूकता दिवस मनाने का संकल पारित किया था और सवा ने 18 दिसंबर 2007 को अपनाए था और इसे साल 2012 से मनाया जा रहा है तो यह आप लोग याद रखेगा अगर हम लोग इस साल की थीम की बात करें क्योंक परतियों और आउसर एक तरह से इसकी थीम रखी गई थी अब आप कहेंगे कि सेवक्तराष्ट का भी उनलेक किया गया उनाइटिड नेशन्स का तो उसके बारे में कुछ पाइंट बता दीजे तो इसकी स्थापना यूएन की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को की गई थी और इ A option इसमें आपसे क्या पूछ रहा है एक option कह रहा है कि मुख मीध ऐस भाड़ भातिया और B कह रहा है आपसे दिलीव कुमार साय राजकुमार 1000 सूर देव घोगले क्या होगा इसमें से तो याद रखी मुख मीध ऐस-भातिया होगा इसमें और करमचारी राज-बीमा निगम की बात करें तो 25 फरवरी 1952 को इसकी इस्थापना की गई थी, ठीक है, एक तरह से करमचारियों के लिए एक तरह से बीमा चलाता है, बीमा करवाता है, आप भी लोग भी तो बीमा करवाते हैं अपना, अपनी गाड़ियों का उसी तरह से, अगला कुश्य ने किसे सारवजनिक उद्यम, चैन बोर्ड की नए अध्यक्ष के रूम में निउक किया गया है, A option कर रहा है, अंकीता पटेल, B कर रहा है सुमन चौदरी, C कर रहा है मलीका स्री निवासन, D कर रहा है वैस्नवी प्रजापत, तो याद रखिए इसमें मलीका स्री निवासन को सारवजनिक उद् चैन बोर्ड यानि की PESB का अध्यक्ष बनाए गया है, ठीक है, अगला कुप्षयन है हमारे सापने कौन वेक्ति छमता निर्माड आयोक के नए अध्यक्ष निउक्ष किया गया है, विकास फारिक, आदिल, जैनुल भाई, मनीश, दारुबाला, जैन्त, मंडेला, तो इसम B option होगा ठीक है क्या होगा वी option इसका बिल्कु सही रहेगा क्या लगा वह वे वी option आप लो बिल्कु सही रहेगा और याद रखेंज। Equality Council of India कि प्रवुक आदिल जिन्रोल भाई को सरकार के महत्वाकाशी विसन कारम- योगी के ताहत इस था भी छमता निर्माण आयूक का अध्यक्ष बनाए गया है और नौकर साही में व्यापक सुधाल लाने के लिए एविशन शुरू किया गया है तो इसे भी आप लोग याद रख सकते हैं अंगला कुशन हमारे सामने पिस्ध व्यक्तित ससीकला जावलकर का डैथ हो गई यानि की मौत होगी नेधन हो गया इनका वह किस छेते से जुड़ी हुई थी अभी नेत्री थी या गायक थी लेकक थी या फर गड़तक गी थी बताए ये कौन थी तो मुझे लगता है कि आप लोगों कुमालो होना ची अब नेत्री थी और आप लोगों अगर नियूच पेपर पॉलो करते रहते होंगे तो मुझे लगता है आराम से आप लोग इनके आज़र भी दे सकते थे इनकी डेथ हुई थी 4 अपरेल 2021 को और सौ से जाना फिलमों में सपोर्टिंग रोल ने भावी चुकी थी और 4 अगस्त 1922 में महराष्ट के सूलापूर में इनका जनम हुआ था और इनके कामों के लिए आप देखिए कि 2007 में पदमसीरी अबॉर्ड भी दिया गया था 2009 में 20 आंतराम अबॉर्ड से भी नहीं नव आ जा गया था अंगला क्युक्षर नहीं हमारे से पितीं वर्ष राश्टी समुद्र दिवस कम मनाजाता है एक बात और आपको बता दूं विस यह समुद्र दिवस भी मनाया जाता है और आप देखिंगे कि पांट पांच पाप्रेल को अप juice अपरेल को आपका क्या मनाया जाता है राष्टी समुद्र दिवस और अगर हम लोग बिस समुद्र दिवस की बात करें तो यह आपका सेप्टमबर महिने की अंतिम गुरुबार को मनाया जाता है ठीक है सेप्टमबर महिने की अंतिम गुरुबार को मनाया जाता है और अगर हम ओपड़्य चाहिं का थेасa कि समूद्री दिवस्गी तो आपको मालोग कोनचाहिं कि इसका समूद्री महिलाओं समुद्री समझाय समुदाय में महिलाओं का सवसक्त बनाना इसकी थेम degid'the इस से समुद्री दिवस की बात कर रहा हूँ ठीक है जरूर याद रखेगा फिर आप लोग कन्फीज हो जाए तो राखती समुद्री दिवस के बारे में भी कुछ पॉइंट बद्दा देता हूँ पांच अपरेल को तो आपको मालू है कि मनाया जाता है इसे और इस समझ रहे पांच अपरेल उन्नीस उन्नीस को मुंबई से लंदन की यात्रा करने वाले पिथम भारतिये फ्लेग मर्चेंट पोथ MS सिंधियाज टीम नेविगेशन कंपड़ी के स्वामित वाली SS लोयल्टी की पहली यात्रा की इसमिती में एक तरसी से मुणनाय जाता है ठीक है यह आप लोग याद रख सकते हैं कोविद-19 से आंगे 79 परीवहन इस्तवार की थीम रही इसकी राष्टी यह की चलिए आंगे वढ़ते हम लोग कई देवस होते हैं जो भारत के लेवल पर मनाय जाते हैं कई उनी में से देवस होते हैं कि आप देखते हैं विश्विस्तर पर मनाय जाते हैं अंगला कुश्चन है कौन अपने सभीन अंगरेकों को मुप्त स्वास्त बीमा सुविधा देने वाला भारत का पहला राज्य बना है आप लोग कुश्चन को कम से गम दो बार जरूर पढ़ लिया करेगा और मेरा देखिए ऐसा मानना है कि अगर आप लोग को कुश्चन समझ में आ जाता है तो उसका आंसर देने के बहुत करीब आप लोग पहुच चुके होते हैं इसमें देखिए क्या क्या रहा है कौन अपने सभी नागरिकों को मुप्त स्वास्त बीमा सुगधा देने वाला भारत का पहला राच बना है इसमें राजिस्थान है उडिसा है उत्राखंड है मडी पो रहे हैं इनमें से एक उप्सन सही होगा और उस उप्सन को आप लोगों को चुनना है तो आप सभी को माल होना चीए एक उप्सन बिलको सही रहेगा इसमें आप लोग क्या लगाओगे राजिस्थान लगाओगे देखे राजिस्थान सरकार ने चिरंजीबी स्वास्त भीमा योजना सुरू की है और इसके साथ ही राजिस्थान भारत का ऐसा पहला राज बन चुका है जहां पितेग परिवार के को पित्ती वर्स यानि कि हर सा पांच लाक रुपे का स्वास्त भीमा मिलेगा और इसमें याद रखे जिनकी आर्थिक रूप से जो गरीब है उन्हें बिना किसी प्रीमियम के यानि कि बिना कोई सुल्क जमा किये इस योजना का लाव मिलेगा और जबकि अन लोगों को परिवार की योजना का लाव लेन के लिए सभी परिवारों को 850 रुपे हर साल देने होगे ठीक है और इयोजना से जुड़ने के लिए आपको रेजिस्ट्रेशन करवाना होगा और इयोजना का लाव लेने के लिए राज के सभी परिवार योग होगे कोई भी इसका फायदा ले सकता है तेखिए यहां अच्छी सीटे आपको देखने को मिलेगी चली अंगले कुशन की तरह पढ़ते हैं कौन वैक्ति भारत के 48 भी मुख नयाधीस निउक्त किये गया है और इसमें पहला यह ऑप्शन क्या करा है MS राओ, B कर रहा है के के गोकले, C कर रहा है GS पालिवाल और D कर रहा है NB रमना तो याद रखिए इसमें आपका D आप्शन बिल्कु सही रहेगा NB रमना भारत के 48 भे मुख नयाधीस निउक्त किये गया है याद रखिए कई बार पूचा जा सकता है कि NB रमना कौन से नमबर के थे मुख नयाधीस तो 48 भे याद रखिएगा ठीक है और राश्टपती राबनात कोबिन ने उनकी निउक्ती को मंजूरी दी हुई है और आपको बता दू कि एक तरह से जो बर्तवान CGI थे MSA बोगडे ये 23 अपरेल 2021 को रिटायर हो रहे थे और जश्टिस रमना का कारकाल 26 अगस्त 2022 तक रहेगा ठीक है और वह आंद पेदेश हाई कोट के पहले ऐसे जज होंगे जो CGI बनेगे और तेलगु भासियों की बात करें तो वह दूसरे होंगे क्योंकि में सुबवाराओ के चीपज़िस रह चुके हैं सुबवाराओ के बाद इनका नम्बर आता है दूसरे है ठीक है यह भी आप लोग याद रखीएगा अब आप लोगों से अगर Supreme Court की बात करें क्योंकि Supreme Court के बारे में भी Direct Questions पूछे जाते हैं पूछते हैं गिनी Supreme Court तो Supreme Court कहा देखने को मिलेगा आपको दिल्ली में देखने को मिलेगा इसको इस्थाफना की बात होती तो आपको बता दें कि 26 जनवरी 1950 को इसकी इस्थाफना की गई थी 26 जनवरी 1950 को और अभी यहाँ इसमें अगर हम लोग Chief Justice की बात करें मुख और अन्निकी तो 34 देखने को मिलेगे 33 सन और एक आपका मुख नियादिस गिरा जाता है तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं और अगर आप लोगों कुछ जानना है इसके बारे में तो और कुछ बता देता हो समीधान का भाग 5 पड़े होंगे आप लोग अध्याय 4 को पड़े होंगे आप लोग इसमें सुप्रेम कोट यानि की उच्चितम न्याले की विवस्था की गई है और आणूचेद 124 से लिकर 147 तक इसमें सभी सुप्रेम कोट की सकतियों की हो सरचना की हो यह सभी विवस् चलिए आंगे हम लोग चलते हैं किसे वर्स 2020 का घंस्यामदास बिडला दिग्यानिक सोत पुरुसकार मिलाएं बताइए ए ओप्सन क्या कह रहा है आपसे ए ओप्सन कह रहा है आपसे आसी चिलर राजिस सर्मा सुमंचक वर्ति और जीवन परसाद कौन होंगे इसमें से बता सुमंचक वर्ति यानि कि सी ओप्सन आपका बिलकुल सही रहेगा और विल्ला फाउंडेशन द्वारा सन 2020 का घंस्यामदास बिडला विज्यानिक उरुसकार प्रोफेसर सुमंचक वर्ति को दिया गया है और सुमंचक वर्ति के बारे में बात करें तो इन्होंने इंजिनिर विष्ट एउदान दिया हुआ है अच्छे काम करोगे अच्छा काम करोगे तो मुझे लगता है स्वभा भी क्सी बात है कि आपको उरुसकार मिलेंगी ही आपकी एक तरफेसंसा होगी ही समझ रहे हैं आप लोग चलिए आगे चलते हैं लोग कौन व्यक्ति BCCI की भिष्ट महमूद सब्वीर खंडवाला और दीपक स्वामी या फिर आकेस महिसुरी आकास महिसुरी तो आप लोग क्या लगा होगे इसमें कुछ पता है तो याद रखिए इसमें आपकी सब्वीर खंडवाला होगा बी ओप्सन आपका बिलकु सही रहेगा देखे BCCI का पूरा नाम का होता है Board of Control for Cricket in India और इसकी स्थापना December 1928 में हुई थी इसका headquarters आपको कहा देखने को मिलेगा मुंबई में कहा देखने को मिलेगा मुंबई में तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं और मुझे रखता है क्रिकेट के प्रैमी होगे तो आप लोगों को तो और मुझ से वहतर माल होगा चलिए अंगला कुश्य नमारे साबने केंद सरकार ने किसी नया राजस सचिव निउप्त किया है केंद सरकार ने किसी नया राजस सचिव निउप्त किया हुआ है विसनु जा चेतन को कुमावत तरुन बजाच परेस डिंडा तो याद रुकिए इसमें तर दिल को सही रहेगा, सी ओप्सन कैसा रहेगा, दिल को सही रहेगा, अंगला कुशन है कौन बैक्ती तरुन बजाज की इस्थान पर आर्थिक मामलों की विभाग की नए सचिप नियुक्त किये गए हैं, कौन होंगी, अजय सेट होंगी, अंगला कुशन है मारे सापने, पिती बर्स विश्व स्वास्ति दिवस कब मनाया जाता है, और यह कुशन साप देखी कई फरीक्षाओं में पूछा जा चुका है, पिती बर्स विश्व स्वास्ति दिवस कब मनाया जाता है, और क्यों मनाया जाता है ?ई भी questions आप से पुछा जा सकता है सात अपरेल, पाच अपरेड, तीन अपरेल या छे अपरेल तो याद रुखिए इसमें साथ अपरेल हुगा क्या होगा ? साथ अपरेल होगा और इसे दिवस belief को मनाने का उदेश यही रहता है एक तरह से के दुनिया भर में अच्छी स्वास्ति सोविधाओं तक लोगों की आसानी से पहुंच हो सके और लोगों को स्वास्त के पिती जागरू करना भी इसका उद्देश है और इस साल की थीम की बात करें तो एक निस्प पोक्ष और सुद्ध अब आप लोगों के मन में एक सभाल आ जाते हैं तो देखिए याद रखें आप लोगों को उन्ने सले के बारे में सुना होगा जिसे आप लोग सॉत में डवल एच मों कह देते जिसे वर्ल्ड हैल्थ और अप्रेल 1948 को हुई थी और इसका हेड़क्वाटर आपको जेनेवा सुरीजलेंड में देखने को मिलेगा तो आप कह सकते हैं कि 7 अप्रेल को उसकी याद में एक तरह से इस दिवस को मनाया जाता है और पहली बार याद रखे इसे मनाने की सुरुआत 1950 में हुई थी कव 1950 में हुई थी और इसकी थीम आप लोगों को बताई चुका हूँ इसकी थीम आप लोग जरूर याद रखेगा एक निस्वक्ष और स्वस्त दुनिया का निर्मार इस बार की थीम रखे गई थी आगे चलते हैं हम लोग देखिए जितने भी आपकी संगठन है फिर चाहे वो राष्टी इस्तर के हो या अंतराष्टी इस्तर के हो इन सब को हम लोग कवर कर चुके हैं और महतपोर्ण संगठनों के नाम से आपकी एक प्लेलिष्ट सूची बना दी गई है वहाँ आप जाकर देख भी सकते हैं क्योंकि आप देखिए कि आपकी हर फरीक्षा में संगठनों से कुश्चन्स हमेशा पूछे जाते रहते हैं तो इन्हें कवर आप लोग जरूर कर लेजेगा अगला कुश्चन क्या कर रहा है कौन बेक्ती भारती लगू उद्योग विकास बैंक की नए अध्यक्ष एबंप्रबंद नेदेशक बने हैं इसमें आपका A option कर रहा है के नागर, B कर रहा है S रमन, C कर रहा है B किसना और D S परमार कौन होंगे इसमें जिसे आप लोग सौर्ट में भारती लगू उद्योग विकास बैंक को क्या कह देते हैं CDB भी कहते हैं, तो याद रखे इसमें S रमन होंगे, S रमन होंगे और इसे आप लोग इंगलिस में Small Industry Development Bank of India भी कहते हैं, इसकी इस्था आपना 2 अपरेल 1990 में हुई थी, इसका Headquarter आपको लखनाव में देखने को मिलेगा चलिए आगे चलते हैं हम लोग, अंगला कुशन है हमारी, सामने कौन कोसोओ की नई राष्टपती बनी है, एक देश है कोसोओ, इसे की राध्धानी, इसकी एक तरह से नई राष्टपती कौन बनी हुई है आपको बता दूँ कि देखिए एक इस्थलवद्ध रुद्ध देसे चारोड से जमीन से गिरा हुआ है, कोई में पिसा महासागर किससे नहीं लगता है, यह भी इसकी राध्धानी प्रश्टीना है, ठीक है, यह भी आप लोग याद रख सकते, चलिए आगे चलते हैं हम लोग कौन बैक्ती अटल इनोवेशन मिशन के लिए मिशन ने दे सक बने हैं, हरिश चौदरी, जितन फिसाद, महिस कुमार या चिंतन बैसना होग तो इसमें से कौन हैं, बताईए कुछ तो अटल इनोवेशन मिशन की बात हो रही है, तो इसमें आप देखेंगे, चिंतन बैसना होंगे, ठीक है, और यह नवाचार उद्दम सीलता की, संस्किती को बड़ावा देने का एक प्रियास है, सर्गाज की दरब से हमारे, अंगला कुशन है मारे सामने भारत की पहली महला, किरिकिट कॉमेंटेटर, 18-18 वरस की उमर में इनका डैथ हो चुकी है, कौन थी है, ए ओप्सन कहरा है चंद्रा नायड और बी कहरा है गीता पे साथ, सी कहरा है रेनुका राओ, और बी कहरा है असुनी देशाई, तो क्या होगा इसमें से बताईए कुछ, तो याद रखिए इसमें होगा आपका, क्या, चंद्रा नायड, चंद्रा नायड, ठीक है, इनकी हाल में ही डेथ हो चुकी है तो याद रखिए ये भारत की उप्थम महिला क्रिकेट कॉमेंटर रही है इनकी 18 सी साल के उनुमें इक तरह से डेथ हो चुकी है और उन्होंने नेशनल चेंपियन से बॉम्बे और एम सीसी की टीमों के बीच इन दोर में वर्स 1997 में खेले गए क्रिक प्राधी करण के नए अध्यक्ष बने हैं कौन वैक्ति भारतिय हवाई अट्डा प्राधी करण के नए अध्यक्ष बने हैं A कर आए देवी लाल सर्मा B कर आए बिनोत कुमार C कर आए संजीब कुमार और D कर आए वीरेंदर सीम तो क्या लगाओगे इसमें तो याद रखि संजीब कुमार होंगे, C option आपका बिल्कु सही है, अगर हम लोग Airport Authority of India के बात करें तो इसकी स्थाबना आपको देखने को मिलेगा 1 April 1995 में होई थी और इसका headquarter आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा चलते हैं अंगले question की तरफ RBI ने payment bank में balance की सीमा को 1 लाग रुपे से बढ़ा कर दिया गया, कितना कर दिया गया, RBI की तरफ से 1.5 लाग रुपे, 2 लाग रुपे 2.5 लाग रुपे या पर 5 लाग रुपे बताए इसमें से 4 में से 1 तो सही होगा, कौन सा सही होगा वो तो इसमें आप देखे ये दो लाग रुपे क्या दिया है कितना दो लाग रुपे कर दिया गया है अब RVI की बात हुई है तो RVI के बारे में कुछ बता देते हैं पॉइंट RVI की स्थापना आप सभी को माल होगी कि एक अफरेल 1935 को हुई थी कोलकादा में इसका मुख्याल है आप लोगों को कहा देखने को मिलेगा हेड़कॉर्टर मॉंबई में ब्रिजर बैंक और इंडिया की हमारी केंद्रिय बैंक है अंगला कुश्य है हमारे सामने पिति वर्स विस हॉमोपेथी दिवस कम मनाया जाता है हॉमोपेथी कि डॉक्टरों के पास आप लोग गये हैं बड़ी चोटी-चोटी दवाईयां देते हैं आप लोगों ने खाई भी होंगी 9 अपरेल 10 अपरेल 11 अपरेल या फिर 12 अपरेल कब बताईए कुछ इसके बारे में तो यादर की 10 अपरेल को मनाया जाता है कब मनाया जाता है 10 अपरेल को मनाया जाता है इसे और इसके बारे में और कुछ अगर बात करें तो हॉमोपथी के जनक माने जाने वाले जर्मन मूल के इसाई फेडरिक सेमूल हैनीमेन का जनम 10 अपरेल को हुआ था तो इसलिए उनकी याद में आप कर सकते हैं कि ये मनाया जाता है विस्थ हॉमोपथी दिवस को और इसकी अगर हम लोग विसाई की बात करें हॉमोपथी एक एक चिकिस्था के लिए रोड में इस पार की थीम रखी गई है ये भी आप लोग याद रखीएगा चली आगे बढ़ते हम लोग अंगला कुश्चन क्या है हमारे समय कौन यू एई की पिथम महला अंत्रिक छेत्री बनी है यू एई की पिथम महला अंत्रिक छेत्री बनी हुई है ए कहरा फातिमा मुहमत B कर रहा है नौरा अल मतरूसी OC कर रहा है नसीवा फारूकी और D कर रहा है रहमत अल सबनम तो याद रखिए इसमें नौरा अल मतरूसी हैं ठीक है क्या होगा B option आपका बिल्कुँ सही रहेगा United Arab Amirat की बात कर रहा हो ठीक है और जिसकी capital यानी की राध्धानी अबुधावी है आप लोगों पढ़ते भी रहते होंगे देखिए जब भी किसी कोई देश चर्चा में रहता तो उसकी इस्तिती में में कहा है उसके बारे में करेंट में क्यों चर्चा में इस अभी पॉइंट आप लोग याद रख लिया करिएगा ठीक है अंगला कुश्चन है मारे समने कौन बेक्ती पंजाब राज की कोविद वेक्सिनेशन एमबेश्डर बने है सौनुसूद, सनी देवल सच्चिन तैंदलकर, अमिता बच्चन मुझे लगता है कि आप लोगोंने बहतर नियूज फिर्पर पड़े हैं और कोरोना मा हमारी की समय की इस्तिती देखी है तो आप मुझे लगता है कि बहतर आप लोग इसका अंसर दे पाते हैं थोड़ा कॉवन सेंस भी लगा पाते हैं सौनुसूद आप सभी जाना है कि जानते हैं कि सौनुसूद ने किस तरह से लोगों को घर पहुंचाया उनकी मदद की हुई है तो ये भी आप लोग याद रखिएगा अगर हम पंजाब के बारे में बात करें तो आप सभी को माल होना चाहिए कि एक नवूंबर 1966 को पंजाब को राज बनाया गया था और यहाँ 117 सीटें आपको विधान सभा में देखने को में लेगी राज सभा में 7 सीटें हैं लोग सभा में आपकी 13 सीटें हैं ठीक है आँगे चलते हैं हम लोग दिये गए बाफ्टा अवोर्ड 2021 में किसी बेस्ट फिल्म का पुरुस्कार मिला है ट्विस्ट या फिर आपका दा डिक नोमाड लेंड हीर विपोर तो याद रुकि इसमें नोवाड लेंड होगा सी ओप्षन आपका बिल्कु सही होगा क्या होगा सी ओप्षन आप लोग लगाएंगे इसमें 2021 की दावेटिस अकादमी ओप फिल्म और टेली बिजन आर्ट्स बाफ्टा फिरुस्कार दिये गए हैं और जिसमें इस साल इस अवाड शेरिमनी में फिल्म नोवाड लेंड की दूमर रही है और इसलिए आप देखें इसे मिला है आँगे चलते हम लोग कौन नेशनल काउंसल ओप एफलाइड एकोनोमिक रिसर्च की पहली महला महानिदेसक बनी हुई है नेशनल काउंसल ओप एफलाइड एकोनोमिक रिसर्च की बात हो रही है इसमें आपका पहला ओप्शन क्या कह रहा है रितु जैसवाल, अंकीता चौदरी, विसाका लोखंडे और पूनम गुपता तो याद रखे पूनम गुपता होंगी अगर हम लोग नेशनल काउंसल ओप एफलाइड एकोनोमिक रिसर्च की बारे में बात करें तो इसकी स्थावना 1956 में हुई थी इसका हेड क्वाटर आपको निव दिल्ली में देखने को मिलेगा चलिए आगे चलते हैं कौन वेक्ती भारत की 24 बे मुख चुनाओ आयुक्त बने हैं इसमें A option कहा रहा है अनियल सर्मा B कहा रहा है राचपल गौरा C कहा रहा है सुसील चंद्रा D कहा रहा है सीतराम याद ओ और इसलिए आप लोगों से कहते हैं कि देखिए एक निवच पिपर कम से कम आप लोग पढ़ते रहा करिएगा इससे क्या होता है कि आसानी से आप लोगों को थोड़ा वहत याद रह जाता है तो इसमें सुसील चंद्रा होंगे कौन होंगे सुसील चंद्रा होंगे सुचिर चंद्राग भारत का अंगला मुख चुना अयक्त नियुत किया गया है और आपको बता दू कि सुनिल अरोडा कहनों ने स्थान लिया हुए चंद्रागो 24 भी मुख चुना अयुत के तार पर नियुत किया गया है इनका कारिकाल लगवग आप देखेंगे 14 माई 2022 तक रहेगा कब तक 2022 तक रहेगा और मुख चुनाव आयुक का कारिकाल देखिए 6 वर्स या 60 वर्स की आयुक जो भी पहलो उसे साब से रहता है तो आप लोग जरूर याद रख सकते हैं अगर हम लोग चुनाव आयुक के बार करें तो आप सभी को मालू होना चाहिए कि देख से लोकसभाय रासभाव बिधान सपाव बिधान परिसदो राष्टपती ओ पराष्टपती ओ इन सभी के चुनाव करवाता है आपका भारत निर्वाचन आयुक और आपके जो इस्थानिये चुनाव होते हैं जैसे आप दे मुख चुनाव आयुक ते थी कौन सुकुमार सेड इसे भी आप लोग याद रख सकते हैं रखोगे या नहीं रखोगे और भारती सम्विधान का अनुछेद आप लोगों ने 324 पड़ा होगा न यह चुनाव आयुक से संबंदित है आटिकल 324 से लिका 329 तक यह सभी चु इंतन की बात करता है अनुछे 325 अगर देखेंगे तो धरम जाती लेंग की आधार पर किसी भी व्यक्ति विसी इसको मद्दाता सूची में सामिल ना करने और इनके आधार पर मद्दातार मद्दान के लिए आयोग नहीं ठहराएने का पराउधान रखता है अनुछे 326 की लोक सभा हो पितेक राजी की विधान सभाओं के लिए निरवाचन वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा और अनुछे 327 कहता है कि विधाईका द्वारा चुनाओं के संसद में कानून मनाना की सक्ती की बात करता है अनुछे 328 कहता है किसी राजी के विधान मंतल को उसके के लिए कानून बनाने की सक्ति की बात करता है अनुछे 329 कहता है कि निर्वाचन संबंदी मामलों में न्याला के हस्तचेप का वर्जन यानि की हस्तचेप को रोकने की बात करता है और मुख निर्वाचन आयुक थो या पिर अन निर्वाचन आयुक थो इनकी निर्वाचन आ मनाई जाती है 11 एपरेल या 14 एपरेल या फिर आपकी 15 एपरेल बताईए आप लोग कम मनाई जाती है भीमराव अम्बेटकर के ये बारे में सुने हो या नि सुने हो और आप सभी गमाल होगा कि भीमराव अम्बेटकर को सम्मीधान का पिता भी कहा जाता है तो याद रखी 14 एपरेल को मनाई जाती है अम्बेटकर जहनती इन्हें सम्मीधान का क्या कहते है पिता और आप लोगों को एक बात बताता हूं बड़ी दिल्चस्ट बात है देखें गांधी हो या फर आप देखिए पंड मंदल का गठन होता है पहली राद तो उसमें कानून मंत्री का किसे बनाया जाता है भीमराओ अम्बेटकर को क्योंकि उस समय आपको बता दूं कि कानून के ग्याता थे कोई अगर थे तो उन्हें भीमराओ अम्बेटकर साहब थे ठीक है तो आप समझ सकते आज के आप राम जी अम्बेड करें इनका नाम था इनका जनम गुए था 14 अफरेल 1891 को और इनकी डेथ होई थी यानि की मौत होई थी 6 दिसंबर 1956 को यह आप लोग याद रखिएगा अंगला कुश्चा ने किस खेल से सम्मदित पूर्ख भारती खलाड़ी बलवीर सींग जूनियर की मौत यानि की नेधन हो गया डेथ हो गई यह किस से जोड़े हुए थे होकी पटवाल किरकेट कुस्ती बताए तो याद रखिए होकी से जोड़े हुए थे होकी केल से होकी के बारे में तो मुझे लगता है कि मालू भी होना चाहिए आप लोग होकी खेले भी होंगे कई लोग और होकी का काम और भी रहता है आप लोग देखते होगे आप लोग लड़ाई करने भी जाते हैं चलिए अंगला कुश्चा ने कौन बैक्ति राष्टी है अर्विन चकवर्थी राकिस सें सिद्धार्थ लॉंग जाम या फिर इस पाल सी तो याद रखिए इसमें आपके कौन होंगे इसमें होगी सिद्धार्थ लॉंग जाम ठीक है और इस राष्टी डुमपिंगे विरोधी संस्था की बात करें तो इसकी इस्थापना 24 नव पर कला दिवस कम मनाया जाता है जिती वर्सं यहनि के हर साल कला दिवस कम मनाया जाता है जाता है कि अ एक पर Nicholas यह 25 देवसर इसलिए मना जाता है कि कला और संस्किति को बढ़ावां मिल चीन है यूदिभी आफ़़ वह नुड़ दोजार पंदर दोजार बारे में मनाए गया था हमारी संस्किती आप देखिए हमारी संस्किती हम लोग बहुत अठते जा रहे हैं अपनी संस्किती से जिस कला दिवस पंदर एपरेल को वर्ल्ड आर्ट डेगी बात हो रही है चलिए अब आँगे चलते हैं अब लोग अंगला कुख्षास देखते हैं किसे मार्ज 2021 का ICC प्लेयर आफ दा मंत का आवोड मिला है इसमें आप से क्या कह रहा है रोह सर्मा कैन विलियमसन भुमने सुर कुमार या इस्टीवन इसमित कौन होंगे बताईए कुछ अंदाजा लगा पाओगे कि नहीं लगाओगे देख इसमें आपके भुमने सुर कुमार होंगे ठीक है कौन होंगे भुमने सुर कुमार ICC का पुरा नाम क्या होता है बताईए International Cricket Council और इसकी स्थाफ़ना कब हुई थी 15 जून 1909 में ठीक है इसमें भुबनी सुरू कुमार चुने गए है मार्च महिने के लिए बात कर रहा हो चलिए आगे चलते हैं हम लोग हर साल यानि कि पित्ती वर्स विस से हीमो फिलिया दिवस कम मनाय जाता है विस से हीमो फिलिया दिवस की बात हो रही है बताईए कम मनाय जाता है A option कहरा है 17 April B कहरा है आपसी 18 April C कहरा है 12 April और 15 April D है 15 April तो इसमें याद रखिये आपका 17 April होगा A option बिलको सही है 17 April को दुनिया बर में विस से हीमो फिलिया दिवस मनाय जाता है और इस दिवस को बनाने का यही उद्देश है कि बीमारी के बारे में हीमो फिलिया के बारे में लोगों को जागरोब किया जा सके ठीक है तो adopting to change इस तरह इस बार की क्या रखी गई थी जिया रखी गई थी थीम रखी गई थी सबज में आया या नहीं आया और हीमो फिलिया के बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि यह एक अनुबान से क्रोक है जिसमें मरीज में खून का थक्का जमाने वाली फ्रोटीन फेक्टर आठ नहीं बनता है जिसे clotting फेक्टर भी आप लोग कहते हैं ठीक है चलिए आगे चलते हैं हम लोग अंगला कुश्यन है हमारे साबने पिती वर्स विस लीवर दिवस कब मनाय जाता है लीवर के बारे में तो सुने हो कई लोग कह देते हैं लीवर खराब हो गया है 18 अपरेल को 19 अपरेल को 20 अपरेल को या 20 अपरेल को क्या कहोगे दिस यक्रत दिवस भी कहते हैं लीवर को क्या कहते है हिंदी में यक्रत ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखिएगा तो कम मना जाता है, 19 अपरेल को मना जाता है, और इस बार की अगर हम लोग थीम की बात करें, अपने लीवर को स्वस्त और रोगमुक्त रखें, इस बार की क्या रही है, क्या रही है, थीम रही है, ठीक है, याद रखिएगा, चलिए आगे चलते हैं हम लोग, पिति वर्स विस्ट धरोः दिवस कम मनाए जाता है हर साल विस्ट धरोः दिवस कम मनाए जाता है A option कहralए 18 अपैल B कहर रहा उन्नीस अपैल और C कहर रहा है आपका 20 अपैल या फिर 23 अपैल D कहर रहा है 23 अपैल इसमें पताईए कुछ तुबाब सभी को माल होगा क्या अठार अपरेल को अप्शन बिल्कुल सही रहेगा इसमें क्या रहेगा अप्शन बिल्कुल सही रहेगा अठार अपरेल को दुनिया वर में विस धरोगर World Heritage Day मनाया जाता है और एक तरह से इसे मनाने का उद्देश यही के दुनिया भर की पुरानी इसमारक और यतियासिक तुरिष्टी से जो भी मात्पूर इस्तल है इनके इनने सुरक्चित रखा जा सके इनने खतम होने से बचाया जा सके ठीक है इसलिए यह मनाते हैं लोग और इस तादबार की अगर थीम की बात करें तो complex, past, diverse, futures इस बार की थीम रखी गई है यह आप लोग जरूर याद रखेगा चलिए अंगले question की तरफ का चलते हैं जारी handling passport index 2021 यानि की 2021 में भारत को कौन सा इस्थान मे लाए है handling passport index की बात हो रही है बताईए कुछ भारत को कौन सा इस्थान मे लाए है handling passport index में 76, 82, 84 या 93 बताईए तो आप सभी को माल होगा 84 बात कितना 84 बात मिला है कौन सा 84 मिला है एक handling passport सुचका अंग्विस के सभी देशों के passport की ranking कुदर साता है एक तरह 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 यह बताता है कि सबसे मतलब एक तरह से आप देखी कौन किस देश का passport सबसे सकती साली है एक तरह से समझ रहे हैं तो यह आप लोग याद रख सकते हैं भारत का क्या है 84 बात और इसमें आपको बता दूं कि passport index इस साल दुनिया 6 से 3 से जारी किया जा रहा है भारत के जो नागरेख है यह बीजा फ्री या बीजा ओन अराइवल 58 जगों पर जा सकते हैं और कमजोर की बात करें तो आप देखेंगे अफगानिस्तान सबसे नीचे है चलिए आगे बढ़ते हैं लोग पिती बर्स राष्टी लोग दिवस कब मनाया जाता है हर साल राष्टी ये लोग दिवस कब मनाया जाता है यह option आप से कह रहा है 21 अपरेल 19 अपरेल 22 या 17 अपरेल तो याद रखिए इसमे 21 अपरेल होगा आपका यह option आपका बिल्कु सही रहेगा क्या रहेगा यह option बिल्कु सही रहेगा देखिए इसको एक तरह से बनाने का उद्धे से ही है कि लोग सेविकों को एक तरह से समर्फित रहता है जो देश की प्रगेती के लिए कार करते हैं साथी नेती नवाड में अपनी महत्पून भूमिका दिमाते हैं और सेविकों की युगदान को सब्दों में बया करना इतना असान नहीं होता है कि आप देखिए बहुत मेहनत करते हैं और कई लोग आप देखते हैं और किसी भिष्टाचार की दिशाब में एक तरह सी युगदान करते हैं आप समझ सकते हैं मुझे रखते हैं आप लोग बहतर जानते होंगे राष्टी है लोग से भगदे बस 21 अपरेल को बनाया जाता है कव 21 को तो आप लोग इसे याद रखिए चली आवी चलते हैं बंबलो क्या करेंगे रोख के अंगला कुछन है बारे सामने कौन माउंट अनपूर्णा को फत्य करने वाली पित्थम महिला बनी है एक राय को सल्या देवगन रुची सर्मा रादिका सिंग प्रेयंका मुहिते तो इसमें आप देखेंगे फ्रेयंका मुहिते होगे आप सभी को मालू होगा कि माउंट अबरेष्ट और कंचन जंगा जैसी उची चोटियों को फत्य कर कई भारतियों ने अपने नाम इतियास के बन्नों में दर्ज भी किया हुआ है और दुनिया की दस्त भी सबसे वारतियों ची चोटी मानी जाती है माउंट अन्यपूर्णा को इसे फत्य किया है पैंका मुहिते ने ठीक है बारत की पहली महला बनी हुई है माउंट अन्यपूर्डा को इन्होंने फद्य कर लिया तो आप लोग कुछ नहीं होता है तो आप लोग यहीं निकल जाये करिएगा घूमाया करिएगा लगबग आठ जार मीटर आपको देखने को मिलेगा समझ रहे हैं घूमाया करिएगा इसी में आपका नाम हो जाएगा इदियास में लिख जाएगा जारी वर्ल फ्रेस फीडम इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा इस्थान में लाओगा है जारी वर्ल फ्रेस फीडम इंडेक्स की बात हो रही है 140 वा 142 वा 159 वा बताई कुछ इसके बारे में बता पाओगे या नहीं बताओगे कुछ मुझे भी बताओ तो मुझे लगता है कि आप लोगों को मालू होना चाहिए कि इसे 142 वा इस्थान में भारत को इसमें और आपको मालू होना चाहिए कि 180 देसों को सामिल किया गया और आप देखिए 180 देशों में हमारा नंबर कितना है 142 वा है यानि कि माल लिए यह से बहतर बहुत सरल सब्दों में आप लोग समझे आपकी कलास में 180 वच्चे बेटे हुए और आपका इस्थान 142 वा है तो आप बताईए कि आपकी स्थिति क्या है आप अच्छी स्थिति ह या खराब इस्थिति है एस वभा भी कसी बात है कि हमारी इस्थिति बहुत बुरी है और इसे विस्प्रेश सुतंदा सूचकां को हर सारी जारी किया जाता है एक गेरलाबकारी संगर्टिम्ट के द्वारा रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा जारी किया जाता है इस संस्था को भी याद रखिएगा 1985 में इसकी इस्थापना हुई थी Paris, France में इसका मुख्याला देखने को मिलेगा Reporters Without Borders यहीं इसे जारी करता है ठीक है और इसमें अगर हम लोग और पड़ोसियों की बात करें तो Iretia सूचकांग में सबसे निचले इस्तर पर है 180 वे स्थान पर है एक बात और आपको बता दू इस तरह की रिपोर्ट कभी जारी होती है सूचकांग जारी होती है या जिने आप लोग Index कहते है तो इसमें भारत की स्तिति आप लोगों को ध्यान से पढ़ दिये इसे कौन जारी करता है ये भी आप लोगों को ध्यान से पढ़ना है सबसे नीचे कौन है उसे भी आप लोगों को ध्यान से पढ़ना है सबसे उपर कौन है उसे भी आप लोगों को ध्यान से पढ़ना है और मुझे लगता है कि इनी से आपके questions बनने की पूरी संभावना रहती है, अगर हम लोग World Press Freedom Index की बात करें, तो इसमें सबसे उपर आपको Norway देखने को मिलेगा, सबसे उपर है, पांस सालों से लगातर उपर बना हुआ है, दूसरे स्थान पर फिलनेट आपको देखने को मिलेगा, तीसरे स्थान पर Denmark आपको देखने को मिलेगा, अगर हम लोग अपने परोस्टी की बात करें, चाइना की, तो 177 बेस्थान पर देखने को मिलेगा, आप सभी जानते हैं कि चाइना में कोई लोकतंत नहीं है, उत्तरी कोरिया 189 बेस्थान पर है, तुर्कमिनस्थान 178 बेस्थान पर है, ठीक है, हमारा इस्थान 142 बाहर, कितना 142 बाहर, और 172002 से ये रिपोर्ट जारी की जा रही है, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, हर साल, यानि कि पितिवर्स दिस्थ पितवी दिवस कब मनाये जाता हैं, आप देखिए, पितवी को बचाना भी हमारा कर्टब है, इस पर जो संसालने वो सभी के हैं, और इनका एक तरह से आप देखिए, उपियोग बड़े सोच समझ के करना चाहिए, विस्थ पितवी दिवस कब मनाये जाता हैं, 20 अपरेल, 22 अपरेल, 21 अपरेल, 25 अपरेल, बताए कुछ इसके बारे में, तो आपको बता दूं कि 22 अपरेल को दुनिया भर में 20 पितवी दि दे मनाये जाता है, और इसे एक तरह से आप देखिए, पहली बार, 22 अपरेल, 1910 को मनाये गया था, ठीक है, और इस बार की अगर हम लोग थीम की बात करें, तो इस बार की री स्टोर और अवर अरथ, इस बार की क्या रखी गई है, थीम रखी गई है, री स्टोर अवर इस बार की ठीम रखी गई है, ठीम रखी गई है, ठीक है, चली आगे चलती हम लोग, कौन भारत की 68-60 Grand Master बने है, भारत की, कौन भारत की 68-60 Grand Master बने है, A option आप से कह रहा है पिमल जैन B कह रहा है अतुत्तिर पार्टी C अर्जुन कल्यान और D है सुरेश राना सुरेश राना तो याद रखिए इसमें होगी आपके अर्जुन कल्यान C option आपका बिल्कु सही रहेगा और आपको बता दू कि अर्जुन कल्यान यह आपके तमिलाडू के रहने वाले है ठीक है तो यह आप लोग ज़रूर याद रखिएगा चलिए आंगे चलते हैं किस देश के राष्टपती इद्रिस डेवी का 68 वर्स की उमर में नेधर हो गई यानि की मौत हो गई इनकी चाड Kenya Braji Nigeria इद्रिस डेवी किस देश के राष्टपती थी जिनकी डेथ हो चुकी है तो याद रखिए चाड चाड अफीका महादीब में आपको देखने को मिलेगा एक इस्थल रुद देश है चाड ठीक है इसकी राददानी अन अन जमेना है अन जमेना समझ रहे हैं आप लो अफीका महादीब में आपको देखने को मिलेगा अंगला क्रुक्षिन है हमारे सामने कौन नैसकॉम की पहली महला चेयर परसन बनी होई है नैसकॉम की पहली महला चियर परसन बनी है मनिशा पटेल, रवीना सींग, रेखा वेनन, अंजली दुवेधी तो याद रखे, रेखा मैनन होगी इसमें क्या होगी? रेखा मैनन होगी और अगर हम लोग नेस कौम के बारे में बात करें तो एक मार्च 1988 को इसकी स्थाफना होई थी इसका हेड़क्वाटर आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा चलिए अंगला कुक्षेश देख लेते हैं पिती वर्स, यानि कि हर साल विस्ट पुस्तक दिवस कम मनाये जाता है विस्ट पुस्तक दिवस की बात करा हो आप लोग समझ रहें ना आप लोगों में एक तरह से किताबों को कि किताबों के विती रुजार बड़े समझ रहें आप लोग और एक आप देखे एक तरह से आप सभी जाद देए कि मुझे लगता है कि आजकल हम लोग ऑनलाइन की तरफ जा रहें लेकिन किताबें किताबें रहती है समझ रहें किताबों की कि एक तरह से आप कहिए तुला नहीं की जा सकती है मोबाइल की तुला किताब उसे रहीं की जा सकती है समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं और इस बार की अगर हम लोग थीम की बात करें 1995 में युनेशको ने 23 अपरेल को विस पुस्तक दिवस या फिर विस पुस्तक कॉपिरा राइट दिवस की रूम में मनाने का वैसला किया था ठीक है और थीम की बात करें तो इसकी अलग अलग साल अलग अलग थीम भी रहती है युनेशको टू सियरे स्टोरी वर्ल्ड वी दा थीम अफ दिस इयर वर्ल्ड बुक एंड कॉपिराइट डे कीपिंग दा पैंडेमिक इन माइंड चलिए आगे चलिए अपलो तेही सप्रेल को याब रखिए ठीक है कॉन अमेरिका की पहली भाती मुल्की एस्सोसियेट अटॉर्णी जलनल बनी है आसाराओ बनीता गुपता गीतांजली वर्मा दीपका चतुरवेदी तो याब रखिए बनीता गुपता हुए इसमें यानि कि आपका बी ओप्सन ठीक रहेगा बी कैसा रहेगा ठीक रहेगा अंगला कुश्य नहीं हमारे सामने कौन बेक्टी HDFC बेंक की नए अंसिकालीन अध्यक्च बने है अतनू चकवर्ती निलेस सर्मा फिकाश चौदरी रिसी गोयल तो याद रखिए इसमें अतनू चकवर्ती होगी अब आप लोग कहेंगे कि HDFC बेंक के बारे में कुछ बता दीजे तो याद रखिए इसकी HDFC बेंक की स्थापना कब हुई थी अगस्त 1994 में और इसका हेड़कॉर्टर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा कहां मुंबई में देखने को मिलेगा सेवन राठ ओर का नयद जान यानि कि मौत कि होगे किस से जुड़ी हुए थी संगीत्कार थी अभिनिता थी अचित्कार थी अभिज्यानिक थी कांद के कौन ते सरवन राठौर संगीत्कार थे बॉलिवुड के मसूर जोडी नदीम सर्मन में समझ रहे हैं आप लोग सेवन राठ और की डेथ हो चुकी है कुरोना से एक तरह से आप समझ सकते हैं इन्होंने कई हिट सौंग भी दिये हुए थे चलिए आगे चलते हैं हम लोग तिती वर्स यानि के हल साल विस मलेरिया दिवस कब मनाये जाता है विस मलेरिया दिवस की बात हो रही है समझ रहे हैं मच्छर के काटने से मलेरिया हो जाता है 25 अपरेल, 26 अपरेल, 28 अपरेल या 23 सपरेल बताइए तो याद रखिए इसमें 25 अपरेल होगा आपका बिल्कुश सही क्या होगा 25 अपरेल बिल्कुश सही होगा 25 अपरेल को दुनिया बर में एक तड़े से 20 मलेरिया दिवस मनाया जाता है और इसे मनाने का सुर्वाद पहली बार 25 अपरेल 2008 को हुई थी और इसे को मनाने का उद्धिस यही है कि जैसे malaria जैसे खतलनाक रोखो उसे जन्दा जारूखो बच सके और इस बार की थीम की बात करें तो जीरा-malaria लक्ष की और यानि कि जीरो-malaria लक्ष की और बढ़ना ठीम रहा है ठीक है और इसे एक तरह से बचा जा से के दूर रहा जा सके समझ जीरो-malaria या start up with me अपने आसपास सफाई भी रखा करिएगा पिसिद्ध बेक्तित पंडित राजन मिस्तर का निधन हो गया यानि कि डैथ हो चुगे क्या थी गायक या लेखा क्या विज्ञाने कभी नेता तो मुझे लगता है कि आप सभी को मालू हो गया गायक थे क्या थी गायक थ में पंडित राजन मिस्तर का जनम बनारस के सास्ती संगीत गहराने में हुआ था तो यह भी आप लोगों को मालू होना चाहिए दोजासात में उन्हें पदम भूसन से नवाजा भी गया था चलिए खेर आगे बढ़ते हैं देखी कुरोना महामारी ने बहुत सारे लोगों क हमारे वेश से चील लिया है और अभी देखे कुरोना महामारी खतम नहीं हुई है इसलिए अपनी सावधान ही रखना है अपने परिवाल का ख्याला अप लोगों को रखना है कौन बेक्ती कलकत्ता उच न्याले के मुख नयादिस नियुक्त किये गए है मनिस्तिरवेदी ज जमनालाल या जमनलाल ससो दिया राजेस बिंदल रमेस भक्ता चाह तो याद रखिए समें राजेस बिंदल होंगे कलकत्ता उच नहाले के मुख नहादिस आप लोग देखते हैं कि पश्टिमंगाल कलकत्ता उसी की बात हो रही है मम्ता बनर जी जानते होंगे आप लोग मम्ता बनर जी को तो चलिए आगे चलते हैं हम लोग चले रुक के क्या करेंगे कईयो अर्णवान निकोबार दुईप तक इसका अधिकार छेत जाता है परश्य मंगाल और अर्णवान निकोबार दुईप तक चलिए आगे चलते हैं हम लोग बढ़ते हैं दिए गए ओसकर अवार्ड दो हजार एक्किस में किसी बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिलाएं बेस्ट एक्टर का जैंस फिलोनो या एंथनी होफ किंग्स एडी एंडी जुल्क रियान किलार्ड बताईए इसमें क्या करो के कुछ है मालग तो याद रखिए एंथनी होफ किंग्स को आउसकर अवार्ड दोहजार एक्किस में बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है अंगला कुछ है किस देश ने अपने पहले मंगल रोगर का नाम जुरोंग रखा है जापान चीन यूएई फ्रांस तो याद रखे चाइना ने रखा है हमारा पडोसी भी है चाइना हमारा पडोसी है या नहीं है जिसकी राधानी बिजिंग है हमारी सीमा भी लगती है कर बेट जाता है मैं एक मुहन रेखा को मानता भी नहीं है तो ऐसे ऐसे तो हमारे पड़ोसी है कि हम से कितने जलते हैं जारी सीपरी की बर्स 2020 की रिपोर्ट के मताविक कौन सेंट खर्च करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा देश बनाए इसमें अमेरिका चैना या फोरर आब देखी भारत जापान तो मुझे रखता हैं कि इतना तो कौन सेंस आप लोगों को होगा इसमें आपका अमेरिका होगा क्या होगा अमेरिका हुगा सेफरी का पूरा पूरे नाम की बात करें तो इस टॉप हम इंटरनेशनल पीस रिसर्श इंस्टिट्यूट है इसकी तरफ से आप देखिए एक आंक्रे जारी किये जाते हैं और 2020 में दुनिया का सेल खर्च 1981 अरब डॉलर रहा है जो एक तरह से से आप कहिए कि 2019 के मुकाबले 2.6 पीज़दी जानला बड़ा है ठीक है और सबसे जानल अमेरिका ने खर्च किया हुआ है और भारत की इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टिट्यूट यानि की सीथरी के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना 6 माई 1966 को भी थी ठीक है और इसका हेड़कॉर्टर यानि की मुक्याल है सोलना में देखने को में लिगा आपको चलिए आगे बड़ते हैं कौन बैक्ती कौन बैक्ती NCDEX के नई MD और CEO नुक किये गए हैं यह ओप्शन कहा रहा है आपसे गोविंद पर साथ भवानी सिंग राजपाल मेगवाल अरुन रस्ते तो मुझे लगता है कि आपको मालूम होना चेह अरुन रस्ते अरुन सस्ते नहीं रस्ते और इसकी इसकी आप लोग पूरा नाभेस का नेशनल कमोडिटी एंड डरीवेटिफ से एक्सजेंज इसकी स्थापना 15 दिसमबर 2003 में हुई थी इसका हेट कोटर आपको मुमभई में देखने को मिलेगा ठीक है अंगला कुश्चन है पिती बस यानि कि हाल साल अंतराश्टी नेत्य दिवस नित्य यानि कि नाच कब मनाये जाता है एए ओप्सन आप से क्या कह रहा है 26 अपरेल, B 28 अपरेल, C 29 अपरेल और D है आपका 30 अपरेल बताए कुश इसका यह आपका 29 अपरेल देखने को मिलेगा, C ओप्सन आपका विल्कुल सही रहेगा, देखिए एक और बात बताऊं उसमें, पहली बार सुरुआ 30 की कब हुई थी? 29 अपरेल, 1982 में हुई थी, बहुत पुराने समय से मनाया जा रहा है और एक तरह से आपको और एक मालू हो नचेव, इस दिवस को पितिवस नित की सिक्षाओ और उसके आयोजने में भागेदारी के लिए प्रुसान बढ़ाने की उद्देश से मनाया जाता है और इस बस की थीम परफ़र्ट ओफ दांस यानि नित का उद्देश रखी गई है तो याद रखी इसकी चलिए आगे बढ़ते हैं कौन सीमा सडक संगठन वी आरोगी पितं महिला कमांडिंग अधिकारी बनी है नम manufacturers जोतीवर्वा पुस्पा राव विसाली हिवास्ति तो याद रुकी सबुसाली हिवास्ति होगे सीमा सटक संगर्थन किये और इसके बारे में अगर सीमा संगर्थन बॉडस रोडस और्गनाइजेशन के बारे में बात करें तो 7 माई 1907 को इसकी इस्थापना हुई थी और निव दिल्ली में इसका मुख्याले आप लोगों को देखने को मिलेगा जो सीमा बरती छित होते ना आजैसेट, देवासीस, पांड़ा, टीवी, सौमनाथन, एम की नज से भा तो याद रखिए, टीवी, सौमनाथन, बित्य सचिप, बित्य सचिप जानते हो, बित्य सचिप की निवति कि गई है, बित्य आयोक की बारे में भी आप लोगोंने सुनाओगा, सुने हो या नहीं नहीं सुने हो फिर गहोंगे नहीं सुने हैं वित आयोग वित आयोग से बात तो आप लोगों कुछ समझ में आ रही होगी फाइनेंस कमिशन इसकी स्थाफना कप्ली की थी 22 नवंबर 1959 में इसका हेड़कोटर आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा ठीक है और पंद्रवा वित आयोग हो गया ना वित आयोग 200 CRT कल आप लोगों को ने कभी पढ़ा है उसनी में विवस्ता की गई वित आयोग की ए पंद्रवा वित आयोग का कारकाल होगा 2020 से लेकर 2025 तक अभी 14 वित आयोग चली यहां के चलते हैं हम लोग खतम हुआ था पंद्रवा हो हो गया है कि सिद्व विक्तित रोहित सर्दाना का डैथ हुई है नहीं कि उनकी मौत हो चुकी है कुरोना महामारी में आप लोगों ने देखा होगा यह पत्कार थे विज्ञानिक थे गायक थे यह आविनेता तो मुझे लगता है इस समय तो आपको लोगों को मालू होना च समय हार्ट अटक से इनकी डैथ हुई थी जी नी उज में आपने देखा होगा इन्हें आज तक पर भी देखा होगा ठीक है गड़े संकर विद्ध्यायती पुरुसकार भी इन्हें मिला था दो जार रठारे में तो यह आप लोग याद रखेगा चल्दी आगे चलते हैं कौन वण अन्वेशक पुरुसकार के लिए चुनी जाने वाली पिथा भारती महला बनी है कौन वन अन्वेस्थक पुरुसकार के लिए चुनी जाने वाली इत्थम भार्ती महला बनी है सुगंदा सर्मा कृती कारंद आउनी जैसपाल मादुरी रहा है तो याद रखी कृती कारंद कारंद है ठेक है दो बी ओप्सन आपका गिल्कु सही रहेगा असमें अगला कुप्शन है मारे समले कौन वेक्ती बजाज ओटो के नए चेयर्मेंट बने है पिदीब बजाज, नीरज बजाज, योगेश बजाज, सुरेश बजाज तो याद रखी नीरज बजाज बजाज ओटो देखे हो या नहीं देखे हो बजाज ओटो लिमिटिट की बात करने इस कंपनी की तो इसकी पाउंडेड यारी की स्थाफना हुई थी 29 नवंबर 1945 को इसका हेड़क्वार्डर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा पूने में देखने को मिलेगा मंबई में नहीं पूने में ठीक है पूने महराष्ट में चलिए आगे चलते हैं आप लोग यह आपका अपरेल महिने के करेंट पेस के जो भी कुश्चन से बन सकते थे उन्हें आप लोगों ने एक एक करके देख लिया है और जब भी आप लोग पेपल देने जा रहे हो उ गटनाय रही हैं जो भी मातवून गटनाय गटी हैं उनसी किस तरह की कुश्चन से बन सकते हैं उन पर एक नजर हम लोग डालेंगे वो विस्तार से हम लोग बात करेंगे बस टाइम थोड़ा जानदा लगेगा लेकिन कुछ भी नहीं छोड़ेगे ठीक है नमस्काल साथियों चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे मंतली करेंट पेर्स के बारे में और अभी तक आप लोग उने देखा होगा कि हम लोग चार महिने का करेंट अफेर्स कवर कर चुके हैं जिसमें सबसर पहले हम लोग उने जनवरी फिर उसके बाद फरबरी उसके बाद मार्च महिने का फिर अपरेल महिने का और आज की इस किलास में हम लोग बात करेंगे मई 2021 में जो भी आपकी घटनाय घटी हुई है उनसे आपका आपकी परिक्षाओं में किस तरह की को यहां सामिल किया गया है और मुझे लगता है कि आप लोग बहतर जानते हैं कि देखें आपकी परिक्षा किसी भी परिक्षा की तैयारी कर रहे हों आप लोग फिर चाहें आप लोग का स्टेट PCS हो जिसमें MPPSC, राजिस्थान, चत्थिसगड, उत्तरप्यदेश PCS, महर आप स्टेट में देखते होंगे टीचर, पुलिस, SI, दरोगा समझ रहे हैं तो उसमें भी आपकी current affairs से काफी अच्छी संख्या में questions पूछे जाते हैं और मुझे लगता है कि आप लोग अगर syllabus देखते रहते हैं और पुराने paper देखते रहते हैं तो आप लोग इसे बहतर जाते होंगे ठीक है और याद रखी हम लोग इसमें cable current पिस कवर नहीं करेंगे, static GK भी कवर करेंगे, static GK कहने का मतलब यह होता है कि आप देखिए, आप लोग जब किसी exam की तयारी करते होंगे, तो उसमें आप लोगों देखते होंगे, दो तरह आप लोगों को देखने क मिलते हैं, एक तो आपके इस्थाई आकड़े होते हैं, और एक आपके आस्थाई आकड़े होते हैं, आप लोग इस्थाई आकड़े उसे कह देते हैं, जैसे माल लेजे, कि कोई index या रिपोर्ट जारी की जारी है, या माल लेजे आपके यहां कोई घटना घटी थी, आप स था आप समय रहें यह आखड़े बदलने वाले नहीं है अब कौन सी गांधी की जैन्ती मनाई जा रही है आजादी को कौन सा साल मनाया जा रहा है इस साल की क्या थीम रखी गई है यह होते हैं आपके आयस्थाई आखड़े और इन्हें आप लोग क्या कह देते हैं कि करेंट क्या थेते हैं तो इसमें हम लोग सब कुछ कवर करेंगे दिखी किलासे ठोड़ी बड़ी हो सकती है इसमें कोई दोए नहीं हो लेकिन इतना याद है इतना के सकते हैं कि बहुत अच्छी तरह से हम लोग करेंट एसको कवर करेंगे और याद रखी इसके लिए आपका मन्तल करेंट फियर्स 2021 के नाम से प्लेइलिस्ट सूची बना दी गई है उसमें आपकी 2021 के जितने भी महीने बारे महीने की करेंट फियर्स की जो भी किलासे होंगी उसमें डाल देगे ठीक है चलिए तो सबसे पहले हम लोग पहला कुश्चन्स देखते हैं एक कहरा है कि पिती वर्स मईए और अठ्ठाइ सब रहें एक मईश को कम एक मईश को मुनाए जाता है और दुनिया भर में मनाया जाता है देखिए रखिए ये आपका अंतराष्टी लेवल पर नहीं अंतराष्टी लेवल पर और इस दिवस को मनाने का यह होद्देश रहता है कि एक तरसे आप जो हमारी संरमिक हैं, उन्हें जागरूप करना, उन्हें अपने कामकी पती जागरूप करना, उनके साथ अच्छा भेत्भा हो सके, ठीक है, इसे आप लोग एधिवस भी कहते हैं, । फो मजदूर दिवस भी कहते हैं, तो अगर किसी भी तरह का questions आता है तो आप लोग answer दे सकेंगे इसकी अगर हम लोग सुरुवाद की बात करें तो 1 माई 1886 में से पहली बार मनाये गया था 1886 समझ रहे न आकट फिर आपको किदि कन्फिऊ हो चुका हो पहली बार कम बनाय गया था है एक माई 1886 में और अमेरिका में एक आंदोलन चला था उसी से इसकी सुरुआत हुई थी और इस आंदोलन के दौरान अमेरिका में मजदूर काम करने के लिए आठ घंटे का समय निर्धारित किये जाने को लेकर आंदोलन कर रहे थे अभी आपने मजदूरी कर रहा है उसकी एक नियूनतम बेतर रखने की बात की गई थी नियूनतम देहारी जो भी रहती है और आपके घंटे कितने घंटे काम करना पड़ेगा ठीक है और एक माई 1886 के दिन मजदूर लोग रोजाना 15-15 घंटे काम कराए जाने और सोशन के खलाब पूरे अमेरिका में सड़कों पर उतर गए थे और इसके बाद 1889 में अंतराष्टिय समाजबादी सम्मेलन की दूसरी वैटक में एक पिस्ताव पारित किया गया था और जिसमें यह है अलान किया था कि एक माई को अंतराष्टिय मजदूर दिबस के रूम में मनाया जाएगा और सबी कामगारों सेवेकों का आवकास रहेगा यानि कि छुट्टी रहेगी उनके लिए तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं रख क्या सकते हैं रखा जाना चीजिए मुझे लगता है रखोगे कि नहीं रखोगे नहीं रखोगे तो आपको ही हाटा रहेगा भारत में अगर हम लोग इस मलतूर डिवस की शुरुवायत की बात करें तो एक माई 1923 में शुरू हुआ था ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखिएगा एक अंतराष्टी सैमिक संगटन के बारे में आप लोग सुने हो ILO के बारे में तो इसके बारे में जिसे आप लोग Central National Labor Organizer भी कहते हैं तो इसकी स्थाफना उन्नीस तो उन्नीस में हुई थी इसका हेड़कॉर आपको जेने बाद सुईजलेंट में देखने को मिलेगा चली आगे बढ़ते हम लोग कौन सड़कों पर चालक रहे कारों की अनुमती देने वाला पहला राज या पहला देश बन गया है आप समझ रहें अब दराइबर की जरूरत नहीं पड़ेगी कौन सड़कों पर चालक रहे कारों की अनुमती देने वाला पहला देश बन गया है औसके लिया जापान वेट होगा आप समझे रहे हैं अप डराइबर की वह जरूरत नहीं होगी और यूरोप का देश है आपका वेटेट समझे रहे हैं जिसे आप लोग ग्रेट वेटेन भी कहते हैं चलिए आगे चलते हैं पिती वर्स यानि कि हर साल 200 हास से देवस कम मनाये जाता है हसने बाला दिवस की बात हो रही है एक मईー दो मईー तीन मईー या चार मईू मैं, तो मुझे लगता है कि आप लोग को कुमाल होना चीया, दो मईए को, कब मलाया जाता है? दो मई को भी option आपका बिल्कु सही रहेगा विश्वास दिवस मनाय जाता है दो मई को और आपको बता दू कि हर साल आप देखे मई महिने के पहले रवीवार को मनाय जाता है और इस बार आपका दो मई पढ़ा हुआ है इस दिवस को मनाय पहली बार 1998 में मुंबई में मनाय गया था वर्ड वाइव लाप्टर योगा मुवमेंट की संस्थाफ़क डॉक्टर मदन कटारिया ने लाप्टर थेरीपी की फितीव जारूपता बढ़ाने और लोगों में बढ़ रही इस ट्रेस वर डिप्रेशन को दूर करने के लिए इस अंतरक्ष की हस देवस्प मनाने की सुरुवाद की थी तो आप लोग भी क्या किया करिएगा हस्ते रहा करिएगा और हसने में क्या जाता है कहते हैं कि हसने की बहुत फायदे भी है अगर आप कहें तो फायदे भी बता देता हूँ बता हूँ देखिए हसने के कई ऑक्सीजन लेते हैं उसमें च्छे गुना आधिक ऑक्सीजन हस्ते समय लेते हैं और इस तरह शरी की अच्छी मात्रावे ऑक्सीजन मिलती रहती है और मनुबिघ्ञानिक भी तराव से गरसित ब्यक्तियों को हसने की सलाएवी देते हैं मनुबिघ्ञानिकों का कहना है कि जब आप मुस्कराते हैं तो आपका मस्तिश्क आपके अपने आप सोचने लगता है और आप खोसें, यह पितिकिरिया पुरे सरीव में बता देता है हो, और आप बड़ा सुकून एक तरह से महसूस करते हैं, जब आप हसना शुरू करते हैं, तो सरीव में रखते हैं, जो संचार होता है, भो भी अच्छे से चलने लगता है, हसने के लाब आप देखें, हसते एक रोध नहीं आता है, गुस्सा नहीं आता है, हसने से आत्मसंतों के साथ सुखद अनुमूती भी होती है, बलेड पेसर भी कम होता है, समझ रहें, हसने से मासफेसियों में खिचाओ कम होता है, हसी दर्द दूर कर देती है, तो यह आप लोग याद रखिएगा, और हसते रहा करिएगा, बेवजय ही हसते रहा करिएगा, और 11 जन्वरी 1998 को उन्होंने पहली बार विस हस देवस मनायने की गोशना कीती एक तरह से, तो इसे लिए याद रखिए, चलिए आगे चलते हैं लोग, पिती वर्स यानि की हल साल विस प्रेश सुतंता देवस कम मनाया जात है, हमारे देश में क्या मीडिया की स्तिती है, आप लोग बेहतर जाते हैं, उन्हें आम जन्ता की एक तरह से सवाल उठाना चाहिए, वो आम जन्ता को ही विवफू बनाया जा रहे हैं, इसमें 30 अपरेल कह रहा है, दो मई, तीन मई या चार मई, पिस प्रेश सुतंता में 3 मई होगा इसमें, क्या होगा 3 मई, तीन मई को विश्टु प्रेश सुतंता दिवस मनाया जाता है, और एक तरह से आप देखिए, दुनिया भर में लोकतंत को स्वास्थ वम्राजूत बनाने के लिए एक तरह से इसे मनाया जाता है, और 1991 में यूनेसको ने, यूनेसको का एक सम्मेलर हुआ था, उसे इसमें अपनायाने की सिफारिस की गई थी, 1993 में सहिकतराष्ट महासबादवारा फ्रेश, विस फ्रेश सुतंता सुचकांग दिवस गोसित किया गया था, तो यहाँ दो संगटनों का उलेक हुआ है, एक तो आप देखिए यूनेसको का, तो और भी एक जाम ले लिजे, और अगर हम दो सहिकतराष्ट की बात करें, यूनाइटिड नैसल्स की बात करें, तो 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी, और इसका हेटक्वाटर आपको निव अर्क, यूवेसे में देखने को मिलेगा, तो यह भी याद रख सकते ह आप लोग, रख क्या सकते हैं, रखना चाहिए मुझे लगता है कि, और यूने इसको कि अगर पूरे फुल फॉर्म की बात करें, तो सहिकतराष्ट शैक्षडी, विज्ञानी की मुम सांस्कितिक संगठने से आप लोग कह देते हैं, चलिए, अब हम लोग आगे चलते हैं, हमारे अनुछे उन्नीस एक पढ़ते हैं, इसके तहरे आप देखिए, देखिए, क्या प्रेश की सुतनता की बात की गई है, लेकिन वो उसे निभाय तब तो, कौन बीपी कानून गो की जगह आरवी आई के नए डिप्टी गवर्नर बने हैं, डिप्टी गवर्नर की बात ह हो रही है, आरवी आई तो आप लोग जानते होंगे, रजर बैक कॉप इंडिया की बात हो रही है, एस जैसंकर, के घो साल, टी रवी संकर, एम बारवाल, कौन हो इसमें, तो आपको बता दूँ कि इसमें टी रवी संकर होंगे, इसी आप्शन आपका बिल्कु सही रहेगा रिजर बैंक का उप इंडिया की बात करें तो इसकी स्थावना एक अपरेल 1935 में हुई थी कुलकाता में इसका हेट कुवार्टर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा एक कुश्चिंज कई बार कुछ लिया है RBI की स्थावना कब हुई थी ठीक है अगला कुश्य है हमारे सामने हर्स पिस्तित बेक्तित विक्रमजीत कमवरपाल का निर्धन हो गया है इनकी मौत हो चुकी है वह कौन थे मतलब किस छेते से जुड़े हुए थे वो ए ओप्सन के रहा है आपसे अभिनेता थे लेकक थे अगड़ितक गये थी आपूर किरकेटर थे कौन थे तो आप सभी को माल होगा कि अभिनेता हो थे आप लोग निवच पर पढ़ते रहते होंगे तो आप लोग बहतर इसकी आंसर भी जान पाते होंगे अभिनेता थे ठीक है और विक्रम कमवरपाल ने भारती सेनसी सिवा ने वित होने के बाद 2003 में अपने अभिने की किस देश के खलाडी थी सारा परिरा ने अंतराष्ठी केट यह भारत और चाइड भारत और स्री लंका की बीच आपको देखने को मिलेगी स्री लंका और कहते हैं स्री लंका से आप देखें स्थीता लंग रावर्ड का लगाओ भी कुछ जुड़ाओ भी है कहा जाता है ऐसा तो यह भी आप लो चली आगे चलते हैं अगर इन में कोई हर्ष्टिचेप करता है तो इन मुद्दों को ठाने का काम करता है आपका ठीक है राष्टी ये नेस्मल यूमन राइट्स कमीशन ऑप इंडिया इसकी स्थापना की बात करें तो वारेक टूबर 1993 को इसकी स्थापना हुई थी और इसका हैटक्वाटर आपक कितीवाल से यारी कि हालसाल पिस्य अस्थमा दिवस कम मनाया जाता एं तो याद रखेंट इसमें special of the माई महिने पेहले मंगल भार को और इसके बारे में और कुछ अगर हम लोग बताएं तो इस बार ये चार मई को मनाया गया था ठीक है तो ये भी आप लोग और आप सभी जाते हैं अस्थमा जो बाईव फिदूसर होता है इसके कारण काफी लोगों में अस्थमा की रोग देखा जा रहा है इस बीमारी से छोटे बच्चों से लेकर वजूग सब लोग प्रभावित होते हैं और एक तरह से अस्थमा के खिलाब लोगों को जागरू कर करने हैं और सिक्षित करने के लिए इस दिन को पूरे विश्व में मनाया जाता है समय रहे हैं तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं कि विश्व अस्थमा दिवस 1993 विश्व स्वास्त संगटन की सहयोग से गिलोवल इनिसेटिव और फोर अस्थमा के जरिये ये पहली बार 1998 में 35 से जादा देशों में मुनाया गया था उनिस सो अन्ठावन में ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखें और विश्व अस्थमा की अगर हम लोग इस बार की थीम की बात करें किसकी थीम की अगर बात करें तो देखिए इसकी थीम रखी गई है अस्थमा की गलत सब्सक्राइब को उजागर करना इस साल की क्या थीम रखी गई है यहां एक संग्ठन का उल्लेक हुआ है वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन का विश्व है स्वास्त संग्ठन का तो साथ अपरेल उन्नीस तो प्रतालीस को इसकी स्थापना हुई थी और जैनेवा स्विज सिब 2021 का खिताब जीता है इस्टीपन हेंडरी इस्टीव डेविस सौन मर्फी मार्क सेलवी मार्क सेलवी डी ऑप्सन आपका बिल्कुश सही रहेगा मार्क सेलवी आगे चलते हैं लोग ममता बना यही लगा था तीसरी बार किस राजी की मुकमंत्री बनी है आप सभी लोग लेकिन जिस हिसाब से आपको दिखाई दे रहा था वीडिया में या लोगों की द्वारा कहा जा रहा था उस तरह से रिजल्ट नहीं रहा है आपने देखा है कि न्यूजपेपरों ने जो एकजिक पोल होते हैं उसमें बीजेपी की सरकार बनवा देते हैं बंती दिखाई पष्चे मंगाल जारकर अल्विदेश एक बात और आपको बता दो देखें हम लोग ने सभी की बायोगराफी कवर की हुई है समय रहें आप लोग तो आप लोग जाकर वहां जरूर देखिए जीविनी या बायोगराफी की नाम से प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है जो भी लोग रहते हैं जिनका युगदार रहा है देश को आजात कराने में उनके बारे में भी हम लोग बश्तार सि बात करते रहते हैं और पष्चे मंगाल की थी ए ठीक है पष्चे मंगाल के बात करें तो एक नवंबर 1906 में ऐसे राज बनाय गया था इसकी राज्धानी कोलका कि यहां पश्चिय मंगाल में आप सभी जानते है मम्तवरी जी यहां की मुक्मंत्री हैं और इसमें अगर हम लोग बात करें क्या बात करें पश्चरे mangal सीटे देखने को मिलेगी आप लोगों को और बता देता हुए इसके बारे में 294 में तो बिधान सभा में हो गई लोग सभा में आप देखेंगे 42 सीटे और राजी सभा में आपको 16 सीटे देखने को मिलेगी देखें कई बार कुश्चन्स आ जाते हैं स्टेट PCS और आप देखें सिविल सर्विस में सीटों से संबंधित कुश्चन्स आ जाते हैं अंगला कुश्चन्स ने कौन व्यक्ति तविलाडू की नए मुख मंत्री बने है तविलाडू की बात हो रही है बताए ए ओप्सन कह रहा है एस रेगूपती बिगराए MP समी नाथन आर्चक पानी M कि स्टालिन तो मुझे लगता है कि आप लोगों कमालों अच्छी M कि स्टालिन थे क्या थे M कि स्टालन तेक है आप देखें कि दच्छन भारत में इसी तरह की नाम होते हैं और अगर आम लोग इससे की बात करें पश्चे मंगाल की बात हो रही है तो इसकी बाकर यह तमिल लाडू की बात हो रही है पश्चे मंगाल की बात हो चुकी ना कि नहीं होई हो चुकी है तो इसी राज बनानी की बात हो तो 26 जन्मरी 1950 को इसी राज बनाय गया था यहां आपको 234 सीटे बिधान सभा में देखने को लीगी लोक सभा में 49 सीटे हैं और राजी सभा में आपकी 18 सीटे हैं किन्नी 18 सीटे हैं तो यह आप लोग याद रखेएगा आँगे चलते हैं लोग पिसिद्वेक्तित अभीलासा पाटिल का नेधन हो गया यानिके इनकी मौत हो गई यह कौन थी किस छेति से जुड़ी हुई थी अभीनेत्री थी लेखक थी चित्तकार थी अपत्तकार थी तो याद रखे अभीनेत्री थी क्या थी अभीनेत्री थी सारे एक तरह से लोगों के जान गई हुई है और आपको पता दूँ कि देखे करोना महमादी से इनकी डेथ हुई थी और मराठी फिल्मों की मसूर अभनित्री थी और इन्हों ने आप देखी बद्रीनाद की दुलनिया हो चिचोरे हो गुड़नी उजो मलाल हो इस तरह की क प्रिसन में ही मिल गया कि फुडूचेरी के मुखमंत्री कौन बने गए और एन रंगा स्वामी तो याद रखिए चौत्री बार बने गए फुडूचेरी आप जानते हैं केंदसासित पिदेश है उसे की बात हो रही है फुडूचेरी इसे इसी नाम से बुकारते रहते हैं यहाँ कि समझना चाहिए एक नवंबर उन्डिस से चमण में इसकी गठन हुगा था एक तरह से यूनियन तरड टरिटरी है ठीक है और यहाँ को 35 सीटों के करीब आपको देखने को मिलेगा और राजसावा लुकसावा में एक-एक सीट है यहाँ चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग हर साल विस्द थैले सीमिया दिवस कम मनाया जाता है हर साल विस्द थैले सीमिया दिवस कम मनाया जाता है पहला ओप्षन की तरह क्या कह रहा है इसमें 6 माई 8 माई 9 माई 10 माई वगाई तो याद रहे कि 8 माई को भी ओप्षन आपका बिलकुछ सही रहेगा इसमें 9 माई 9 माई को मरा जाता है थेली सीविया बच्चों को probabil विमारी की मिलने वांवान सिक रोग होता है रक्ट रोग और इस रोक की पहचार बच्चे में तीर मही ने बाद ही हो पाती है और इससे को मनाने का सबसे बड़ा उत्यस यही होते है कि लोगों को रक्त समंदित इस गंबीर विमारी के पिती जागरूप करना है और आपको मुझे लगता है कि पहले सी अपना ब्लेड ग्रोप चेक करवा लिना चाहिए कुछ कमी तो नहीं है कौन सा ग्रोप है ठीक है तो ये काम आप लोग बेहतर कर सकते हो करना चाहिए मेरा ऐसा मानना है अब आप लोग हो सकता है कि मैं गलत हो सकता हूँ आप सही हो सकते हैं अब इसमें फरक हो सकता है और इस बारे में अगर आप लोग इस बार की थीम की बात करें किसकी विस थैले सीमिया दिवसकी तो addressing health in qualities across the global थैले सीमिया community इस बार की थीम रखी गई थी इसकी ठीक है तो यह आप लोग याद रख सिग्धिश चले तो आगे चलते हैं और इसे 1994 में पहली बार बिस थैले विस सीमिया दिमस बनाने के वारे बिस सोचा गया था चलिए आगे चलते हैं पिसिद व्यक्तित बनराज भाटिया का नेधन हो गया यारी कि इनकी मौत हो चुकी है एक इस चेत्य से जोड़े हुए थे संगीत कार थी या पूरुव राजपाल थे विज्ञानिक थे या पूरुव केरिकेटर थे बताए कौन थे तो याद रखिए आपके संगीत कार थे यह ओप्शन बिल्कुल सही है इन्होंने भाटिया ने स्याम बेनेगल की फिल्मों अंकुर बोमिका धारावाही क्यात्रा भारत एक होज खांदाल वागले की दुनिया नाकाव और बने की अपनी बात इस तरह की संगीत दिये ठीक है और इन्हें राष्टी संगीत का राष्टी पर उसका संगीत नाटक अकादमी सम्मान भी मिल चुका था तरंग, दो, काल, अजूबा, बेटा, दामनी, गातक, परदेश, चमेली और रूल्स, प्यार का सुपरहिट, फॉर्मूला इन सब के लिए संगीत भी तियार किये थे नों चलिए आगे वड़ते हैं लोग फिरहाल बहुत कुछ कर चुके इनकी बारे में अंगला कुशन है राइस किसने लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्समेन ओप दा इयर 2021 देता है पिजसने लॉर्ययस वर्ल्ड इस स्पोर्ट्समेन ऑप दा इयर 2021 जीता है रोजर पेडरलर डोमिनिक does आप बताईए को चाहिए आपको मालू और और यहां लनाल डी उप्शन इसमें आपकी बिल्कु सहसाहिए एक टेनिस खिलाडी है आपको मालू न प्रक्राश मा कि इस्पनिक के साधी कि अंगला कुश्य ने किस ने लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स बूमेन वहां में था यहां बूमेन ओफ दा येर 2021 जीता है सेरेना विलियम्स सेमोना हालेप नाओमी ओसाका इस्ठेफी ग्राफ बताई तो याद रखिए इसमें नाओमी ओसाका होंगी सी ओप्सन आपका बिल्कु सही है एक जापानी टैनिस खिलाड़ी है ठीक है यह आप लोग याद रखिए अंगला कुश्यन है मारे सामने हर साल यारी की पितिवर्स मात्य दिवस मदर डे कम मनाया जाता है मदर डे जिसका भद तो भगवाल से आधिक है लगो और कहते नहीं है कि अगर एक मा पड़ी लिखी हो तो उसके बच्चे हमेशा संस्कार भी पड़ी लिखे होते हैं और नहीं भी पड़ी लिखी होती है मा तब भी वो अपने बच्चों को बहुत कुछ सिखा देती है मही महीने के दूसरे रविवार को मही महीने के दूसरे वंकल बार को मही महीने के पहले संबार को मही महीने के पहले सनीबार को तो याद रखे मही महीने के दूसरे रविवार को मनाया जाता है इसके बारे में और कुछ अगर आपको पॉइंट बताए जाए तो माताओं के लिए मा के लिए सम्मान की एक तरसे हो सके जागरोख हो लोग इसलिए इसकी सुरुवात की गई थी इसकी सुरुवात इस दिन की सुरुवात एना जार्विस ने की थी इस नाम को याद रखिएगा 1911 में मदर्स दे को वो एक तरसे पता है मानता मिली थी इसके बाद 1941 में बोडरो बिलसन ने माई के महिने में दूसरे रविबार को राष्टी आवकास गोशित करते हुए एक गोशना पत्वियस परहस्ताक्षर भी किये हुए थे मा की स्थाल की बात करें तो एक मा जिन्दगी में कई फरज निबात दे कई रिष्टे बिना किसी स्वार्थ की निबाती है मा का दर्जा भी आप सभी कुमाल होगा कि काफी उपर है भगवान से उपर रखा गया है और आप सभी जानते होगे कि एक मा निस्वार्थ भाव से अपने बच्चों को प्यार करती है और वरना दुनिया को आप देखिए आप में मतलवी अगर आप से कोई काम नहीं निकल ला है तो वो आपको हाल नहीं में पूछेंगे अंगला कुष्ण है एहमंत विस्वा सर्मा सर्मा किस सराज के नए मुखमंत्री बने है बताई केरल असम तमिलाडू मडीपौर तो यादर की असम के है कहागे असम के है और आपने देखा होगा पश्चिमंगाल के साथ इसके चुना हुए थे उसी समय अगर हम लोग असम की बात करें तो पूरवी भारत में आपको एक राज देखने को मिलेगा किंग अंगला घुक्षिन किस मनोस दास अंतराष्टिय साहित पुरुष्काल देनी की गोशना की है किस सरगार ने एसम बिकलादू या फिर उडीसा या जहार खंड चार उप्सन में से एक तो चाहिए होगा अब कौन सा सही होगा यह आप लोगों को बताना है तो यादर सरकार ने सरकार ने फितिवस मनोज दस अंतराष्टी साहित पुरुसकार देने की घोशना की है कि याद में इस घोशना करने की बात की है और आपको बता दूँ यह हर साल अंग्रेजी Сआहित में उनके रचनात्मक योगदान के लिए उड़ीशा के साहितकारों को दिया जाएगा और पदम भूसर्ण पाने वाले पिसिद लेकक मनोजदास जिन्होंने अंग्रेजी उड़ीशा भासावे सेक्डों कहानिया और पन्यास कथा कविता है और इस्थम लिखेते अब उड़ीशा का उलेक हुआ है तो उड़ीशा के बारे में कुछ जाल लिजे बेदभाव नहीं रहना चाहिए किसी भी राज़ीश के साथ तो आप सभी को बाल होगा कि उड़ीशा राज़ी की स्थापना 26 जन्वरी 1950 को हुई थी और इसे यहां अगर हम लोग नभीन पतनायक यहां के मुकमंत्री है और विधाल सभा में यहां 147 सीटे है राज सभा में 10 सीटे है और लोग सभा में 20 सीटे आपको देखने को ब्राट कोईली, कैन विलियम्स, टीम पैन, बावर आजम तो याद रुकिए बावर आजम को मिला है बावर आजम को मिला है अप्रेल 2021 का ICC Men's Player of the Month का पुरुसकार पाकिस्तानी किरिकेटर है आपको मालू है तो याद रुकिए और इस साथ ही आप देखे महला बरग में यह अब आजम को मिला है यह आप लोग याद रख सकते हैं अंगला कुश्यर हमारे सामने इतीवस राष्टिय फरुद्धोगी की दिवस कब मनाये जाता है राष्टिय फरुद्धोगी की दिवस की बात हो रही है कितना आठ मई दस मई ग्यारा मई या फिर आपका 13 मई बताई तो याद रखे इसमें आपका 11 मई होगा क्या होगा 11 मई होगा राष्टिय फरुद्धकी की दिवस की बात हो रही है पूरे भारत में मनाये जाता है नेशनल टेक्नोलोजी डे और इसकी सुरुद्ध 11 मई 1998 में हुई थी आपको मालू होगा कि 11 मई 1998 को राजिस्थान की पो परिक्षन से पात दसमलोग तीन रियक्टर प्रिवाडने पर भू कमपिये कंपन दरज हुई थी और कुल तीन बर्माडू बंविस्पोट किये गये थे और इस अफल परिक्षन के बाद ही उस समय की प्ततकालीन पिदानमंत्री थी अटल वहारी बाचपी ने देश में 11 मह एक सतत भविस्थ के लिए बिज्ञान और प्रोध्योगी की तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं रखना चीए रख्या सकते हैं कौन पैक्ती आर्वियाई के नए कारिकारी ने देशक नियुक्त किये गया है जीत सिंग्ठाकुर ताराचंद मेगवाल जोस जे कट्टूर एस एन पल्लानिस्वामी तो याद रखे जोस जे कट्टूर इसमें होगे पितिवस अंतराष्टी नर्स दिवस कब मनाय जाता है नर्स दिवस की बात हो रही है बताएए दस मई बारे मई चौदै मई या पंदरे मई तो याद रखे यह मनाय जाता है बारे मई को का बारे मही को और एक तरसे से मनाने की अगर बात करें हम लोग क्यों मनाया जाता है ये भी तो सवाल आता होगा इस दिन फेलोरिंग 90 गेल का जर्म हुआ था जो आधुनिक नर्सिंग की सस्थापक मानी जाती है और यही बजाए कि उनके जनम दिन पर आप देखिए इसे मनाने का गोशना की जनवरी 1974 में International Council of Nurse द्वारा अंतरष्टी नर्स दिवस मनाने की गोशना की गई थी पहली बार ठीक है तो यह आद लोग याद रखिएगा इस बार की थीम की बात करें तो थीम नर्स एवाइस टू लीड एवीजन फोर फ्यूचर हेल्थ केर रखी है ठीक है तो यह सुल जे जे थीम रही है नर्स एवाइस टू लीड एवीजन फोर फ्यूचर हेल्थ केर इस बार की थीम रही है अगर हम लोग International Council of Nurse की बात करें तो इसकी इस था अपना 1889 में हुई थी इसका हेटक्वाटर जेनिवा सुईजेलेंड में आपको देखने को मिलेगा ठीक है किस राजी की विथम राजस मंत्री के आर गोरी अम्मा का 102 बर्स की उम्मर में डैथ हो चुकी है इनकी मौत हो गई है गुजराद की थी असंद की थी केरल की थी अत्मिलाडू की थी तो याद रखे केरल की थी कहा की थी केरल की थी और के आर गोरी अम्मा गोरी अम्मा साल 1997 में EMS नमुदरी के नेततवाली पहली कविनिस्ट सरकार की सदस थी और वह पहली बार केरल विधाल सभा की अकेली जीविस सदस्ती वो है केरल की पहली राज समंत्री भी थी साल 1994 में वो है भारती कमिनिस्ट पायटी से निकाली गई थी और इसके बाद उन्होंने खुद की पायटी भी बनाई हुई थी केरल के बारे में कुछ पॉइंट बता दीते हैं क्योंकि आप सभी जानते हैं केरल कोई भी सूचकांकाता होगा आपका केरल सबसे टॉप पर आपको दिखाई देता है केरल की इस्ताफना राजी की एक नवंबर उन्नीस सो चपर में की गई थी यहाँ आपको विधान सभा में 140 सीटे देखने को बिलेगी राजी सभा में 9 सीटे हैं और लोकसभा में आपकी 20 सीटे आपको देखने को बिलेगी ठीक है केरल और तिरू अरंध पुरम इसकी राज़धानी है यह भी आप लो याद रखिए अंगला कुष्टन है हमारे सामने कौन डिजीटल बार्ड रिपोर्टिंग पिनाली का इस्तेमाल करने वाला पहला राज़ बना है कौन डिजीटल बार्ड रिपोर्टिंग पिनाली का इस्तेमाल करने वाला पहला राज़ बना है तो याद रखिए यह असम होगा क्या होगा असम होगा अब यह असम के बारे में आपको बताया थी न वही यह असम यह टाइम फ्लेर्ड रिपोर्टिंग और सूचरा प्रवंदन पिडाली का सुभारम किया गया है असम भारत के पहला ऐसा राज बन गया असम हर साल बहेंकर बारों मिट्टी के अपरदन का सिकार होता है यही सभी जाज परताल के लिए एक तरह से इस्पडाली की काउपयोग किया जा रहा है अगला कुश्चन है किस देश के खलाडी वीजे वाटलिंग ने इंटरनेसल क्रिकिट से संद्यास लेने की घोश्चना की हुई है किस देश के खलाडी वीजे वाटलिंग ने इंटरनेसल क्रिकिट से संद्यास लेने की घोश्चना की है न्यूजी लेंड के हैं ऑस्टेलिया के हैं इंगला देश के हैं बताई कहा के हैं तो यादर कि ये न्यूजी लेंड के हैं अच्छे खिलाडी हैं समझ रहे हैं न्यूजी लेंड आप देखते हैं पिसांद महासागर में ऑस्ट्रिडिया के पास आपको देखने को मिलेगा उसी की बात कर रहा हूँ चली अंगला कुश्यन है देखिए सब के बारे में पढ़ाया हुआ है कोई देश नहीं चूटा हुआ है आप लोग मैप के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुए है वहाँ जाईए आप लोग सब कुछ मिल जाएगा सब कुछ कबर किया हुआ है अंगला कुश्यन है जायत पुरुषकार हमसा खान ताहरा कुटव बुद्दीन आएसा बेगम रजीया पठान तो याद रखी इसमें ताहरा कुटव बुद्दीन है कुटव बुद्दीन एवक के बारे में सुने हैं और इसकी स्थापना देखिए पहली बार ये 2007 में दिया गया था ठीक है ये भी आप लोग याब रखिएगा इसमें या आपका मुंबई में जन्मी है पिरुपेसार है अपनी पुस्तक अरभी ओरिशन आट एंड फंक्शन के लिए इने इस सम्मान मिला है ठीक है किस भारती मूल की महला ने विश्वखाद पुरुसकाद 2021 जीता है निर्मला सींग चोहन गायती कुमारी सर्मा सकुंतला हरक सींग और एक है आपकी दिब्या सींग दिब्या स्री पटसाज़ पटसरिया तो याद रखेंसमें संखंच प्रुषकार हारस इंग हो रहे हैं तो इनके बारे में याद रखेंगा 1986 में पहली बार दिया गया था और विस्षब्सषकार फौंडेशन द्वारा भांती हनुवल एक तरह से दिया जाते हैं टिकर्थ सखादत पुरुषकार फार्मनेशन के द्वारा इसे दिया जाते हैं चलिए आंगे चलते हैं अंगला खुशेन है आपका कौन बेक्ति भारत पंप्स एंड कंप्रेसर लिमिटेड यानि की बीपी सी एल की नए अध्यक्च और पिरवंद नेदेशक बने हैं बताएए इसमें क्या करोगे अरुन कुमार सिंग सुरेश चंद सर्मा सीपी कुमार मौर लोकिस सिंग राठोर चार में से एक तो सही होगा अब आपको बताना है कौन सही होगा तो अरुन कुमार सिंग होगे इसमें कौन होगे अरुन कुमार सिंग ए ओप्सन आपका बिल्कुल सही रहेगा देखिए इसकी बात करें अगर हम लोग भारत पंप्स एंड कंप्रेसर लिमिटेड की तो इसका हेटकॉर्टर आपको प्रियाग राज इलावाद में देखने को बिलेगा 1970 में से इसकी स्थापना की गई थी तो यह आप लोग याद रख सकते हैं अंगला कुछन ने कौन बैक्ती सही राष्ट के मानुविये मामलों की अजनसी के पिर्मोक बने हैं टॉनी फीड मार्टिन ग्रेफिक्स ग्रेफिक्स जैन फीटर्स वर्ग एडम चाल्स तो याद रखिए इसमें आपकी मार्टिन ग्रेफिक्स ग्रेफिक्स ठीक है इसमें आपका बी ओप्सन आपका ठीकी रहेगा इन्हें सेक्तराष्ट की जो मानुविये मामलों की यह जसी होती है इसका प्रमुक्स चुना गया है और उन्हों ने एक तरसे आप देखिए यह मानौ अधिकारों की रक्ष्या करती है आगे चलते हैं हम लोग अंगला कुशन है इन में से कौन सा इस्थान पंजाब का नया 23 वा यानि की 23 वा जिला वना है अहमदगर लोंगोवाल चौगावन मलेर कोटला 22 में से क्या करोगे तो मुझे लगता है काफी चर्चा में रहा था मलेर कोटला होगा इसमें क्या होगा मलेर कोटला होगा पंजाब की बारे में हम लोग बता देते हैं कुछ पाइंट आप लोगों को याद रखना चाहिए मुझे लगता है पंजाब हुमारा स्टेट भी है राज भी है राज भी है हमारा पडोसी भी है पाकिस्तान से लागा हुआ हमारा पाकिस्तान पडोसी है ना पंजाब हमारा राज हो गया पडोसी पड़ इसकी स्थाफना की बात करें तो एक नमंबर 1966 को इसकी किसकी पंजाब की स्थाफना की गई थी इसकी राध्धानी चंडीगर है विधान सभा में यहां आपको देखने को मिलेगा एक सो सतरे सीटे राज सभा में साथ सीटे देखने को मिलेगी लोग सभा में आपको तेरे सीटे देखने को मिलेगी ठीक है चनी अनला कुछन है मोरे समने, क्या कह रहा है, हर साले आरे की पिती वर्ज अंतराष्टी परिवार दिवस कम मना जाता है, अंतराष्टी परिवार दिवस की बात कर रहा हूँ, बताई, A option क्या रहा है इसमें, A कह रहा है 3 मई, B 15 मई, C 16 मई और D 19 मई, बताई, तो यादर कि 15 मईई होगा इसमें क्या 15 मईई होगा परिवार आज कल आप देखिए पहले लोगों के पास टाइम हुआ गरता था परिवारों के लिए आज कल तो आप देखिए किस तरह से बदलता जा रहा है सलमाहूर और सेटराष्ट जनरल अबसेंबली ने 9 दिसमर 1990 के दि और इसमें हर साल परिवार दिवस मनाने की घोषना की गई थी ठीक है और इसके बाल आप देखेंगे 1993 में महासवा ने एक संकल पिस्ताव पारित किया था और हर साल 15 मईई को इसे मनाने की घोषना की गई थी पर विस परिवार दिवस 15 मईई को तो इसे भी आप लोग रख सकते हैं और इसे मनाने का उद्देश से ही है सोच यही है कि दुनिया भर के लोगों को उनकी परिवारों से जुड़े रखने और परिवार किसे जुड़े मुद्दों पर समाज में जागरूपता फेले और साथ ही युवाओं को परिवार के पिती जागरूप करना उन् परिवार और नई तरोधुकिया, ठीक है, इस बार की T में 2021 की अगला कुछा रेक कौन बेक्ती, भारती महला क्रिकेट टीम के मुख कोच बने हैं कौन बेक्ती हाली में ही भारती महला क्रिकेट टीम के मुख कोच बने हुए तो याद रखे रवेस पुवार, अनिकी कॉप्पले, गौतम गंभी, आरपी सी, तो याद रखे रवेस पुवार होंगे, पुवार, वार, ठीक है, ए ओप्शन आपका बिल्कु सही रहेगा, पिती वार से आरी के हर साल राष्टी डेंगू दिवस कम मनाया जाता है, अब द 17 मही को, 18 मही को, या 19 मही को, तो याद रखे रखे रहे रहेगे, आपका कम मनाया जाता है, 16 मही को, 16 मही को, राष्टी यानी पुटे भारत में डेंगू दिवस नमाया जाता है, डेंगू के बिती चाग रूबता पहलाने के लिए, स्वास्त परिवार का लेयार मन्त्रा काले की तब से मनाया जाता है और यह आप सभी जाते हैं डेगू बुखाल होता है और इसमें बच्छर जलित वीमारी हैं जिसमें सेद्रत तेज बुखाल सरीर मिंद्रत जैसी परिशारी आपको सामने देखने को मिलती है तो यह भी आप लोग याद रखिएगा और मुझे ल सफाई अभी यार की बात कर रहा हूँ ठीक है तो यह आप लोग जरूर याद रखिएगा 16 मई को चलिए आंगे चलते हैं बढ़ते हम लोग किसने Miss Universe 2021 का किताब जीता है किसने Miss Universe का किताब जीता है जूलिया मोर एनापलस और सी है आपका एंडिया मेजा हैली जॉनसन कौन होंगी इसमें एंडिया मेजा सी ओप्सन आपका बिल्कुल सही रहेगा सी ओप्सन कैसा रहेगा बिल्कुल सही रहेगा मैक्सको की मैक्सको की हैं एंडिया मेजा ठीक है अगला कुशन है हमारे सामने कौन बैक्टी बाटा इंडिया के नए CEO बने हैं बाटा इंडिया बाटा के बारे में सुने हो या नहीं सुने हो ए ओप्सन कहरा है फिदीप मीना सेले साय अजय ठागोर गुंजन साय बाटा जूता भी पहने होगे आप लोग ने तो इसमें आपकी देखिया याद रखिए गुंजन साय होगे डी ओप्सन आपका बिल्कु सही बाटा की अगर बात करें तो इसकी स्थाब्स अगस्तो अठारे सो चौरावे को की गई थी ठीक है और इसका मुख्याल है आपको ल अगला कुश्चन है मारे सामने पिती वर्स यारी की हर साल विस उच्च रक्त चाप्त दिवर्स कम मनाया जाता है विलेड फेसर आप देखते कई लोग इससे क्या रहते हैं बीमारी से काफी लोग परेशान रहते हैं बहुत सारी लोगों में देखने को मिल जाती है छौदै मही 16 मही 17 मही या उन्डीस मही कब मनाया जाता है तो याद रखे Kennet को 17 मही को इससे मनाया जाता है इस विस भर में आटी JP-हारी दुनिया में मनाया जाता है वर्ड दा वर्ड हाइप टेन्संप लीक द्वारा इससे घोष्णा की गई थि il ठीक है और आप देखते हैं विलड पिसर की कारण यारी कि उच्छ रख्तुचाप की कारण दिल का दोरा भी पड़ सकता है इसे बड़े सजग रहा करिएगा इसके पिती और अगर इसकी थीम की बात करें तो इस बार की अपन थीम रही है रख्तुचाप दिवस 2021 की थीम अपने रख्तुचाप को सठीक रूप से मापना इसे नियंतित करना लंबे समय तक जीवित रहना इस बार की क्या रखी गई है ठेग ने रख्तुचाप लोग गऩ सकते हैं और अगर हम लोग देखें चली आंगे बढ़ते हैं हम लोग फीर अंगला Italian Open Tennis Tournament 2021 में पुरुस एकल का खिताब जीता है किसने Italian Open Tennis Tournament 2021 में पुरुस एकल का खिताब जीता है एंडी मुरे, रफैल नडाल नोवाग जोकुविच और डोमेनिक थीम पताईए तो याद रखे रफैल नडाल होगे कौन होगे? रफैल नडाल होगे इसमें और इस्पैनिश इस्टार खिलाडी है आपने देखा होगा ठेक है? नोवाग रफैल नडाल तुई आप लोग चलिए आगे चलते हैं हम लोग अंगला पुशन क्या है? किसने Italian Open Tennis Tournament 2021 में महिला एकल का किताब जीता है देखिए वो आपका पुरुष था यह महिला था दोनों को बड़े अच्छे से याद रखिएगा ठेक है? तो इसमें आपका E का स्वेतिक कैरोलीना पिलिसकोवा सिमोना हालेप नवभी ओसा का तो याद रखी E का स्वेतिक है अपका सही होगा और पॉलेन देकी है यह अंगला पूप्षिन है हमारे साबने कौन भारती है? मूल की महला अमेरिकी राश्टपती जो बाइडन की बरिष्ट सलाहकार निव्थ की गई है अमेरिकी राश्टपती है ना जो वाइडन नहीं राष्टपती बने है नीतु डेविड, राजबाला सीख, नीरा टंडन, वो ऐसी का जो सी तो याद रखी नीरा टंडन होगी इसमें क्या होई? नीरा टंडन होगी सहिकतरा जबेर के आगे बारे में सुने हो या नी सुने हो तो उसी की बात हो रही है इसकी राध्धानी वोसंक्तन डेसी है अब यह आपकी राष्टपती जो वाइडन है ठीक है? चलिए जब सबसे पहले लिखिश सम्मिदान की बात होती है तो अमेरिका का नाम तो आप लोगोंने सुना होगा हर साल विश से दूर संचार हर साल विश से दूर संचार दिवस कम मनाया जाता है विश से दूर संचार की बात हो रही है ए ओप्शन कहा रहा है 14 मही, 15 मही, 17 मही या फिर 18 मही किसको मनाया जाता है? तो याद रखे 17 मही को मनाया जाता है C option बिल्कु सही है दुनिया भर में विश्व दूर संचार दिवस मनाय जाता है और इसे 17 मई 1865 को International Telecommunication Union की स्थाफना की वर्षगाट को इस तरह से उसी की वर्षगाट पर यह मनाय जाता है International Telecommunication Union की स्थाफना की हुई थी उसी दिन यह मनाय जाता है कब भी 30 की स्थाफना 17 मई 1865 में इसका हेड़कोर्टर आपको Geneva Switzerland में देखने को मिल जाएगे तो इसका किसी आप लोग विख्याद रख सकते हैं चली आगे चलते हैं हर साल यानि की पिती वस अंतराश्टी संगराले दिवस कम मनाय जाता है संगराले दिवस की बात हो रही है अंतराश्टी है संगराले दिवस की बात हो रही है ए ओप्सन के रहा है 18 मई 19 मई 15 मई या पर 13 मई बताइए इसमें क्या लगाओगे तो मुझे रखता है कि आप लोगों न लगा दिया होगा अगर आपको आता होगा 18 मई देखिए अगर आप लोगों को आता होगा तो आप लोग मुझसे आंसर जानने के पहले ही मैं जब आंसर बताऊं उससे पहले ही आप लोग लिख दिया करें कमेंट वॉक्स में ठीक है 18 मई को दुनिया वर में अंतराष्टी संगरालाय दिवस मनाया जाता है और इंटरनेशनल काउंसिल और मियूजियम ने सबसे पहले इस दिन को मनाने की एक तरह से विचार किया था साल 1977 से इस दिन को मनाने की शुरुआ थोई थी और इस वर्स की थीम की बात करें तो संगरालाय का भविस पुनर कल्पना और सरक्षण इस बार की थीम रखी गई है इंटरनेशनल काउंसिल और मियूजियम की अगर बात करें तो 1946 में इसकी इस्तापना की गई थी फैरिस फ्रांस में इसका आप लोगों को मुख्याल है देखने को मिल जाएगा ठीक है चली अगले कुशन की तरह बढ़ते हैं हम लोग कौन बेक्ती सुझकी मोर्टर साइकल इंडिया के नए CEO बने है आप लोगों को ने चलाई भी होगी सुझकी बहुत अच्छी गाड़ी है इसमें उदित मेगवाल रियान खान सतोसी उचीदा राजिस तंबर तो याद रक्षी सतोसी उचीदा होई ठीक है इसमें CEO अपसन आपका बिल्कु सही है देखे सुझकी वोटर साइकल इंडिया लिविटेट की बात करें तो इसकी स्थापना 2006 में होई थी गुरू गराओ हर्याना में इसका गुरू गाओ हर्याना में इसका क्या देखने को मिल जाएगा मुख्याले देखने को मिल जाएगा चलिए ठीक है हर्यार्णा के बारे में कुछ बता दू यहां हर्यार्णा की बात हुई है किसकी हर्यार्णा की बात हुई है तो मुझे रगता हर्यार्णा के बारे में कुछ आपको बता देना चाहिए हमारा राज जैना हर्यार्णा के नहीं है मालू आप लोगों को इसकी राध्धानी क्या है अरियाना की चंडीगड यहां आपको 90 सीटे देखने को मिल जाएगी विदान सभाव में राज सभाव में 5 सीटे और लोग सभाव में 10 सीटे एक नवंबर 1966 को इसे राज बनाये गया था ठीक है चलिए आंके चलते इसमें आप लोगों ने लगा द बन चुके हैं बताएं राजन्द चोहन अर अरजन भुल्लर जीते सराना या फिर ग्यानेंद सींग बताएं कौन लगाओं इसमें तो याद रखिए इसमें आपके अरजन भुल्लर होंगे ठीक है क्या होगा बी ओप्शन अक्का बिल्कु सज़ रहेगा अगला कुक्शन ह की बताएं क्या होता उद्侏 मधू मख्की दिंवस कि बात हो रही है एंध्छन आप से क्या कह रहा है 17 मई बताईये रिफ्लेक्त क्या होगा तो 20 म मईø वोगा इसमेंस क्या होगा 20 मईध होगा में on होने वाले खत्रों से आगाय करने के लिए विस्मदुमक्की दिबस एक तरे से आपका मनाया जाता ए और याद रिखे पारिस्तिदी तंगतम है अगर इस्थे रखना ऐसे सही रखना है तो आप देखें सबका ये तरह से बरावर अधिकार है वो सबको बरावर अधिकार मिलना भी चाहिए आप देखते हम इंसान से जाना लालची कोई नहीं होता है महत्मा कंदी ने एक रुवा के कहा था अच्छा और उसका पिरियोग आप लोग निवन्द लेखते होंगे आंसर आइटिंग करते होंगे तब आप लोग जरूर उपयोग कर सकते हैं बता सकते हैं आप लोग कि देखे हमारे पास पितिवी पर इतने संसाधन हैं कि हमारी कि हम लोग दस घर बनाने की सूचते हैं तो यही सबसे ज्यादा और इस तरह का जानवरों में आप देखे पक्छियों में जो आपकी कीडे होते इनमें ऐसा कोई मद्भीर नहीं रहता है वो तो अपना वरावर एक तरह सी करतब निभा रहे हैं लेकिन हम लोग अपने मनाया जाता है और वी इंगेजड इस बार की थीम रखे गई थी याद रखिये हैं किस राज जी के पूरों मुखमंत्रि है जगनात पहाडिया का डेथ हो गई यारिक इनकी मौथ हो चुपी है कहांके थी आन्दिपदेश, राजस्थाथ, पंजाब, मंतिपदेश तो याद रखिए राजिस्थान के थे कहां के थे राजिस्थान के थे आप लोग बताईए राजिस्थान के वरत्मान मुखमंत्री कौन है भी जब आप लोग पढ़ रहे हैं से 1390 साल की यो मिम्रे में पाडिया साहब का नेधन हो चुका है और पहले दलित मुखमंत्री थे ये जरूर सब्द याद रखेगा पाडिया राजिस्थान के पहले दलित मुखमंत्री थे और 15 जन्वरी 1935 को इनका जनम हुआ था ठीक है और 6 जूल से 1980 से जुलाई 1981 तक 11 महीने राजिस्थान के सीम भी रहे थे और 1957 में सबसे कम उम्मर में सांसर बंने क्या इन्हें अउसर भी मिला हुआ थब ठीक है? वो सबाई इनकी सांसर जब बने थे तो इनकी उम्मर थी 25 साल 3 महीने लोकसभासदस बने थे और आप सभी जानते ही कि लोकसभासदस बनने के लिए आपकी उमर कम से जिरूर होनी चाहिए अधेक्तम की कोई बाद नहीं है, राजिस्थान आप लोगों को दिखाई दे रहा है, राजिस्थान के विबारे में अगर बात करें तो आप सभी को वालो होने चाहिए, राजिस्थान हमारा एक राज है, और राजिस्थान को राज बनाने की बात हो, या फिर इसके बारे में राध्धानी की बारत हो तो जैपुर इसकी राध्धानी है और राजिस्थान उन्डी सो उनन्चास में आ चुका था यहाद बिधार सवा सीटे आपको 200 देखने को मिल जाएगी, ठीक है? आगे हैं आपका गुश्चन कौन बेखती? पाकिस्तान की नए राष्टिय सुरक्षा सलागा निफ्थ किये गए हैं. जामित अहमत मुईद यूसूप आदिल फरुकी सिराज जमसेद और पाकिस्तान आप सभी जानते हैं कि हमारा पडोसी है और किस तरह की हैरकतें करता रहत हैं आप सब ही जानते हैं तो मुईद यूसूप यूसूप होंगे इसमें और आप देखें पाकिस्तान की राध्णानी कि कि बात करणे तो यहां की करेंसी पाकिस्तानी रुपिया है, 1947 में हमारे साथ आजाद हुआ इता है, हमारा ही सावगा करता था, 1947 में आपने देखा था, यह हमारे दो टुकडे हो गए था, एक पाकिस्तान बन चुका था, एक इंडिया, ठीक है, एसिया में ही यह, अंगला कुशन है हमारे साबने, हर साल यानी की पिती वस, अंतराष्ठी चाय देवस कम मनाया जाता है, अंतराष्ठी चाय देवस की बात हो रही है, चाय आप लोग पीते हैं न, आप में से किसको लथ लगी हुई है चाय की, बताईए आप लोग, तो 21 माई, 19 माई, 22 माई, 20 माई, 21 माई को मनाया गया है, यह साल 2019 में आपको बतादू, कि साइफ दराष्ठ की आप सभा ने हर साल 21 माई को अंतराष्ठी चाय देवस मनाने का पैसला किया था, ठीक है यह आप लोग, याद रखिए गा, चलिए आगे चलते हैं लोग, अंतराष्ठी चाय देवस के फाल को, अंतराष्ठी चाय देवस, चाय उत्पादक, एक स्टूडेंट होंगे तो मुझे लगता है कि आप लोगों के लिए चाय तरसे हत्यार होता है आपका, पिंराई, विजेन, किस राजी की दूसरी बार मुखमंत्री बने है पिंराई, विजेन, विजेन, किस राजी की, करनाटक, केरल, जारखन या चतिसगण, बताए किस राजी के बने है, एक के तो बने है, लेकिन किसके बने है, यह आप लोग उनको बताना चाहिए, केरल के है, किसके है, केरल के है, और केरल आप देखेंगे, दच्छन भारत में आपको एक राज देखने को मिलेगा, एक नबंबर 1906 में से राज बनाया गया था, यहां 140 सीटे हैं, राज सवा में सीटे हैं, और लोग सवा में आपकी 20 सीटे हैं, विधाल सवा में कितनी हैं, 140 है, इसकी राध धानी आप देखेंगे, तिरुव अनन्द पुरम देखने को मिलेगा, ठीक है, आगे है आपका, हर साल कितीवस अंतराष्टी जैब विवित्ता दिवस कम मनाया जाता है, अंतर 25 माई, 24 माई और 25 माई, बता ये, तो याद रखेंगे, इसमें से आपका क्या होगा, 22 माई, बी ओप्सना का, बिल्कु सही रहेगा, अंतराष्टी जैब विवित्ता दिवस मनाया जाता है, 22 माई को, ठीक है, और नौरोमी में 30 दिसमबर 1992 को जैब विवित्ता सम्मीलन आय जीत किया गया था, और जिसमें एंतराष्टी जैब विवित्ता दिवस मनाने का पैसला किया गया था, और जिसके बाद 22 माई को ये दिवस पहली बार मनाया गया था, लोग जैब विवित्ता बर्स की, अगर हम लोग थीम की बात करें, तो इसकी थीम रखी गई है 2021 के लीग 2021 ट्राफी जीती है, किस टीम ने महला चेंपियन लीग 2021 ट्राफी जीती है, वारसी लोना, चेल्सी, लियून, या फिर आपके देखिए, रोजन गार्ड, कौन होंगी इसमें, तो इसमें होंगी वारसी लोना, ए ओप्षन आपका बिल्कु सही रहेगा, अगला क्वेश अगला क्वेशन क्या है, बड़े जल्दी हम लोग नीचे आ गया, ऊपर बहुच चुके हैं, ठीक है, अगला क्वेशन हमारे सामने, पिसिद ब्यक्तित, सुंदरलाल बहु गोडा, बहु गोणा का डैथ हो चुकी है, इनकी मौत हो चुकी है, एक किस चीते से जरूरे हमारे में आप लोग चरूर याद रखें, आपका पुष्यस बनने की संभावना है, परियावडवित बिग्यानिक थे, या गड़तक थे या गायक थे, तो आप सभी को माल होगा कि परियावडवित थे, सुंदरलाल बहु गोडा, और आप लोगों ने देखा होगा, चिप आविरती नदी के किनारे बसे मरोडा गाउम इनका जिनम होगा था, तो ये भी आप लोग याद रखेंगा इनकी वारे में, इन्होंने कुछ किताबें भी लिखे हुई थी, धर्की, धर्दी की पुकाद, इंडियाज इन्वर्मेंट, ठीक है, तो ये भी आप लोग, चलि ये आंगे चलते हैं हम लोग, अंगला कुछ नहीं मारे समने, पितिवर्स यानि की हर साल विस्व कच्छुगा दिवस कब मनाया जाता है, कच्छुगा दिवस की बात हो रही है, कच्छुगा है तो आप लोगों ने देखा हुआ, अभी मैंने भोपाल बन विहार गूमने गया हुआ था, तो वसका आप लोगों ने वीडियो, लाइब वीडियो बनाया हुआ है, उसे आप लोग जाकर देखिए, भारत भर्मन की नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें कुछ आपकी इस तरह की कलास से मिलती रहेगी, गूमने जाएगे तो बना के जरूर लाएगे, ठीक है, तो हाँ बनो, देखिएगा, जरूर देखिएगा, अगर अच्छा लगे तो, ना लगे तो आपकी मरजी, 20 माई, 23 माई, 24 माई और 25 माई, तो याद रखे 23 माई होगा इसमें, क्या होगा, 23 माई होगा, विस्व कछुआ, दिवस की बात हो रही है आप देखिए, इसकी तसकरी की जाती है, और इसके लिए मानो देवित कई एक तरह से खत्रे भी है, पिदुसन का हो गया, समझे रहे हैं, सिकार का हो गया, तो ये भी कछुई के सरक्षण के लिए एक तरह से इसी मुनानेक की बात होई है, ये कछुआओं को बचाया जा सक ठीक है, चले ही आगे चले हैं, आप लोग बड़े, अगला कुश्चन है किस टीम ने है, ला लीगा लीगा टाइटल, 2020-21 का किताब जीता है, एफसी वर्सी लोना, एटलिटिको मेड्रेड, विलारियल एफसी, रियल सोसी डेड, तो याद रखें इसमें आपकी कौन होगी, एटलिटिको मेड्रेड होगी, ठीक है, वी ओप्सन आपका बिलको सही रहेगा, कुश्चन है हमारे साबने, किस राज्य की सरकार ने COVID-19 से अनात हुए, बच्चों के लिए मुख मंतरी वादसल योजना सुरू किया, किस राज्य की सरकार ने हाले में ही जो COVID-19 के कारण, आपने देखा है कि बहुत साए वच्चे अनात हो चुके हैं, जिनके या तो माता मा मर चुकी है, इस कुरोणा महाबारी में उनकी डेथ हो चुकी, या पिता की, या दोनों की हो चुकी है, तो एक किस सरकार ने की हुई करूना काल में अनात हुई बच्चों के लिए मुखमंतरी वात्सली ओजना की सुरुवाब की हुई है, ठीक है, इसे ओजना के तहट अनात बच्चों की आई, 21 वर्स होने तक उनकी भरन पोसन, सिक्षा रोजगार के लिए तिसीक्षार की वश्ता राज सरकार ही करेगी, अगर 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 विदान सब्सक्राइब बात करें, तो आप सभी जानते हैं, इसकी देहरादूर, इसकी एक तरह से राध्धानी है, बिंटर, और इसमें अगर हम लोग विदान सब्सक्राइब बात करें, तो 17 सीटें देखने कम लेगी, राज सब्सक्राइब तीन सीटे हैं और लोग सब्सक्राइब आपकी 5 सीटे हैं, कितनी 5 सीटे हैं, अगला कुश्यन है मरिसम ने, किसको मुनाको गरांड फिक्स 2021 रेस जीती हैं, किसने, मैक्स, वेर इस्टा फेन ने, लुईस हेमिल्टन ने, चाल्स, लेक लर्ट ने, लेंडो नोरिस ने, तो याद रखिए, इसमें मैक्स, वेर इस्टा फेन हैं, यह ओप्सन आपका दिल को सेज़ रहेगा, अगला फूशन हमारे सामने हर साल, यानि कि विती बस, भारत में राष्ट मंडल दिवस का मनाया जाता है, 21 माई को, 22 माई को, 24 माई को, राष्ट मंडल दिवस की बात हो रही है, आप लोग कर्फियोज मत पुईएगा, तो कम मनाया जाता है, 24 माई को, सी ओप्सन आपका, बिल्कुल सही रहेगा, यह तरह से, आप देखिए, इसे दिवस को मनाने का उप्देश यही है कि, एकता को इस्थावित किया जाए, माना होता को वड़ावा दिया जाए, राष्ट मंडल दिवस सुतंता की भावना निय है, उसे अशनुता की आधर्सों के लिए भावना की एकता का पिदिग भी है, वराष्ट मंडल, हमारी देश में देखिया, एक तरह से आप, कितना सुंदर था, या हर जाती के लोग मिलते थे, हर धरम के लोग, बड़े मिल जोल के रहते थे, हजारों साल को, पहले से रह र हिंदू, मुसलिम, इस जाती का, उस जाती का, पूरा भेदभाव एक तरह से आप देखे करना सुरू कर दिया गया, तो इसमें आप लोग क्या लगाएगे, 24 मही लगाएगे, ठीक है, चलते हैं, आंके चलते हैं लोग, कौन भारतिय मूल की छात्रा, ओक्सफोर्ट छात्त संघी की अध्यक्च बनी हुएं, जयमी दिशाइ, रस्मी छेन, रिया सींग, अन्वी भूटानी, बदाइए, तो याद रखे, आन्वी भूटानी होंगे, ठीक है, ओक्सफॉर्ट छात्रा संघी की अध्यक्च बनी हुएं, या आप लोग याद रखेगा, ओक्सफोर्ट उनिवर्सिटी के बारे में आप लोग ने सुना होगा तो उसी की बात हो रही है चलिए आगे चलते हैं हम लोग पहले कौन ब्यक्तिक केंदी है जाज भीवरो की नए नितेशक बने हुए हैं CBI के बारे में आप लोग सुने हैं आजकल आप देखिए CBI का एक तरह से जाच हो रही है यहां CBI का वो रहा है देखिए जाच एजनसियों का दुरुपयों आज से नहीं होता रहा है जब भी जिसकी भी सरकार रहती है वो इस तरह की एजनसियों का दुरुपयों करती है ठीक है राजिस चंद्रा महिस्तोमर सु बहुत जैस्वाल होंगे और अगर हम लोग केंद्री यह जाच व्यूरो के बारे में बात करें यानि की सीवियाई सेंट्रल व्यूरो अप इन्वेस्टिगेशन के बारे में तो इसकी इस्ताफना एक अपरेल उन्डे सो त्रेसट में हुई थी इसका हैटकॉटर आपको न्य दोस्त तो याद रखे डेविड वर वर्णिया इसराइल आप लोग समझ रहे हैं उसी की बात हो रहे है चलिए आगे चलते हैं अब लोग हम लोग किस देश के सहर अड्डू में भारत का पहला वाडिज दूतावास खोला गया है मताइए मालदीव स्री लेंका नैपाल भूटान तो याद रखिए इसमें मालदीव होगा हमारा पड़ोस ही है मालदीव जल के द्वारा उसकी सीमा लगती है अरब सागर हुआ आप देखते होगे माले इसकी राध्धानी है ठीक है अचलिए इन सभी देशों के बारे में बिस्तार से बात की हुई है तो आप लोग मैप को जरूर कबर कर लें मैप के नाम से प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसमें बड़े बिस्तार से हर देश की बारे में एस या पिसांत महासागर जो भी आपका आप लोग बूगोल पढ़ते हैं न तो विस्तार के बूगोल में आपको जो भी एक तरह से इस तरह का मैप का पार्ट होता है उसे हम लोगों ने कवर किया हुए तिक अगला पुश्य ने पित्ती बरस विस्ताराइड दिवस का मना जाता है विस्ताराइड ने अबस मना जाता है और पहली बार अबी स्थ थारएड दिवस साल दोजार आथ में मना जाता है अमेर्की थाइराइड ऐसोसीयेशन और यूरोपे थायरॉपे थायराइड के तों लोगों को जागरूप करने के लिए तरह से इसे मनाय गया था यह आप लोग याद रखेगा थायराइड आप लोग ने एक तितली के याकार की गरंती भी देखे होगे एंडोक्राइन गरंती हार्मोन बनती है चल यह आगे चलते हैं हम लोग मुहाली हौकी स्टेडियम का नाम बदल कर किन के नाम पर रखा गया है मेजर ध्यानचन बलवी सिंग सेनियर अजीत पाल सींग केडी सींग तो याद रखे बलवी सींग सीनियर के नाम पर बलवी सींग सीनियर के नाम पर मोहाली हौकी स्टेडियम आपने देखा है जब से नई सरकार आई हुई है तो नाम बदलने का काम बहुत हुआ है चंडीगड में देखने कुमले का साइदी अगर बलवी सिंग सीनियर की बात करें हम लो तो 10 अक्टूबर 1925 में इनकी डेथ हुई थी इनकी 25 में 2020 में इनकी डेथ हो गई थी पदम स्री भी बलवी सिंग्ल सीनियर को मिला हुआ था चलिए कर आगे बढ़ते हैं अब दूसरी सरकार आएगी फोर बदलती रहेगी इस तरह के बदलती रहते हैं कौन एस जी इने से सर्वोच सम्मान पाने वाले पहले भारती ये डॉक्टर बने हैं कौन एस जी इसे सर्वोच सम्मान पाने वाले पहले डॉक्टर बने हुए है ए है एस बिजयपाल भी कह रहे है आरपी वर्वा डी सी है आपका डी नागेसोर रेटी और डी कह रहा है आपका टी गुन राज सिनहा तो याद रखे डी नागेसोर रेटी होंगे इसमें अमेरिकल सोसाइटी फोर इसे क्या कहते हैं गेस्ट्रो गेस्ट्रोन टेस्ट्रिनी नल एंडो एंडोस कॉफी तीस दिसम्बर उन्नी सटालीस को इसकी इस्थाबना की गई थी तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं अमेरिकल सोसाइटी ओफ गेस्ट्रो इंडे इंटेस्टाइनल एंडोस्कोफी ठीक है इन्हें पुरुस्कार रहे हैं ने पिसिद्र रोल्फ वी सेंडर पुरुसकार दिया गया है आपको बता दू एस जी इजी आई एंडोस्कोफी की दुनिया में सी संस्ताओं में से एक है रोल्फ वी सेंडलर अवार्ड दरसल पितिश्टित क्रिस्टल अवार्ड में सर्वोसेडी में आता है जिसका नाम डॉक्टर सेंडलर की नाम पर रखा गया है जिन्हें आप लोग गयिश्ट्टो कोफी का जनक भी मांगते हैं यह सांगे हैं कौन भारतिय मूल के वीद्धिति-अएक का महान निदैक क्या वार्डिज्य विभाग की महान निदीशक नियूक्त किया गया है तो याद रखिए अरून बैंक रभ प्रमन होंगे इसमें अंगला गूशन है हमारे सामने कॉल बेक्टी अमेजन के नए CEO न्यूप किये गए हैं अमेजन आप लोग देखते हैं आप सॉपिंग करते रहते होंगे तो आपको मालू भी होगा टी फोड मौंजे एंडी जेसी लूसो एंडू कीको वर्ड तो यादर के एंडी जेसी होंगे इसमें और अमेजन के बारे में आप सभी को मालू हो रहे चाहिए इस केस्ता अपना 5 जुलाई 1994 में की वे थी बॉसेंग्टन DC में इसका बुख्याल है देखने को मिलेगा बॉसेंग्टन USA में ठीक है किस भारतिय को सामाजे के विख्यान के छेत में इस्पैन का सर्वोच पुरुसकार मिला हुआ है इस्पैन आप लोग जानते हैं उसी की बात हो रहे हैं यूरोप के दच्छेड पक्षिम में एक देस्ट आपको दीखने को मुलेगा त्रवीन खंडा आसी चोगी या फिर रवेज राउ अमरेसेंट तो यह अमरेसेंट को मिला हुआ है और अमरेसेंट के बारे में आप सभी जाने ते होंगे कौन है अर्थ सास्त्री है इनका जनब तीन नमंबर 1933 में हुआ था नोबल फुरुस्कार भी मिला हुआ है आपको मालू होन अच्छी है अंगला पूश्यन है हमारे सामने वसर वसर अल असद किस देश की लगातर चौतरी बार राश्टपती बने है सीरिया के बने है यह आपको देखने के मिलेगा कहा अभी काम हादी में ठीक है सीरिया बहुत इस्तिती रहती बुरियर सीरिया की आप लोग सुनते रहते हैं दविस्त की इसकी रादधानी है ठीक है चली अंगला कुश्चन है इसमें क्या लगाओगे सीरिया बियो अपसन आपका बिल्कुस है एक केंद सरकार ने किसे मिनिश्टी आफ कॉमर्स के नए उस्टी के रूम में निवक्ती दिए गया है बताईए केंद सरकाने किसे मिनिश्टी आफ कॉमर्स के नए OSDK रूम में निपती मिली है जलच सिंग्तर पाटी आरगी सकसे न V, V, R सुबर मन्यम और D में कह रहा है S के भूसन कौन होंगे इसमें तो याद रखे B V, V, R सुबर मन्यम एक V, V, A ऐसा है तो याद रखे वडिज और उद्धिव मंत्रा ले चलिए आगे चलते है क्या कह रहा है आप से किती बर से यानि कि हर साल विस भूंक दिवस कम मनाया जाता है आप समी जानते हैं कि बहुत सारे लोगों ऐसे भी हमारे देश में भी ऐसे हैं कि जिनके पास दो वक्त की रोटी खाने की भी लाले बड़े हुए तो आप समझ सकते क्या इस्तिती है 28 माई को 25 माई को 22 माई को 26 माई को और आप देखते हैं एक तरफ इतना खाना वरवात किया जाता है तो आप लोग इसकी कम से कम आप लोग तो पड़े लिखे हैं तो आप तो इसकी कीमत समझा करिएगा ठीक है तो यह आपका कब 28 माई को मनाय जाता है और एक तरह से आपको बता दू कि दुनिया भर में जो भुकमरी से गरसित लोग है इनके बारे में जागरूपता पहलाने के उद्दे से एक दिन को मनाय जाता है 2011 में इससे एक तरह से आप देखें इसकी सुरुआ थी थी और इस साल की अगर थीम की बात करें विसाई की बात करें तो एक्सिस एर्स हंगर इसका थीम रखी गई है तो आप लोग जरूर याद रख पाएगे अगला क्विश्यन है हमारे सामय किस देश टरसांग को सबसे कम समय में फतय करने वाली महिला बनी होई है यह घूल कॉंग कॉंग की है चीन की है चार की चाड की है या वीज़ियम का की है पतने के ही और Kyrie मांन्ट अवरिस्द के मारें बात करें, तो आप सबी जानते हैं, कि सबसे दुनिया की सबसे उची, चोटी है, मांन्ट अवरिस्ट, इसकी उचाही आपको 8848 में बिल जाएगा, तो मुझे लगता है, हिमायने नहीं रखता हूं नैपाल में आपको देखने कुम लेगा ऐसी, नैपाल में से आप लोग सागरमाथा की नाम से भी जानते हैं, देव गरी के नाम से भी जानते हूँगे, दुनिया के सबसे उचा परवस्थे खरे एक तर ऐसी, हिमालाय में, ठीक? और Hong Kong के बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि Hong Kong आपको China कहता रहता है कि हमारा देश है यह लेकिन आप देखते हैं हमारा हिस्सा है लेकिन आपको देखने कुम लेगा कि Hong Kong में आपको लोग तंदे देखने को लेगा आप चाइना में आप सभी जानते हैं क्या इस्तिती है पिती बर्स हिंदी पत्यकारता दिबस का मना जाता है देखें अब पत्यकारता की जहां बात होती है तो बड़ा negativity आने लगती है दिमाग में क्या हालत भी है पत्यकारों की आप सभी जानते हैं 28 मही, 29 मही, 30 मही, 31 मही तो याद रुखिए 30 मही को मना जाता है कब 30 मही को मना जाता है और आपको बता दूँ कि एक दिन इसलिए मना जाता है कि आज से आप देखेंगे लगवग 195 बर्स पहले, तलकत्ता में हिंदी का पहला अकवार शुरू हुआ था एक तरह से उसी कियार में उदंत मार्तंड शुरू हुआ था और कानपूर के एक निवासी थे पंडिजुगल की सुकुल या सुकल इनके द्वारत तीस मही उन्निस सो माकरी तीस मही 1826 में ओधन्त मार्तंड की सुरूआत किया था इसकी पेकासन किया हुए था प्रेक्तर से उसी के लिए मनाए जाता है ठीक है आंगी चलते हैं लोग और हर साल विस्ट तमाखू दिवस। यानि की विस्ट तमाखू निस्लिबस से कं मनाए जाता है आप देखें बहुत सारी लोगों की तमाखू के णरμ भी टैथ होती है तमाखू आपदेखते हैं कई लोग खाते रहते हैं उनका मन ही नहीं नहीं एक जून, 31 मई, 29 मई, 2 जून, तो याद रखे, 31 मई को बना जाता है, यह कुश्चन से भी आपको बता दो, कई बार पूछा जा चुका है, और इस बार कि अगर हम लोग से थीम आप से अगर कभी पूछता है, तो याद रखे, commit to quit, इस बार की थीम में रखी गई, यानि की चोड़ने के लिए पिती बत है, ठीक है, तमागों चोड़ने के लिए तिपी बत है, और तमागों से आते हैं कि कई गंबीर और जानलेवा बीमारियां भी हो सकती है, जिर में फैपनों में cancer, लीवर cancer, मुह का cancer, कोलन cancer, गरभासायक का cancer, रेट्टाइल डिस, फंक्सन, हिद 2021 चेंपियन सिम लीग का किताब जीचता है, लिवर्पूल FC, चेल्सी FC, और FC Barcelona, मैंचेस्टर सिटी, तो याद रखें इसमें आप लोगों का होगा, चेल्सी FC, ठीक है, क्या होगा, बी ओप्सन आपका, बिल्कुछ सही होगा, कौन UAE का गोल्डन वीजा पाने बाली पहली भारती अभिनेता बने है, सुनी सेटी अजय अक्षा कुमार, रणवी, कपूर, संजय अधत, तो याद रखें संजय अधत होगे, इसमें कौन होगे, संजय अधत के बारे में आप लोग पढ़े होगे, संजय अधत, बॉलीवूर की अभिनेता है ना, तित्थम भारती निवेश कर रहे हैं, ठीक है, और आपको बता दो, दो किसम का गोल्डन भी जा हुता है, एक दस साल के लिए दिया जाता है, एक पांस साल के लिए, कैन सरकारने के लोगों को पिसीचित करने के लिए यूबा, तिधान मंत्री ये उजना सुरूख लिए है, लेखकों, डॉ बटरों, लेखकों, बिग्यानिकों, पत्तकारों, तो याद रखी, लेखकों को, किसे लेखकों, आप भी लेखक हैं, तो आपको भी, उच्छे सिक्षा विवागने यूबा, लेखकों को पिसीचित करने के लिए पिधान मंत्री यूजना की सुरूख की हुई है, ठीक है, यूगा पिधान मंत्री यूजना, और आपको बताती कि यूगा और नवोधित लेखकों, यानि कि 30 वर से कम आईउ के जो लेखक हैं, उन्हें एक तरह से पिसीचित किया जाएगा, ठीक है, और इसका उदेश है ही, पढ़ने लिखने उपस्तक संस्किती को बढ़ावा मिल सके, किस राजी की सरनायन ने COVID-19 के कारण अनाथ हुए बच्चों के लिए मुखमंत्री सिसु, सेवा, यूजना सुरू की हुई है, अपने अब को बताया हुए है कि COVID-19 महामारी ने बहुत नुखसार पहुच रहा है, किसी कि तो परिवार चीन ने पूरी तरब से, तो किस राजी की सरनायन ने COVID-19 के कारण अनाथ हुए बच्चों के लिए मुखमंत्री सिसु, सेवा, यूजना सुरू की हुई है, असम राजिस्थान, बड़ीपूर, तबिलनाडू की, याद रखिए असम होगा इसम होगा, असम सरकार ने, और इस यूजना के अनुसार अविभ या फिर संस्थानों में भेजा जाएगा, इसका खरण भी सरकार उठाएगे, अच्छी पहल है, फिर भी कह रहा हूँ कि देखिए, अगर इसे सही से लागू होता है, तो मुझे लगता है बहतर है, और नहीं होता है, तो हजार यूजनाय बना लीजे, कोई मतलब की नहीं किस राज्य सरकार ने COVID-19 के कारे अनात हुए बच्चों के लिए मुखमंतरी COVID-19 बाल कल्यान यूजना सुरू की है, हरयाना, मदपिदेश, पंजाब, बिहार, तो याद रखे, मदपिदेश ने की हुई है, लेकर आपको बता दो, देखे, ये जो भी है यूजनाय, इन्हे आपनों के याद रख लिए, क्योंकि COVID-19 माहारी ने बहुत प्रवाविट किया हुआ है, तो मुझे लगता है, कुश्चन इसे पूछे जाने की संभावना भी रहती है, मदपिदेश सरकार ने मुखमंतरी COVID-19 बाल कलने आड़ी उजना सुरू की हुए, और इसके उजना के पड़ाई का खर्चावी सरकार उठाएगी, सरकार ने अब तक मदपिदेश में ऐसे कुल 325 बच्चों की पहचार उस सबय कर ली थी, ठीक है, और इस योजना के तैत उन बच्चों को कवर किया जाएगा, जिनके माता पिता की मौत 1 मार्च 2021 से 30 जून 2021 से वीच हुई थी, ठीक है, आंगे भी जनकी हुगी, उन्हें भी देखा जाएगा, अब आती है मत्पिदेश के बारे में कुछ पॉइंट आपको बता देता हो, बना आप लोग कहेंगी, मत्पिदेश वाली कहेंगी कि हमें हमारे बारे में कुछ नहीं बता है, तो 1 नमबर 1956 को मत्पिदेश राज़ी का गठन किया गया था, और आपको एग बात और बता दू, कि जब तक 36 गण मत्पिदेश का हिस्सा हुआ करता था, तो छेतफल में सबसे बड़ा राज़ी था मत्पिदेश, लेकिं 36 गण सन 2000 में मत्पिदेश से अलग करके, अलग राज़ बना दिया गया था, त और यहां आप लोगों को बिधान सबा सीटे 230 देखने को मिल जाएगी, राज़ सबा में 11 सीटे, लोग सबा में 29 सीटे आपको देखने को मिल जाएगी, तो यह आप लोग, और मत्पिदेश का उच्च न्याले, उच्च न्याले कहा है, जवनपूर में, इसकी खंड़ पी अच्छे से इंज्वाय करते रहे हैं, और जब भी आप लोग पेपर देने जाते हैं, तो उस समय भी आप लोग इन्हें देख के जाये करिएगा, तो माई के बाद आप जून महीने में मिलते हैं हम लोग, जून महीने की सभे जो भी करेंट की घटनाय रहेंगी, उनसे जो हम लोग बात कर रहें थे आपकी मंतली करेंट अपेस के बारे में, और आप सभी लोग उने देखा होगा, अभी तक हम लोग पांच महीने का करेंट अपेस कवर कर चुके हैं, पांच महीने में आपकी जो भी घटनाय घटी हुई हैं, उनसे संबंदित आपकी परिक्छाओ के लिए किस तरह के कुश्चन्स बन सकते हैं, उन सभी कुश्चन्स को हम लोग ने कवर किया हुए है, और याद रखिए किलासे थोड़ी बड़ी हो रही है, टाइमिंग जाना लग रहा है, क्योंकि आप सभी को मालू होगा, अगर आप लोग देख रहे हैं, कि इसमें हम कुश्चन्स बन सकते हैं, कौन-कौन से कुश्चन्स बन सकते हैं, और याद रखिए, इस अभी कवर किया रहे हैं, पिलासे आपकी स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो, जिसमें MPPSC, UPPCS, बिहार, राजिस्थान PCS, 36गर PCS, या फिर आप देखते हैं, कि आपका सिबल सर्विस में इस तरह की कुश्चन्स आते हैं, या फिर आपकी सेंटरल के और भी एकजाम होते हैं, या फिर आप देखते हैं कि आपके स्टेट लेवल पर भी कई तरह के एकजाम होते हैं, जिसे आप देखिए, पुलिस होके हो गया, दरोगा, या टीचर वर्ती हो जाती है, पोस्ट ओपिस होके होते हैं, बन विवाग के होते हैं, तो इसमें भी आप देखिए, इस तरह की कुश्चन्स आती रहते ह हैं, ठीक है, और इसके लिए आपकी एक मंतली Current Affairs 2021 के नाम से playlist सूची बना दी गई है, उस पे सभी किलासे आपकी डली रहेंगे आपको, चलिए तो इसे भी हम लोग विस्तार से ही बात करेंगे, इस किलास को भी, और इसमें पहला कुश्चन्स हमारे सामने हैं, किती वर्स, विस्त दूद, दुख्द दिवस कम मनाया जाता है, आप लोग दूद देखते हैं न, उसे एकी बात हो रही है, विस्त दुख्द दिवस या दूद दिवस कम मनाया जाता है, एक जून को, दो जून को, 31 मई को, 30 मई को, बताईए आप लोग, कम मनाते हैं, एक जून को मना जाता है एक जून को दुनिया भर में क्या मुनाते हैं वर्ल्ड मिल्क डे ठीक है यह आप लो इसे इसे मनाने का उद्देश यही होता है कि बिस्ते दोग देवस को मनाये जाने की सुरूआ 2001 में हुई थी और दूद को डाइट में सामिल करना एक तरह से इसका उद्देश और तो सयुक्त राष्ट ने इसकी सुरूआत कप की थी 2001 में की थी अब आप लोग कहेंगे कि सयुक्त राष्ट के बारे में कुछ बता दीजे और इसमें आप देखेंगे UN की बात करें तो United States United Nations की तो इसकी स्थापना 24 सक्टूबर 1945 में हुई थी इसका हेड़क्वाटर आपक आप लोग फूड एंड एग्रिकल्चर और्गिनाइजेशन के नाम से भी जानते हैं इसकी स्थापना सुलेक्टूबर 1945 की कही थी और इसका हेड़क्वाटर आपको रॉम इटली में देखने को मिल जाएगा और आप लोगों को एक बात और यहां बता देता हूँ कि देख आपको दो तीन कुष्टन्स हर साल देखने को मिल जाएगे और आपके सभी संगटनों को मैंने कवर किया हुआ है तो महत्पूंड संगटनों के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसमें जाकर आप लोग देख सकते हैं चलते हैं आगे चलते हैं लोग चलें यह पर्यावन पोशन के साथ डेरी चेत में इस थिरता इस बार की थीम रखी गई थी 2021 की ठीक है अंगला कुक्षिन है हमारे सामने किस देश के पूर पिधानमंतिरी रहे पॉल इस लूटर का 92 बर्स की उम्र में नेधन हो गया यानि कि इनकी डायत हो चुकी है इसमें पहल अगर हम लोग डैनमार्क की बाद करें तो आपको मालूपन चाहिए कि इवरोब में पढ़ता है इवरोब महाधी में इसकी राध्धानी आपको देखने को मिलेगे कोपन कोपन हैगन है इसकी राध्धानी ठीक है और यहां एक तरह से राजशाही चलती है ठीक है तो इसमे यह लाख आपनों याद रख सकते हैं अंगला कुश्चन हमारे सामने कौन बैटती है भालतिय उद्ध्योग परिसंग यानि कि CII के नए अध्यक्च बने हैं किसके भालतिय उद्ध्योग परिसंग की बात कर रहे हैं इसमें पहला ओप्सन कह रहा है आपसे संजीब सी करा है टीवी नरिंदन और डी करा है एन के आचारे बताई इसमें से क्या लगाओगे कुछ लगाओगे भी या नहीं तो याद रखी इसमें आप लोगों को लगाना है टीवी नरिंदन ठीक है यानि कि C आप्सन आपका बिलकु सही रहेगा और अगर हम लोग इसके बार बालती है उद्योक्स परिसंग है तो इसकी स्थापना कब हुई थी 1895 में ठीक है और इसका हेड़क्वाटर आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा अंगला कुक्षन हमारे सामने कौन बैक्ती असम राइफल्स के 212 महानेदेशक की रोब में निउक्त किये गए है कौ अरवेंद कुमार सिंग, रवेंद सिंग, गुएल, असोग परताब जैन, फिदीप चंदन, फिदीप चंदन नायर तो इसमें आप लोगों को याद होने चीह है पिदीप चंदन नायर होंगे यानि कि आपका डी ओप्सन बिल्कुल सही रहेगा असम राइफल्स की अगर ह मेगाले में देखने को मिलेगा ठीक है असम राइफल्स का चलिए आगे चलते हैं अप लोग पिती वर्स यानि कि हर साल बैस्विक अभीभाबक गिलोवर्डे ओपरेंट्स कब मनाय जाता है हर साल बैस्विक अभीभाबक दिवस कब मनाय जाता है 31 मई को या 1 जून को या 2 दो जून को तीन जून को तो बताइए एक जून को मनाया जाता है बैस्विक अभी भाबक दिवस की बात हो रही है इसके बारे में अगर कुछ पॉइंट और आपको बताया जाएं तो इसे एक तरह से मनाने का उद्देश क्या है सबसे पहले तो आप लोगों से यही पूछ लेता है कि एक तरह से आप देखी परिवारों के वलीदानों की सराहना करना और उनके प्रयार और इसने को सुविकार करने के लिए परोसायत किया जाता है और साल 2012 में सभी माता-पिता को सम्मानित करने के लिए इस दिन को चुना गया था और इस बार कि अगर हम लोग थीम की बात करें तो दुनिया भर में सभी माता-पिता की सराहना करें इस बार की ठीम रखी गई थी एक बात और आप सभी जाते मुझे लगता है कि देखें अगर दुनिया में अभी कोई अगर रिस्ता बच्चा हुआ है और किसी रिस्ते में अगर वफादारी आपको देखनी हूँ सही में रिस्ता निवाना देखना हो तो वो आपका परिवार है आपके माता-पिता है मुझे ली लगता है कि इसके बाद आप देखिए दुनिया में कोई आपसे रोस्त दोस्ती करता है या आपसे जुड़ता है तो वो अपने किसी मतलब के साब apostा जुड़ता है वैस्विक अभीभावक दिबस मनाए जाता हैं। अंगले कुश्षण की तरफ रोगब बढ़ते हैं क्या करा है कौन व्क्ति राष्टिये माना उधिकार आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं कौन व्क्ति हाल में ही राष्टिये माना उध्यकार आयोग के नए अध्यक्च बने है राजिंद कुमार गुपता अजी सिंग चंदेल राम कुमार मिस्वाब अरुन कुमार मिस्राब बताएए कौन होगे अरुन कुमार मिस्रा होगे कौन होगे अरुन कुमार मिस्रा होगे D option आपका बिल्कुछ सही रहेगा अगर हम लोग राष्टी अमाना उदिकार आयोक की बात करें तो इसकी स्थापना 12 एक्टूबर 1993 में की गई थी और इसका headquarter आपको देखने को मिलेगा निव दिल्ली में कहां देखने को मिलेगा निव दिल्ली में चलिए आंगे चलते हैं हम लोग अंगला कुक्षिन हमारे साबने कौन बैक्ती भारती नौसेना के ओप पिरमुक बने हैं भारती नौसेना की बात हो रही है आसीज खन्ना, रावनीच सींग, रमेश प्रिजापती, सुभाष जीला तो याद रखे रहनी सींग, इसके होंगे, भारती नौसेना की अंगला कुक्षिन है हमारे सामने इसाग हर जोग इजराइल के कौन से नए राष्टपती बने कौन से नंबर के हैं, तो याद रखे ग्यारवे नंबर के हैं किस नंबर के हैं 11 नंबर के हैं और इजरायल के बारे में अगर हम कुछ बात करें तो इजरायल राष्ट दश्चिर पश्चिम एसिया में इस्तित एक देश है या दश्चिन पूर भूमत्द सागर की पूर चोर पर आपको देखने को मिलेगा ठीक है वह इसकी राध्धानी दावा है एरूसलम ठीक है एरूसलम सुना है उसी वही है इसकी राध्धानी चलिए अंगला कुछ ने हमारे समने हर साल विस्व साइकल दिवस कम मराय जाता है और आप देखिए साइकल चलाने के कई फायदे भी रहते हैं पता है आप लोगों को एक तो सबसे बड़ा फाय जून 3 जून या 4 जून को कम मना जाता है तो याद रखिए 3 जून को मना जाता है इसमें आपका सी आप्सन विल्कुल सही रहेगा और इस दिवस को 2018 में सविक्तराश्ट महसावाने 3 जून को विस्वस वाई साइकल दिवस के तोर पर घोसित किया था ठीक है तो 2018 से सुरू Interforce Cellular Molecular Biology के नए तिरमुक बने हैं इसमें पहला आप लोगों से क्या कह रहा है पहला कह रहा है आप से डॉक्टर जावर सिंग्ग, डॉक्टर रीटा चोहन, डॉक्टर विनय नंदी कुरी और डॉक्टर हसित जाना बताई इसके बारे में कुछ तू याद रखी इसमें आपके होगे डॉक्टर विनय विनय नंदी कुरी ठीक है और इसमें आपका C option बिल्कुछ सही रहेगा और 1977 1997 में इसकी स्थापना हुई थी 1977 में चली आगे चलती हम लोग कौन बैक्ती भारत में मैसेजिंग एप वाट्सप की सिकायद अधिकारी बने हैं वाट्सप आप लोगों में से कहीं लोग चलाते भी होंगे कौन है इसक में तो याद रखे पारेश बीलाल होंगे इसमें बाट्सप आप लोगों ने सुना है बाट्सप के बारे में जानते हैं या नि जानते हैं तो उसी बहुत सम मेसेंजर की बात हो रही है आगे हमारा कुश्शन किस देश की पूर पिधान मंतरी अनुरुद जगनात का 91 वर्स की उम्र में नेधन हो चुका है डैथ हो चुकी इनकी सिंगापूर के थे स्रीलंका के थे या फिर मौरीसस के थे या नियापाल के थे तो और आप सभी को मालू होना चाहिए कि मौरीसस कहां है मौरीसस गडराजी की बात करें तो अफीकी महादीप के तटके दच्छिनपूर में लगबग 900 किलोमीटर की दूरी पर हिंद महासागर में और मेडा कासकर की पूर में आपको इस्तित एक दूइपी है देश देखने क के बारे में हम लोगोंने बात की हुई है जब आपका विस्त का भूगोल पढ़ा थी पढ़ रहे थे उस समय हम लोगोंने मैप का सहारा लिकर सभी देशों के बारे में बताये था भूगोल में आप देखते हैं जो मैप का पार्ट होता है उससे इस अपको कबर कर चुका देख लिजेगा इसमें मौरीस से लगाओगे पिती बस विस्त परियावन दिबस कम बनाया जाता है और आपको मालू होगा कि ये बड़ा ही सरल कुष्टन्स है लेकिन कई एकजाम में इक कुष्टन्स बन चुका है पहले भी और बनता रहेगा ठीक है तो इसमें आप को मालू होगा क्या होगा मालू होगा और आपको बता दू कि इसे मनाने का उद्देश यही है कि परियावन और पिदूसन से हो रहे जो नुकसान हो रहा है इसके पितीक लोगों को जागरूप किया जाए और इसे मनाने की सुरुवात 1972 में हुई थी ठीक है और परियावन खुरूरा की और हम लोग थीडिग भी की बात करें विश परियावन देवस 2020 की डिया तो इकोसरूरे न balance यानि कि पारिश्थिति की तंती तंत बहाली इसमार की क्या रखे गया वो क्या क्या रखीगां जैत थीम रखी गए ठीम ठीम ठीक है पारिश्थिति की तंत की बहाल कि नए वाइस चीप बने है बताएए सुरेश कुमार चौधरी राजन पिसाद दीरज मुकेश सिंग जजर और विबेक राम चौधरी तो याद रखे विबेक राम चौधरी होंगे D option आपका बिलकुँ सही रहेगा D option के सार रहेगा बिलकुँ सही रहेगा किसने बर्स 2021 का अंतराश्टी वुकर पुरुसकार जीता है अंतराश्टी वुकर पुरुसकार की बात हो रही है इसमें ए उप्सन आपसे कह रहा है डेविड डियोप डेविड डियोप एलेक्स जोसेप हैरी बेडियोप और केलोप फार्कियन सन तो याद रखी इसमें डेविड डियोप होंगे और इसकी बात करें तो आपको मालो होना चाहिए 2005 में पहली बारे दिया गया था मैन वुकर पुरुसकार तो ये भी आप लो अंग्रे जीबासा में जो आपके उपन नयास पिकासित किये जाते हैं उसी में एक तरह सी दिया जाता है और बुकर पुरुसकार की अगर हम बात करें तो ये बुकर पुरुसकार पहली बार 1970 में दिया गया था चलिए आगे चलते हैं अंगला कुश्चन है किस सरकार ने आर्थिक रूप से कमजोर विध्यारतियों के लिए अनूप पुरेती, कोचिंग योजना सुरूप ही हुई है और याद रखे इस तरह कि आपकी कोई सेंटरल से कोई योजना आती है थरिया आपकी स्टेज की कोई योजना रहती है यह आपकी परीक्षा की दिरिश्टी से बहुत ही मत्हूर रहती है आपकी परीक्षाओं पर काफी कुश्चन साते रहते हैं तो यह पंजाब किया है राजिस्थान की है हर्याना की है या केरल की है बताइए याद रखे कहां की है आपकी राजिस्थान की है कहां की राजिस्थान की है और जो राजिस्थान राजिस सरकार ने आर्थिक रूप से कमजोर SCST और अती पिछड़े वर्ग के विध्यारतियों के लिए मुखमंत्री अनुफिर्टी कोचिंग यह उजना का सुभारम किया है और आपको बता दूँ कि इस यह उजना से हर वर् राजिस्थान के हैं तो आप लोग भी पढ़ सकते हैं अगर हम राजिस्थान के बारे में बात करें तो आप सभी कुमाल होगा राजिस्थान की राधानी क्या है जैपुर और यहां आपको बिधान सभा में 200 सीटें देखने को मिले जाएगा वर्टमार मेहा की मुकमंत्री कौन है असोग गहलोद और राज्य सभा में 10 सीटें हैं लोग सभा में 25 सीवे हैं और आप सभी कुमाल होगा कि छेतफल में सबसे बड़ा राज्य है राजिस्थान और आपको बताना है कि छेतफल में सबसे छोटा राज्य कौन सा है आप लोग नीचे लिखिएगा अंगला कुष्यन है भारती मूल के ब्यक्ती विस्थ बैंक के सेक्षिक सलाकार बने हैं कौन है वरुन देव से सौधिया टिपिंद कुमार स्वामी कुमार स्वामी पियूस चेतरवेदी रंजी सिंग दिसाले तो याद रखिए इसमें रंजी सिंग दिसाले होंगे अब आ आप सभी को माल होना ची जुलाई 1944 में इसकी स्थापना हुई थी विस्थ बैंक की और वासेंग्टन DC USA में इसका हैटक्वाटर आपको दिखने मिल जाएगा अंगला कुष्यन है वारे सामें हर साल पिती वर्स खाद सुरक्षा दिवस कम मनाया जाता है हर साल विस्थ विल्कु सही रहेगा और इस दिवस को मनाने का उद्दे सही रहता है कि लोगों को सुरक्षित और पोष्टिक भोजन के पिती ज्यागरो किया जाए और विस्थ खाद सुरक्षा दिवस 2021 की अगर हम लोग थीम की बात करें तो इसकी थीम रखी गई है स्वस्थ कल के लिए आज का सुरक्षित भोजन रखी गई है और साज जून 2019 को पहली बार ये मनाये गया था इसे सही उक्तराष्ट महासावाद द्वारा दिवसंबद 2018 में खाद और किसी संगठन की सहयोग से से अपनाये गया था तो ये आप लोग याद रख सकते हैं अंगला कुष्टे ने कौन बैकती पैटॉलियम और प्राक्तिक गेस्ट नियामक बोड की अंगले अध्यक्ष बने हैं बताइए क्या वूच रहा है आपसे पैटॉलियम और प्राक्तिक गेस्ट नियामक बोड के अंगले अध्यक्ष यानि की नए अध्यक्ष कौन बने है इसमें A option कहा रहा है रंजन कुमार गो स्वामी दूसरा है संजीब नंदन शाह है C कहा रहा है अजीत पाल सिंभा D कहा रहा है जितिन कुमार लोखंडे तो इसमें याद रखी संजीब नंदन सहा है होंगी B option आपका बिलकुँ सही रहेगा B option कैसा रहेगा बिलकुँ सही रहेगा इसमें अंगला कुक्षान है मारे सामने Patti verse 200 महासागर दिवस कब मनाया जाता है 200 महासागर दिवस की बात हो रही है A option इसमें क्या कह रहा है 3 June तो कब मनाया जाता है बदाईए कुछ तो इसे मनाया जाता है आठ जून को, भी ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा और एक तरह से आप देखिए समुद्र को यानि की महासागरों को साब सफाई की प्ति लोग ज्यागरूक रहे हैं इसी उद्दे से मनाए जाता है और इस साल के अगर हम लोग थीम की बात करें तो महासागर में मौझूद लाइफ और लवली होड से जुड़े तक्तों के बारे में आम जन तक जैनकारी पहुचाना थीम रखी गई ठीक है और आपने देखा है कि पूरी दुनिया में प्रोटीन और बलद कराने का सबसे बड़ा जगिया है क्या यही और क्या किसकी बात कर रहा हूँ मैं महासागरों की आप देखिए हमारे पास एक तरह से आप देखेंगे कि बहुत सारे क्या है महासागर है और हमारे देखिए हमारे पास पानी की कोई कमी नहीं है बस आप सभी जानते हैं कि देखिए पानी वो पानी है जिसे हम लोग उपयोग नहीं कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं उपयोग नहीं कर सकते हैं और आठ जून 1992 को रियो डी जिन्रो में गिलोबल फॉरम में पिस्ताविद किया गया था पहली बारे और हाला कि 2008 में साइक्तराष्ट महासावा ने संकल्व लिया कि 8 जून को साइक्तराष्ट द्वारा विस महासागर दिवस के रूम में नामित किया गया और पहला विस महासागर दिवस वर्ष 2019 में मापकर ये 2009 में पहला विस महासागर दिवस 2009 में हमारे महासागर हमारी जिम्मेदारी बिसय के साथ आपका मनाय गया था तो इन्हें आप लोग याद रख सकते हैं क्या कर सकते हैं याद ही तो रखना है और क्या कर सकते हैं इसमें अंगले कुश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कौन व्यक्ति स्युक्तराष्ट महसाबा की 76 सत्य के लिए अध्यक्च बने है अजीम भारुकी दुनी लुपोड अब्दुल्ला साहिद और वर्नौन केकर तो याद रखे इसमें अब्दुल्ला साहिद होंगे स्युक्तराष्ट के बारे मैं पहले भी बता चुका हूँ फरसे बता देता हूँ आपको तेकि स्युक्तराष्ट की बात होती है तो यूनाइटिड नैसंस की बात हो रही है तो इसकी स्थापना कब हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को इसका हेड़कॉर्टर निवार्ग USA में देखने को मिल जाएगा अगर स्युक्तराष्ट महासावा की बात होती है तो इसका हेड़कॉर्टर भी आपको निवार्ग में ही देखने को मिलेगा ठीक है चलते हैं आगे चलते हैं अब लोग कौन बेक थी HSBC इंडिया के नए CEO बने हुए हैं बताइए ए कह रहा है नवाब अली बी कह रहा है राजेस फाटेकर सी कह रहा हरसित नाएक और डी कह रहा हितिन्द दवे तो याद रखी हितिन्द दवे होंगे इसमें डी ओप्सन आपका बिल्कु सही होगा आप सभी जान बैंक इंडिया इसकी स्थापने की बात करें तो 1853 में हुई थी और इसका हेट कोड़र आपको मुंबई में देखने को मिल जाया को आपको चलिए आंगे बढ़ते हैं हम लोग क्या करते हैं आगे बढ़ते हम लोग कौन बैकती भारत की नए चुनाओ आयुक्त निउप किये गए हैं भारत की नए चुनाओ आयुक्त निउप किये गए हैं कि अनुब चंद पांडे रामनिवाश पाठक जमंलाल गोड़ मताएं से कौन होंगaking अनुब चंद पांडे होंगे अनुब चंद पांडे रहेगा कि श्रक्षोर मुंकर जरस to be orange, 8 1, और आपको बता दूँ कि अनुप चांद पांडी की नियुक्ति के बाद चुनाओ आयुक्त में सदसों की संक्या एक बार फिर से तीन हो गई है सुनील अरोडा का कारकाल समात होने के बाद साल 2020 में चुनाओ आयुक्त सुसिल चंद्रा को ये जिम्मेदारी संपी गई थी वही रेटायर्ड आई एस राजीक कुमार का एक अन्न चुनाओ आयुक्त थे उस समय अगर हम लोग चुनाओ आयुक्त चुनाओ आयुक्त के बारे में बात करें तो आप सभी लोगों को मालू होने चाहिए इसके बारे में कुछ point तो मालू होना चाहिए क्योंकि इसके मुख चुनाव आयुक्त की कारकाल की बात करें या अनकी तो 6 वर्स 65 वर्स आयू रखी गई यह अनकी क्या रखी गई है 6 वर्स 65 जो भी पहलो है उसे साब से बात कर रहा हूँ और इसकी स्थापना की बात करें तो आपको मालू होने चाहिए कि स्थापना 25 जन्वरी 1950 को भी थी चुनाव आयुक्त की बात हो रही है ठीक है और इसमें आप देखें तो क्या देखना है आपको जो मुख चुनाव आयुक्त होता है इसका कारकाल 6 वर्स या 65 वर्स होता है जो भी पहले हो और अन दो होते हैं जो चुनाव उनका कारकाल 6 वर्स या 62 साल आयुक्त रखे गए हैं जो भी पहले हो इनकी राश्टपती देखें अगर इनकी निवत्ती की बात हो तो राश्टपती करते हैं और जो आप आपका भार्तीय चुनाओ आयोग होता है इने लोग सभाहो, राज सभाहो, बिधान सभाहो, बिधान परिषत्दो h, राश्ठपती ho, अपराश्ठपती ho इनकी चुनाओ करवाने का जिम्छा लेता है और आप देखे कि आपके इस्थानिये जो चुनाव होते हैं नगरपाल का नगर निगाप पंचयायतों के इन्हें करवाता है आपका हर राज में आप देखते होंगे कि अपना चुनाव आयोग होता है और अगर आप लोग भारती चुनाव आयो की बात करें तो आप सभी कमालोग होगा कि अनुच्छे 324 में इसकी विवस्ता की गई है ठीक है तो अनुच्छे 324 को आप लोग याद रखा करिएगा चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्या करें कोई बिटकोईन को कानुनी मानता देने वाला दुनिया का पहला देश्ट बन गया है कौन बिटकोईन को कानुनी ज्यामा एक तरह से पहना दिया इसने कौन बन गया है बताइए उपसे अल, सल्वाडोर, पनामा, डॉमीनिकन, रिपभलिक, मैक्सको इनमें से क्या लगाओगे आप लो तो मुझे लगता है अल सलवा डोर लगाओगे लगाओगे या नहीं लगाओगे या कुछ और लगाओगे बताईए कुछ इसके बारे में और इसके बारे में विटकॉइन के बारे में बात करें कर आप लो तो देखे एक तरह से विटकॉ जो एक तरह से लेता है इनके बीच कुछ जानदा है जानकारी खट्टी करपाना मुस्किल होता है बड़ा मुस्किल होता है और यह आपकी किसी केंद्रिय बेंक द्वारा संचालित नहीं होती है इसलिए आप देखते हैं चिंता का विसाय बना हुआ है कही देशी से कानुनी इमानता दे रहे हैं लेकर हमारे देश ने अभी तक नहीं दी हुई है अलसलवाडोर बन गया एसे और एक तरह से आप लोग याद रखिए इसका कंप्यूटर नेटबर्किंग पर आधानी भुकतान होता है इसके द्वारब ठीक है अगर हम लोग अलसलवाडोर के बारे में बात करें इस देश के बारे में कुछ प्वाइंट आपको अगर बताए जाए तो मद्ध अमेरिका में इस्तिस सबसे चोटा एक तरह से देश है और इसकी राजधानी की बात करें तो सान सलवाडोर इसकी राजधानी है ठीक है अगला कुछन है हमारे सामने सोसल मीडिया कमपनी फेस्बुक ने किसे भारत में अपना सिकाय अधिकारी नियुक्त किया है फेस्बुक तो आप लोग चलाते होंगे बताईए आप लोग मुझसे भी जुड़े होंगे आप लोग फेस्बुक पे जिसी नाम से यूटूब जिस नाम से चलता है अपना और इसकी फेस्बुक की आप गर बात करें तो आपको मालो होना चाहिए फरवरी 2004 में याया हुआ था इसका है इसका हेड़कोर्टर आपको कैलिफॉनिया इवी एसे में देखने को मिलेगा इसमें कीरती दास रादी का पारीक सरेष्टी जेन और इस्थपूर्ती प्रिया तो याद रखी इस्थपूर्ती प्रिया होंगी इसमें ठीक है आपका डी ओप्शन बिल्कुल सही रहेगा अगला कुश्चन है कौन जोब इंडिया फुटवाल इसस एशन की पहली महला अद्ध्यक्च बनी है निग्लीज फुटवाॉल इसस सरेष्टन की पहली महला अद्ध्यक्च बनी होई है पिटी मार्स देवी हैविट रिनी गोल हीजोब जोन तो याद रखे डेवी हैवीट B option आपका विल्कु सही रहेगा और देखिए जो आपका English Football Association है इसकी स्थाफना की बात हो तो 24 अक्टूबर 1863 को इसकी स्थाफना हुई थी और London, US, United, UK में इसका United Kingdom में इसका मुख्याल है आपको देखने को मिलेगा चली अंगला कुशन है कौन इलावाद हाईकोट की नए Chief Justice बने है नियामूर्ती संजय यादव नियामूर्ती दीपक राओ नियामूर्ती जमन खेर और नियामूर्ती हरी राम पर्वा तो याद रखे नियामूर्ती संजय यादव होंगे संजय यादव होंगे तो इन्हें आप लोग याद रख सकते हैं और इलावाद हाई कोट आप सभी को मालू होना चाहिए एक बहुत पुराना हाई कोट है समझ रहे हैं 1866 में इसकी स्थापना हुई थी मालू होना चाहिए आपको सबसे पुराने एक परसे उच्छे निया लगों में से एक है आँगे चलते हैं हम लोग कौन इंग्लेंड के सबसे जानदा तेस्ट में खेलने वाले क्रिकेटर बने है इसट्वरड और रसीद जैम्स एंडरसन और एक है आपकी किस क्रिस् बाक्स तो याद रखी इसमें आपकी जैम्स इंडरसन होंगे सबसे जानदा टेस्ट में खेल चुकी है है पता है जैम्स एंडर्सन अगर आपको बता दूं तो इस सबसे तेज गेंद बाज है और उन्हें ने बरिविंगमेंट टेस्ट जेम्स एंडर्सन का 162 वा टेस्ट मैच खेला है उनमें ठीक है 162 टेस्ट मैच खेल चुके हैं जो आप समझ सकते हैं इंग्लेंड के हैं आगे इंग्लेंड के हैं इंग्लेंड के वारे में सुने हो अंग्रेजों के बाद इंग्लेंड की राददानी राददानी क्या है लंदन क्या है यह यह एक देश देखने को में लेगल इंग्लेंड चलिए आगे चलते हैं लोग कौन बैक्ती रक्षा कंपनी थेलेश के भारत में उपाध्यक चोन निर्देशक बने गये अमन खन्ना जैनत निगम वरुन जैस्वाल आसी सराव तो याद रखिए इसमें 80 सराव होंगे कौन सी रक्षा कंपनी थेले इसके भारत में उपार्द्यक्ष बने हैं आसी सराव चलिए यांगे चलते हैं हम लोग अंगला कुश्यन है मारी सापने पिती बस विस बाल सरम निसीत दिवस यानि कि आप देखे बच्चों की मजदूरी को रोखना बच्चों को एक तरह से मजदूरी में लगाने से रोखने के लिए ये दिवस मनायगा जाता है कि संदोहया दो में हुई थी जो अंतराष्टी सरम संगठन के बारे में सुनें न इसी के द्वारा इसकी गोशना की गई थी 2012 में मापकरी 2012 में नहीं 2002 में कभी कभी फिलो फिलो में कुछ भी बोल देता है 2002 में इसकी स्थाफना अगर हम लोग International Labor Organization यानि की अंतराष्टी सरम संगठन की बात करें तो 1919 में इसकी स्थाफना हुई थी और जैनिवा स्वीजलेंड में इसका मुख्याला आप लोगों को देखने को मिलीगा और एक तरह से आप देखिए समझें कुछ पढ़ें और अगर हम लोग इस पी थीम की बात करें सबसे जरूरी होती है थीम क्या थीम की तो 2021 में थीम रखी गए यह कुरोना वाइरस के दौर में बच्चों को बचाना कुरोना क्या है अब ही करो बाल सरम खत्म करो आई एलो इस वार की थीम क्या रखी अभी करो बाल सरम खत्म करो यह दिया आप लोग याद रख सकते हैं चलें तो आगे चलते हैं क्या कह रहा है आगे अंगला खुश्चन है मारे सामने दियेगे वर्ष 2021 में पुलित जर फ्रोस्कारों में किस भारती मूल की पत्तिकार को मिला है भारती मूल के पत्तिकार को मिला है बताई इसमें एक कह रहा है आउनी घोस किरन गौतम मेगा रोज गोपालन पी यल चौदरी तो याद रखी मेगा रोज गोपालन इसमें हैं 2021 की पुलित जर फ्रोस्कार की बात हो रही है और इस बर्ष भारती मूल की पत्तिकार है मेगा रोज गोपालन इन्हें मिला है जो पत्तिकार के अध्तागे चेत में मिलने वाला सर्वोच पुरुसकार माना जाता है और उन्हें ये पुरुसकार दुनिया के सामने चीन के बड़ी जूट उजागर करने के लिए एक तरह से दिया गया है वही अमेरिका की आसुएत सक्स जॉर्ज फिल्वाइड की हत्या का वीडिय रोकॉड करने वाली लड़की डार नेला फ्रेजियर को भी एक पुरुसकार दिया गया है फुलेत जर फुरुसकार यह आप लोग जरूरी याद रख सकते हैं और 1973 में पहली बार यह दिया गया है था ठीक है चलिए आंगे चलती कौन ब्यापार और विकास पर सविक्तराष्ट संगठन की नई महाने देशत बनी है ए उप्षन कहा रहा है जे जी बै लोड मूसी डेविड रिवेका ग्रेन इस्पैन किम हैजल वुड तो याद रखिए इसमें रिवेका ग्रेन इस्पैन विक्तराष्ट संगठन तो क्या लगाओगे सी ओप्षन और इसकी स्थापना कि अगर हम लोग बात करें युनाइटिड नेशन से कॉन्फरेंस ओन ट्रेड एंड डबलमेंट की तो 30 देसमबद 1964 को इसकी स्थापना हुई थी और जैनेवा स्वीजलेंड में इसका मुख्याल है आपको देखने को म बीलेगा आगे चलते हैं अंगला कुश्य के हमारे सम्ट अंह չर साल पिटी वर्स विस्ट रख्तदाघumm कम मनाया जाता है देहीं इनु मैंने ये देखा है कि जब दान करने की रख्तदान करने की आती है तो लोगों में कई लोगों में एक तरह सी वी त्दोन से बात होती है ठीक है तो दान करने में मुझे नहीं लगता है कि कोई नुकसान होगा आप सोचिए कई लोगों की ज्यान बच जाती है अगर तो उससे बड़ा मुझे लगता है दानी वादमी कौन हो सकता है तो विस्व रखता था दिवस कम मनाया जाता है 13 जून 14 जून 15 जून को बताई यहन में से कब मनाते हैं आप लोग एक दिन तो मनाते होंगे लेकिन कब मनाते ही कि आप लोगों को भी मालू है या नहीं है देखिए 14 जून को मनाया जाता है कब बी आप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा इस रखत दाता दिवस रखत दाता भगवान से सोचिए आप लोग की भगवान ने आप लोगों को देने लाइक बनाया है तब आप लोग दाता कहला रहे हैं तो 14 जून को मनाया जाता है और इसे मनाने का उद्धिय से ही है कि लोग जागरूप हो सके और डॉनेट कर सके अपना खून जिससे जरूरूमत मंद जो भी लोग होते है उने खून चड़ सके उने खून दिया जा सके और उनकी जान बचाई जा सके और अगर इसकी थीम की बात होती है तो इस साल की इस World Willard Donut Day की थीम रही है खून दो और दुनिया को धड़का दे रहो इस बार की थीम रखी गई है तो मुझे लगता है इसे आप लोग याद र अड़काते रहो और आप देखिए आपका खून बढ़ जाता है बहुत जल्दी इतना मत सोचा करिए इतना दिमाग मत लगाया करिएगा कि खून में कमी हो जाएगी ऐसा हो जाएगा वैसे हो जाएगा और साल 2004 में वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन ने विस्व रखते दि बात करें तो इसकी इस्थाफना साथ अपरेल उन्डी सोटालीस को भी थी और जेनेवा स्वीजलेंड में इसकी इस्थाफना की गई थी ठीक है यह आपनों याद रख सकते हैं अगला कुश्चिन है हमारे सामने कौन बैक्ती इसराइल के नई पिधान मंद्री बने हैं याद रखी नपताली बैनेट होंगे ठीक है इसमें आप लोग क्या लगाओगे डी ऑप्शन अंगला कुश्चन है कौन वैक्ती जैव प्रोद्री की कंपनी माई लेब डिसकबरी सॉलीवसंस की ब्रांड एमिश्डर बने हैं अमिता बच्चन अक्षर कुमार वीरेंद सह ठीक है चली आगे चलते हैं हम लोग किन फिल्मों की मसूर अभिनेता संचारी विजय का 38 वर्स में उम्मर में इनकी डेथ हो चुकी है एकौन थे किस कहां की अभिनेता थे कंणर गुजराती वराठी भोच्वरी बचता यह कुछ तो याद रखिए कंणर थे कंणर से जोड था ठीक है कि 2011 से उन्होंने काम सरू किया था इनकी पहली रिज्वी फिल्म थी रंगपा हो बिटना ठीक है बड़ी अजीम हो भी नाम रहता है चली अंगला देखते हैं किसे मई 2021 के लिए ICC पिलेयर ऑफ दा मंग्त कावार्ड मिला है ICC समझ रहे हैं International Cricket Council की बात हो रही है और International Cricket Council की बात करें तो इसकी स्थाफना 15 जून 1909 में हुई थी ठीक है और दोबाई United Arab Emirat में इसका मुख्याल है आपको देखने को मिल जाएगा तो बताई इसमें जो रूट इंगलेंड की थी चमिरा कपोगे देरा स्री लंका मैथ्यू बेड या ऑस्टलिया मुस्फिकूर रहीम बंगलादेश कहां के थे तो याद रख इसमें मुस्फिकूर रहीम होंगे डी ओप्सन आपका सही होगा अब आप कहेंगे कि बंगलादेश के बारे में कुछ बता दीजे क्योंकि आप सभी जानते हैं कि सबसे जांदा सी मारी बंगलादेश से लगती इसकी केपिटल राध्धानी क्या है धाका है और आपको ये बात और बतादू कि देखिए तिप पाकिस्तान मंतरी इंद्रा गांदी से पाकिस्तान ने टकर ली थी उन्होंने गुस्सा में दो टुकडे कर दिये थी पाकिस्तान की एक बंगलादेश बना दिया गया था जो नया देश बन गया था और पाकिस्तान ठीक है ऐसे लिए कहते हैं महिलाएं कभी कमजोर नहीं हो किती वर्स विश्व पवन दिवस गिलूबल बिंड डे कम मनाया जाता है बताईए इसमें कुछ विश्व पवन दिवस की बात हो रही है 13 जून, 15 जून, 16 जून और 17 जून कम मनाओगे मनाओगे भी या नहीं आप लोग तो याद रख इसमें 15 जून कम 15 जून को मनाया जाता है और इस दिवस को एक तरह से मनाने का यही उद्देश है कि पवन उर्जा एक तरह से आपने दिखा होगा देखिए आजकल आप देखिए नभी करणिये उर्जा पर बिसे ध्यान दिया जा रहा है हमारे देश में देखिया है दुनिया में क्योंकि आपको बता दूए देखिए जो कोईला है जो कच्चा देल है एक समय के बाद ही खतम हो जाएगा और आप सभी जानते हैं कि इसे बनने में हजारों साल लगते हैं और खतम कितने जल्दी से हो रहा है आप सभी जान रहे है तो कम से कम देखिए अब बिजली से हमारा कनेक्शन बहुत जुड़ चुका है उर्जा से और इसका हमें विकल्प उपलब्द कराना होगा आप देखिए आजकल हम लोग बिना बिजली के रहना मुस्किल है तो इसके लिए आप देखिए नभी करणी उर्जा कहना का मतलब है जल्द से या बायू से या आप देखिए सूर से उर्जा प्राफ्त की जाए और आप सभी जानते हैं कि जब तक पवन चलती रहेगी बायू जल रहेगा और सूर भगवान रहेगे तब ही तक हम लोग रहेगे अगर उनका भी अस्तित खतम हो जाएगा तो हमारा भी हो जाएगा तो इसी दिसा में जागरूपता फैलाने के लिए 15 जुन को ये पवन उजा दिवस मनाते हैं और इउरोपिय पवन उर्चा संग और गिलोबल विंड एनर्जी काउंसिल ने इस दिन को पहली बार 2007 में मनाय था और इसके बाद 2009 में इसे विस विस्तर पर मनाने की करने ड़े लिया गया था और 2009 तक विस पवन दिवस या बैस्विक पवन दिवस नहीं था 2009 के बाद ही यह दिन और अधिक समाविसी हो गया और इस दिन को लोगों को बताया गया तो इससे आप लोग 15 जुन को याद रख सकते हैं कौन बैकती डबलु एचो के बैस्विक भाई पी दुसन और स्वास्त तक्नीकी सलाहकाल समू के मानत सदक्स नियुक्त किये गए बताये इनमें पहला ओप्सन कह रहा है मुके सर्मा आदिल पठान मुहमद रजाक गनेश स्री नाथ तो याद रखे मुके सर्मा होगे कौन होगे मुके सर्मा होगे ए ओसन आपका बिल्कु सही रहेगा आगे चलते हैं लोग अगला कुश्चन है मारे जारी वर्स 2021 की विस्व दाता सुचकांक रिपोर्ट में भारत कौन सा इस्थान मिलाए भारत को दाता आप समझ लिए दानी दाता दसबा बारेवा तेरेव या 14 वा तो आप सभी को मालू होने चाहिए कि इसमें 14 वा इस्थान मिलाए है मैं भारत को और जारी विस्व दाता सुचकांक 2021 में जिसे वाइल्ड गिविंग इंडेक्स भी कह देते हैं इसमें भारत को दुनिया 14 सरवाद्दिक परोग कारी दिसमाना है कोविद 19 महामारी में दुनिया में दान कारेओं के रुजानों का संकित दिया है और चेरेटी एंड फाउंडिशन सी ए एब की बरस की सरवेक्षन में दान और फरुककारी गतिविदियों पर लोगडाउन के प्रभावों का उलेकिया गया है ठीक है यह आप लोग याद र प्रेमेन बनाए गए या बने हैं माइक्रोसॉप्ट आप लोगोने सुना होगा कुमार अरागो एम की किसना सत्या नडेला और सुन्दर पिचाहिए तो याद रखी सत्या नडेला है माइक्रोसॉप्ट की बात करें तो इसकी स्थाफना कब हुई थी चार अपले 1975 में इसक कौन बेक्ती भारत की डवलू टी ओ मिसंद में नेदेशक निउक्त किये गए हैं अरविंद डागर राम पिकास माधव अरजन अननद और आसीश चंदोर कर तो याद रखी इसमें आसीश चंदोर कर होंगे ठीक है डी आप्शन आपका बिलकु सही रहेगा अंगला कुक्षेन है बारे सापने किस राज जी की सरकार ने राज में बैदिक सिक्षा और संसकार बोड इस्थाफित करने की घोषना किये राजिस्थान पंजाब उत्रप दिश उत्राकर्ण बताई है इसमें तो याद रखिए राजिस्थान सरकार ने बैदिक सिक्षा और संसकार बोर्ड का गठन करने की गोसना की हुई है और इस बोर्ड के तहरे चातरों को बिज्ञान और योग के संबंद का ग्यान दिया जाएगा साथी बैदिक रिवाज और संसकार आणारि सिक्षा भी दी जाएगी एक बात और आप लोगों को बता दूँ कई लोग सोचे हैं कि जो योगा करते हैं लोग इसकी खोज बावा रामदेव ने की है ऐसा नहीं है देखिए हमारे देश में हजारों साल पहले देव रिसी जो हुगा करते हैं रिसी मुनी वो इसकी एक तरह से आप देखिए क्या करते थे योगा करते थे तो बावा रामदेव जी का कोई टेग नहीं लगा हुआ है ठीक है तो यह आप लोग आप लोगों को एक सवाल कुश्चन्स बताना है बताएए योग दिवस कम मनाये जाता है विस योगा दिवस कम मनाते हैं आप लोग ठीक है विस या वर्ड योगाडे कम मनाये जाता है और पहली बार कम मनाये गया था इसे सर्च करिए आप लोग और बताईए आप लोग तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे राजिस्थान लगाओगे यह option बिल्कु सही रहेगा पिस्षित व्यक्तित मिलखासींग का death हो चुकी इनकी मौत हो चुकी है क्रोना महामारी में एक क्या थे लेकक थे दावक थे या गायक थे या विज्ञानिक थे तो आप सभी जानते हैं दावक थे यह दोड़ते थे कितने तेज दोड़ते थे आप सभी लोगों को मालू होना चाहिए मोवी भी इन पर बनी हुई थी उसे भी आप लोग दिखा होगा और उड़न सिख्य के नाम से भी इन आप लोग जानते थे और इनका कुरोना संक्वर्ण से जूलने के बाद 91 वर्स्त की उमर में इनकी डेथ हो गई है इससे आप देखिए इनकी पतनी की भी मौत हो चुकी थी मिलखा सीन मिलखा सीन की अगर जनम की बात करने तो 20 नवंबर 1929 स्कुईड का जनम हुआ था और 18 जून 2021 स्कुईड की डेथ हो गई थी ठीक है तो यह आप लोग याद रखिएगा चलिए आगे हम लोग चलते हैं किस अप्धी की देश में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा मिला है दुनिया का नाइजिरिया, यूगांडा, बोथ स्वाना, तंजानिया तो आपको मालो होने चाहिए बोथ स्वाना है क्या है? बोथ स्वाना होगा यानि सी ओप्शन आपका बिल्कु सही होगा आप लोग ये निउच पेपर कम से कम फॉलो करते रहा करिए तो आप लोगों को मुझे लगता है बहुत कुछ जानकारी में मिलती रहेगी दच्छ अफीका के वो स्वाना की जवा नेंग, खदान में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा मिला है ठीक है? और यह आप लोग थोड़ा याद रख सकते हैं तो इसके बारे में क्या रहा हुई? बहुत स्वाना अभीकी महादीम में आप लोगों को देखने कुमलेगा बहुत स्वाना इसकी राध्धानी की बात करें तो गबारोनी इसकी राध्धानी है चलिए आंगे चलते हैं इन सभी देशों के बारे में विस्तार से बात की हुई है तो आप लोग वहाँ जाकर देखेंगे तो आपके बहुत सारकवर होगा किस राजी की सरकार ने जहाँ बोट वहाँ वैक्सीनेशन नामकविया सुरू किया हुआ है किस राजी की सरकार ने जहां बोट वहां वैक्सीन इसन नामक अभिया शुरू किया है दिल्ली जारगंड बिहार या फिर आपका उड़ी सा तो मुझे लगता है कि आपको मालू होना चाहिए दिल्ली कहां दिल्ली सरकार ने किया हुआ है अच्छी पहले और आप मैं लगवा पारे में क्या जानते हैं और दिल्ली के जो अभी वर्तमार मुकमंत्री अर्वेंत के जीवाल आप सभी जानते हैं इनकी काफी तारीफ की जाती है सिछल्प में सवश्त की चितमें के क्रण. है कि और इसे अगर हम लोग दिल्ली को राज्य बनानी की बात हो तो Cityा बेसे द सीटें देखने को मिलेगी किस देश की पिथम राष्टपती रही केनेत कॉंडा का संतानवे वर्स की उन में इनकी मौत हो चुकी है डैथ हो चुकी है नेधन हो गया है इनका सूडान के जामबिया के हैं गहना के इथोपिया के हैं तो याद रखिए जामबिया के हैं कहां के हैं जामबिया के हैं अफी की आपको दच्छडी अफीका में देखने को मिलेगा एक इस्थल बद देशे लुसा का इसकी राध्धानी है ठीक ये जामबिया की अगला कुशन है हमारे सामने हर साल विस सरडार्थी लेने लगते हैं उन्हीं को आप लोग एक तरसे सरडार्थी कह देते हैं 18 जून 19 जून 20 जून 21 जून तो याद रखिए 20 जून को ये मनाया जाता है कि अब 20 जून को ये मनाया जाता है और इस बार की थीम की अगर बात करें सबी राष्ट्रों से कारवाही की अपेक्षा करते हैं ताकि सरडार्थियों को सोरक्षा जीमरक्षक देखभाल सीखने की अउसर की उपलब देता सोनिश्चित हो सके और एक तरह से सरडार्थियों के लिए सहान भूती मिल सके उनने है उनके कोई समझ रहे हैं तो यह हो सके तो गेदर वी हील लर्ण एंड साइन इफ्वार की क्या रखी गई थी और ऐसे मनाने की घुशना सन 2000 में हुई थी ठीक है और सरडा थी यानि सरण में उपस थी सीधा सब्दे से ही अरत निकाल ले करो जो आसाहाय हैं लाचार हैं निर वही लोग तो जाएंगे चलिए आगे चलते हैं लोग 20 जून को विस्व सरणार्थी दिवस पीछे हम लोगोंने कुश्चन स्पूंचा दाव से लेजे इसका अंसर आ गया पितिवस अंतराष्टी योग दिवस कम मनाया जाता है अंतराष्टी योगा दिवस की बात हो रह गया जाता है 21 जून को मनाया जाता है और आपको बता दू कि 2000-2015मे इसे मनाने की सुरुआत हुई थी भारस से ही और आज दुनिया भर में य। इस बार की दिवस रखी गई थी ठीक है चलिए आगे चलते हम लोग एबराहिम राई सी इरान के कौन से नई राष्टपती की रूम में चुने गए चौतरे चटवे आठवे दसवे तो याद रखिए ये आठवे चुने गए इरान इरान के अब आप कहेंगे इरान कहां है आप लोगों को देखने को मिलेगा इरान कहां देखने को मिलेगा इरान की राध्धानी की तेहरान देखने को मिलेगी इरान तेक है दर्षिम एसिया का ही देश है एक इरान कौन वेक्ति भारती मूल के वेक्ति कनाडा की उच्चतम न्याले में पिथम आस्वेद नियाय मूर्ती बने है एक दिन मुझे लगता है कि दुनिया में ऐसा आप लोगों को देखने को मिलेगा कि हमारे देश के जो आप खेएगी एक तरह से भारती मूल की लोग पिधान मंत्री होंगे मुख मंत्री होंगे राष्टपती होंगे आप समझ रहें कमला हैरिस और राष्टपती है भारती मूल की है तो कौन भारती मूल की वेक्ति कनाडा की उच्चतम न्याले में पिथम आस्वेद नियाय मूर्ती है कफील खान, अजय चंद्रा, रहीश कुमार, महमूद, महमूद जमाल तो याद रखी महमूद जमाल होंगे ठीक है कनाडा की उच्चतम न्याले की आस्वेद नियाय मूर्ती बनाए गए उत्री अमेरिका में आप दोख देखेंगे, कनाडा आपको देखने को मिलेगा, वो टावा इसकी राधधानी है ठीक है चलिए आगे सलते हैं अंगला कुश्चन क्या है हमारे समने किस भारती मूल की महला ने वर्स 2021 का यूरोपिय अविस्कारक पुरुष्कार जीता है अमीता राओ, सुमित्रा मित्रा, रजनीतर पार्टी, बरसा सी, तो याद रखे सुमित्रा मित्रा होंगी इसमें बी ओप्शन आपको बिल्कुल सही रहेगा यूरोप का सबसे पितिष्ठित अवार्ड है यूरोपियन इनवेंचर अवार्ड 2021 या पुरुष्कार उन्हें नेनो फिरुद्गी की इस्तमाल सिद्धातों को और मजूद बनाने के लिए उनके द्वारा किये गया काम के लिए दिया गया है एक परसे ठीक है तो याद रखेगा आप लोग चलिए आगे चलते हैं अंगला कुश्य ने पिति वर्स विस्व संगीत दिवस का मनाया जाता है विस्व संगीत दिवस आप लोगों को संगीत सुनना पसंद होगा अप लोग बताईए किसके गाने सुनना आप लोगों को बड़ा अच्छा लगता है क्या आप में से कोई सिंगिंग भी करता है यह भी बताईए 19 जून 20 जून या फिर 21 जून या 22 जून तो याद रखे 21 जून होगा इसमें बिश्व संगीत दिवस 21 जून को मनाया जाता है और इसके बारे में अगर कुछ और बात करें तो दुनिया भर में 21 जून को मनाया जाता है एक तरह से और इसकी सुरुआ साल 1982 में हुई थी फ्रांस में ठीक है यह आफ लोग और फ्रांस के लोगों की संगीत के पिती दीवानगी को देखते हुए उन्हें उन्हें इस दिवस को मनाने की गोश्णा की थी फेडी डी ला म्यूजिक के नाम से भी जाना जाता है इस तिन को फेटे डीला म्यूजिक चली आगे चलते हैं कौन ओलंपिक में हिस्सा लेने वाली पहली ट्रांस जेंडर एथलीट बनी है हो सकता है यह कुश्चन स्पूच ले आप से कौन ओलंपिक में हिस्सा लेने वाली पहली ट्रांस जेंडर एथलीट बनी है मैक्स जोर से एलीना योगन हर हावर्ड वेट लिप एक बात और आपको बता देखिए पहले ट्रांजेंडरों के साथ बहुत बुरा भीद भाव किया जाता था लेकिन आप देखिए एक समय बदल रहा है मुझे लगता है और न्यूजी लेंड की वेट लिप्टर है ठीक है लोरेल हावर्ड हावर्ड इन्होंने ओलंबिक में हिस्सा लेने वाली पहली ट्रांजेंडर बनी हुई है और बिवाद भी काफी रहा था इनकी जाने से पहले हावर्ड ने 2017 विस्ट चेंपियंसिप में रज़त पदक और साव मोवा में 2019 में पिसांग चेतरी एक खिलो में स्वेड पदक भी जीता था तो यह आप लोग याद रख सकते हैं के बारे में अंगला कुश्यर है मारे सामने 2021 की बैस्विक सांथी सूचकांग बैस्विक सांथी सूचकांग में भारत का कौन सा इस्थान रहा है अब आप सोचके देखिए मैं आप से ही पूंचता हूं कि बैस्विक सांथी सूचकांग हमारे देश में कैसी सांथी है कितनी सांथी है यह आप लोगों को देखने को 133 बाह है 148 बाह है या 56 बाह है बताइए कुछ इसके बारे में कौन सा होगा तो इसमें याद रखिए सीधा सा मतलब है कि 135 बाह होगा बी ओप्सान आपका बिल्कुल सही होगा और बैस्विक सांथी सूचकांग है बैस्विक सांथी सूचकांग है 135 बेस्थान पर रहा है बारत एक सो किदमे 135 बेस्थान पर रहा है और एक आपकी इंस्टिट्यूट फोर एकोनोमिक्स एंड पीस द्वारा बैस्विक सांथी सूचकांग जारी किया जाता है और याद रखिए इसका पंदरवा संसकर्ण है ठीक है और 163 देशों को इसमें सामिल किया गया था जिसमें हमारा 135 बाइस्थान है पिछले साल 137 से बेस्थान पर थे यमन आपको 162 बाइस्थान मिला है अब ग्रानिस्थान को 163 बाइस्थान मिला है यह भी आप लोग याद रख सकते हैं आइसलेंड विसम सरवादक सांती मैदेश है तो आइसलेंड टॉप पर है यह भी आप लोग याद रखें बूटान को 22 बाइस्थान मिला है हमारे पड़ोसी है नेपाल को 85 बाइस्थान स्री लंका को 95 बाइस्थान को 150 बाइस्थान तो आप देखें कि हमारे पड़ोसी ज स्थान हमें मिला हुआ है इस बात चलिए आगे चलते हैं पिति वस अंतराश्टी बिद्भा दिवस कब मनाया जाता है और इसे मनाने का उद्देश क्या होता है मुझे लगता है उद्देश आप लोग बहतर समझते होंगे 23 जून को 25 जून को 20 जून को 21 जून को तो यादर की 23 जून को मनाया जाता है यह ओप्सन आपका बिलको सही है और इसे मनाने पहली बार 23 जून 2011 को पहली बार से उतराश्ट महासबाद वारा अंतराश्टी बिद्भा दिवस मनाने की गोष्णा हुई थी ठीक है और बिद्भाओं की इस्तिती को बिशेश तोर पर पर आपको बताया जाता है एक बात आपको बता दू देखी एक बात आप सभी जानते कि जिसका पति खतम हो चुका है तो इसके साथ बहुती बुरा विवार किया जाता है अगर सुबह से वो मिल जाए तो इसे आसोग माना जाता है तो देखिए अब ऊपर वाले की सब आप लोग ऊपर वाले को मानते हैं तो ऊपर वाले की क्या है लेकिं मुझे लगता है इस तरह का वेदभाव नहीं दिनी चौधरी माओ या सूधन तो याद रखी माओ माओ वाया सूधन होंगी इसमें ठीक है क्या लगा हुए आप लोग डी ऑप्सन आपका दिल को सही है इन्डिया नियर फोर्स की बात हो रही है आठ अक्टूबर 1932 को इसकी एक तरह से आप देखे इस्थाफना की गई थी नियू दिल्ली में इसका मुख्याल है देखने को मिलेगा चली अंगला कुषण देख लेते हैं जम्मू कस्मीर को आप जानते हैं कि दो भागों में बाट दिया गया लद्दाग और जम्मू कस्मीर लद्दाग में आप देखे बिधान सभा नहीं होगी लेकिन जो जून को 24 जून को 25 जून को तो याद रखे 23 जून को यह मनाय जाता है 23 जून 1948 से हर वर संतराष्टी ओलपिक दिवस मनाय जाता है तो यह अब लो याद रख सकते हैं अगला है कौन इलावाद उच्छने आले के कारवाहक मुखने आदीस बने है मुनेसोर नात भंडारी अर्विन दास सर्मा राजगोपाल मेगवाद पवंसी खत्री तो याद रखे मुनेसोर नात भंडारी तो यह अब लोग ज़रूर याद रख सकते हैं चली आगे चलते हैं किस राजी की सरकार ने युवाओं के लिए मुखमंतरी युवा उद्धिमी योजना शुरू की हुई है किस सरकार ने युवाओं कि लिए मुक्वंत्री युवा उद्धिमी युजना सुरुआत की हुई है और ईसे युजना के तहित्ध है नया उद्ध्योंः लगाने के लिए अधिक्तम दस लाक रोपे की राची दी जाएगी और इसमें अधिक्तम पांच लाग रोपे अनुदान की रूम में और बाकी पांच लाग रोपे रेड करच की रूम में एक पिती सब ब्यात दर्पा उपलब्द कराए जागा और इससे योजना का उद्दी से है कि उबाओं को सक्चम और आग्मिन भर बनाए जा सके क्योंकि आप देखें नौकरी सभी को सरकाली नौकरी उपलब्द कराना पाना मुस्किल है और विहार की बात करें अगर तो आप सभी जा देखोंगे विहार की राधनी पटना है पटना और विहार में बड़े भुचपूरी सौंग सुने जाते हैं आप लोगों कुमाल होगा मालुख है नहीं है बिहार बिहार की स्थापना की बात करें तो 26 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना की गई थी सुक्राइब किसी को सीखना है तो नी आटियस कुमार से सिखिए है आप देखे किसी की सरकार कोई भी चुना हो जीतता हो लेकर मुंकल में बनते है दर्ली है अगराल सेट कुमलेगि और राईसमा में सॉले सीटे लोग साबा मरें बात tuh 14 सीट पैर अटिक्सापा आँगे हमारा questions क्या पूछ रहा है किस cricket team ने World Test Championship की पहली trophy जीती है किस cricket team ने World Test Championship की पहली trophy जीती है England, भारत, स्रीलंका New Zealand तो याद रखे New Zealand किसने New Zealand और New Zealand के बाद में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि पिसांत महासागर में यह देखने को मिलेगा आपको New Zealand अंगला हमारा questions हमारे सामने किस राज्य में दुनिया का पहला अनुवालसिक रूप से संसोदित rubber plant लगाया गया है उत्राखंड असम तमिलाडू मिखाले तो याद रूखे असम में लगाया है कहा लगाया गया है असम में लगाया गया है दुनिया का क्या पहला अनुवालसिक रूप से संसोदित rubber plant की बात हो रही है और rubber गुहाटी सुने यहीं लगाया गया है और असम के बारे में अगर कुछ आपको बताया जाए तो 26 जन्वरी 1950 को इसे रूप बनाया गया था और दिस्पोर इसकी राधानी है कहा और इसमें आपको बता दूँ कि यहां आपको बिदान सभा में 126 सीटे देखने को लिए कि राज सभा में साथ सीटे हैं लोग सभा में 14 सीटे हैं ठीक है चलिए आंगे बढ़ती हम लोग अंगला कुक्षिन है मारे साबने कौन भारती है ओन फिलस्की वियरे वॉल्स सैडी के लिए ब्रांड एमिश्डर बने है कौन भारती है ओन फिलस्की वियरे वॉल्स सैडी के लिए ब्रांड एमिश्डर बने है अमिरिकान रडवी सिंग जसमीत बुमरा दिराट को लिए बताए इसमें से एक कौन होंगे तो याद रखे जस प्रीत बुम्रा होगे C option आपका बिल्कु सही होगा इसमें और यह पहली global smart smart variable device है है चलिए अगला questions लेखते हैं जारी report के मताबिक कौन 100 साल में दुनिया की सबसे बड़ी दानवीर बने हैं बिल्गेट्स, वारेन बफे, जमसेज जी टाटा, अजीम पेरमजी तो याद रखें जमसेज जी टाटा होगे और एक बात और आपको बता दो देखिए जमसेज जी टाटा अपने धन बहुत सारा दान करते रहते हैं बरना आप सोची एक पता नहीं कहां होते एक होरोन रिपोर्ट और एडेल गिप फाउंडिशन द्वारा तेयार की गई पच्चास दान बाइरों की सूची में जमसेज जी टाटा को पिछले सौ सालों में दुनिया का सबसे बड़ा दान भी चुना गया है और इनकी द्वारा इस था भी टाटा समूई उनने सबसे जान्दा यानि की 102 अरब डॉलर करीब 75 खरब 70 अरब 53 करोड 58 लाग रुपे का दान किया है ठीक है और इनकी कंपनी आप देखते हैं नमक से लेकर सौफ्ट वेयर तक बनाने का काम करती है टाटा समूई तो यह आफ लोग याद रख सकते हैं जमसेज जी टाटा सुने हो इनके बारे में या नहीं चलिए और जमसेज जी टाटा के बारे में बात करें तो आपको बता दो 3 मार्च 1849 में इनका जनम हुआ था और 19 माई 19 माई 1849 में समझ रहे हैं तीन मार्च 1849 में इनका जनम हुआ था और 19 मई 1904 में इनकी डेथ हो गई थी। तब से आप देखिए ये चला रहा है कंपणी उनिके नाम पर है। कौन दिल्ली खेल विश्विध्याले की पहली कुल्पति बनी है। कौन दिल्ली खेल विस्त विद्ध्या लेगी पहली कुलपती बनी है पीवी सिंदू और साइना नेहेवाल दूती चंद करनम मल्ले सुरी तो याद रखे करनम मल्ले सुरी होगी इसमें कौन होगी करनम मल्ले सुरी यानि कि D-Option आपका बिलकुँ सही रहेगा और आपने देखा है कि भारत की पहली मैहला ओलंपिक मेडल विजेता है करनम मल्ले सुरी तो याद रखेगा और दिली विधान सबा ने वरस 2019 में दिली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी स्थापित करने के लिए विधियर पारित किया था इस यूनिवर्सिटी में केकिट, फु और डॉक्टरेट की डिगरी भी दी जाएगी ठीक है तो आप लोगों को अगर खेल में रुची है तो आप लोगों भी जाकर यहां से पढ़ सकते हैं कौन वेक्ति संजेक उठारी के स्थान पर केंद्रिय सतर्क्ता आयोक के नियुक्त यानि किसी भी सी के नियुक्त किये जाएंगे बिमल एस जन सुरेश एन पटेल रफीक मलेक केकिस को स्वामी तो याद रखते सुरेश एन पटेल होंगे इसमें केंद्रिया सतर्क्ता आयोक्त और आप सभी जानते हैं केंद्रिया सतर्क्ता आयोक्त के बारे में आप लोग जानते हो या नहीं जानते हैं केंद्रिया सतर्क्ता आयोक्त एक सीर सस्त सतरक्ता संता है जो किसी भी कारिकारी प्राधिकर्ण की नियंतर से मुक्त है और केंद्रिय सरकार केंद्र सभी सतरक्ता गतिविधियों की नियंगरानी करता है साथी केंद्रिय सरकारी संगत्नों में बिवेन प्राधिकारियों को उनके सतरक्ता कारियों की योजन वाली विश्टाचा निरुधक सम्ती की सिफारिश पर इस्थापित की गई थी और केंद्रिय सतक्ता आयो अधिनियम 2003 द्वाराय से साम विधिक दर्जावी प्राप्त हो चुका है तो यह आप लोग याद रखिएगा और CBC यानि की केंद्रिय सतक्ता आयो किसी भी मंतराले विवाक की दिन नहीं आता है यह ऐसे उतंत निकाय है और केबल संसर्ट की पिती उत्तरदाई होता है यह भी आप लोग याद रखिएगा चली अंगला कुश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कौन ओलम्पिक एक कट में प्रवेश करने वाली पहली भारती तरग बनी है श्रीहरी नटराज, खोसागरा रावत, संदीश जिस, सेजवाल और साजन प्रिकास तो याद रखिए इसमें क्या होगी साजन प्रिकास होगे डी आप्सन बिल्कुल सही रहेगा किस देश ने दिन में टेली विजन पर जंक फूर के विग्यापन दिखाने पर रोक लगाई है भारत, वेटेन, नाइजेरिया, यूजिले, तो याद रखिए वेटेन लगाई हुई है इसमें क्या लगाऊगी, बी ओप्सन आप लोग, टिक लगाऊगे जारी 2021 की रिपोर्ट की मताविक कौन सा सहर कामगारों के लिए दुनिया का सबसी महेंगा सहर बना है वेरूत लेवलान, अस्वा, अस्दगावाद, तुर्कमिनिस्तान, संगाई चीन, जनेवा, सुईचलेंड तो अस्दगावाद, तुर्कमिनिस्तान है और ये सिया का ही एक तरह से आप देखिए, ये सिया में ये फड़ता है मद्दे सिया में आपको देखने को मिलेगा अस्गावाद इसकी राजदानी है अंगला कुश्चन है हमारे सामने पिती वर्स पूरे भारत में 29 जून को राष्टी सांकी की दिबस किनके जनम दिमन पर मनाया जाता है स्री निवासन रामानुजय पिसांथ चंद महाल नौबिस सतिन नाथ पोस समरेंद नाथ रोय तो याद रखे पिसांथ चंद महाल नौबिस की ठीक है याद रख सकते हैं 29 जून को राष्टी सांकी की दिबस मनाया जाता है पूरे भारत में ठीक है और सांकी की ये थे पिसांथ चंद महाल नौबिस इनके जनम दिन पर एक तरह से इसी मनाने की बात हो थी और 2007 में महाल नौबिस की जनमति थी की अर्शा पर इसी मनाने का ये तरह से फैसला दिया था अगला कुश्चन है कौन प्रेक्ति के अंदरीय जाच विवरो CBI की नई बिसिस निदिसक निव्ट किये गए है के अंदरीय जाच विवरो की बात हो रही है समझ में आया तो राजीत चंदन कमल जैसवाल अमनपुरोहेद परवीन सेनहा तो याद रखे परवीन सेनहा होंगे इसमें और अगर हम लोग क्रेंटल विवरो आप इनवेर्टिकेसन की बात करें तो इसकी स्थाफना एक अपरेल 1963 में होई थी और निव दिल्ली में इसका मुख्याल आपको देखने को मिलेगा कौन बेक्ती ट्विटर इंडिया के नए सिकायत अधिकारी बने हैं ट्विटर इंडिया की बात हो रही है जेरेमी केसल अजीत निगम आर्या फिरजाबती लोसो फेडररसन तो याद रखे इसमें आपकी होगी कौन जेरेमी केसल ए ओप्सन आपका विल्कु सही है ट्विटर पर आप लोग होगी ट्विटर आप लोग केंपियन चलाती रहते ना ट्विटर की बात करें तो इसकी स्थापना कब आया था स्थित में 21 मार्च 2006 में ठीक है सैन फ्रांसिसको कैलिफॉनिया यूएसे में इसका मुख्याला आपको देखने को मिलेगा ट्विटर का चली आगे बढ़ते हैं लोग कि बढ़ते आंगे किस राज्य सरकार ने पीछे पहुंसते जा रहे हैं आगे चलना है अंगला कुशन हमाते सामने वार्टसप ने किसे भारत में अपने भुक्तान कारोबार का प्रमुक निउक्त किया है आलो क्या दो रागवपुरी मनेस महत्मे और निसा देवगन वार्टसप की बात हो रही है मेसेंजर वार्टसप मेसेंजर भी आप लोग यह उच करते हैं तो इसमें आप देखे मनेस महत्मे होंगे ठीक है C option आपका बिल्कु सही रहेगा अगला question है हमारे सामने 28 जून को भारत ने किस आधुनिक मिसाईल का सफल परीक्षन किया है पित्वी प्राइम अगनी प्राइम आकास प्राइम या फिर आपका नांग प्राइम तो याद रखी इसमें अगनी प्राइम होगा अगनी प्राइम होगा मिसाईल आधोनिक मिसाईल आजकल आप देखिए मिसाईले बनने लगी है और DRDO द्वारा इसे विक्सित किया गया है अब आप लोग कहेंगे कि DRDO के बारे में कुछ बताईए रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन तो इसकी स्थापना DRDO की स्थापना 1958 में होई थी इसकी DRDO भवन डियो दिल्ली में इसका मुक्याला आपको देखने को मिल जाएगा और इसकी नियू किलियर चमतापाली मिसाईल को उडिशा के चान्दीपुर तट से परिक्षन किया गया था और नए मिसाईल की रेंज एक हजार से दोहजार किलो मीटर तक ही की है और भारत में मई 1989 में पहली बार मध्यमदूरी की वेलिश्टे मिसाईल अगनी एक का टेस्ट किया था उस समय इसकी मारक चमता सासो से नौसो किलो मीटर हुआ करती थी ठीक है कौन डौफ टेस्ट में फैल होने वाली भारती महला क्रिकेटर बनी है इसमीती मंधाना, सैफाली बर्मा, हरलीन दियूल, अंसुला राओ बताई है तो याद रखिए इसमें अंसुला राओ होंगी डी ओप्सन आपका दिलकु सही रहेगा अंगला कुशन एक किस भारतीयों को 2021 का जापान का पितिश्टी Grand फोकु ओका पुरुसकार मिला है रवीश कुमार पाला गुम्मी साइनाथ पुनीत तरपाटी जैंत गोसवामे तो याद रखिए पाला गुम्मी साइनाथ पाला गुम्मी साइनाथ साइनाथ इन्हें सम्मानित किया गया है जो जापान के पितिश्टी Grand फोकु ओका पुरुसकार और साइनाथ एक पितिश्ट पितिबद बथिकार है समझ रहे हैं? जो भारत में खेती करने वाले गरीब लोगों की आवाज उठाती है उनके काम के लिए एक तरह से उन्हें दिया गया है कौन पिकती Indian Federation of United Nations Association की नई अध्यक्च निवप किये गया है Indian Federation of United Nation Association की अध्यक्च बनाए गया है इसका सौट फॉँम अगर कहें तो सौट में से I, F, U, N, A, V कहते हैं अजय ठाकुर जमन मेनन संभूनाद स्री वास्ता हो रविन्द चावला तो याद रखें संभूनाद स्री वास्ता होंगे इसमें Indian Federation of United Nations Association की बात करें तो 1953 में इसकी स्थापना हुई थी और निव दिल्ली में इसका आपको मुख्याले देखने को मिलेगा स्थापनाज़ा है वो अपने आपको बहाल ला रहे हैं आपको अगर कोई सिकायत है तो आप देखिए तरनता आप लोग Facebook, Twitter पर आप लोग टेक कर देते हैं आप लोग सिकायत कर देते हैं लेकिन आप दिखिए इसका दुर्पियोग चाल्दा हो रहा है जूटी खबरों को फेलाने में जानदा इसका उप्यों होता है 30 जून 27 जून 29 जून 25 जून तो इसे 30 जून ठीक है क्या 30 जून सोसल मीडिया आप सभी एक्टिव होंगे मुझे लगता है और पहली बार 30 जून 2010 को बिश से सोसल मीडिया दिवस मनाय गया था ठीक है आप लोग भी अगर जूटी खबर हुआ करें तो मत आंगे बढ़ाया करिए का स्टियर किया करिए का पितिवस विस छुद्ध दिवस छुद्ध ग्रह दिवस कम मनाय जाता है 27 जून को 28 जून 30 जून और 1 जूलाई तो याद रखिए 30 जून को मनाय जाता है विस छुद्ध दिवस छुद्ध ग्रह दिवस 30 जून को मनाय जाता है कब 30 जून को मनाय जाता है और इसलिए 30 जून को मना जाता है क्योंकि साइवेरिया में तुंगुस्त का नदी के करीब 30 जून 1908 में एक बहुत ही बड़ा विस्पोट हुआ था जिसे तुंगुस्त का फिरभाव कहा जाता है और साइवेरिया में तुंगुस्त का नदी के असपास घटित हुई इस घटना की याद में हर साल 30 जून को यह दिन बनाया जाता है और एस्टिरोईड से होने वाली खतरों के बारे में लोगों की जानकारी और लोगों को जागरूप बढ़ता बढ़ाने के लिए एक तरसी एज दिन बनाया जाता है कौन सभी पर आरूपों में भारत का पितिनी दित करने वाली सबसे कम उर्मे में किरकेटर बनी है कौन है दीपती सर्मा सेफाली वर्मा सिखापांडि प्रिया पूनिया तो याद रखिए सेफाली वर्मा होंगी ठीक है बी ओप्सन आपका बिल्कुस सही रहेगा और करकेटर है महला करकेटर तीनों पर आरूपों में भारत का पितिनी दित करने वाली सबसे कम उमर की करकेटर बन चुकी आपको बतादू सेफाली ने 17 साल 150 दिन की उमर में इंगलेंड के खिलाव अपना वंडे डिबू किया था और उन्होंने इतियास रच दिया था सेफाली से पहले ये रिकोर्ड इसमीती मंदतानाता के पास है उन्होंने 18 साल 26 दिन की उमर में तक करकेट की तीनों पर आरूप में भारत का पितिनी दित किया था फिलवाल ओए इस मामले में दूसरे नमबर पा गई है वही तीसरी नमबर भारती टीम की तेज गयनबाज इसांग सर्मा है जन्होंने 19 साल 152 दिन की उमर में एक कमाल किया था ठीक है आगे है कौन राज़ भारत का पहला रेवीज मुप्त राज़ बनाए मडीपुर विहार 36 गड या फिर गुआ तो याद रखे गुआ होगी इसमें रेवीज मुप्त बन चुका है गुआ भारत का पहला रेवीज मुप्त राज़ बन चुका है राज़ की मुखपंतरी पिर मोथ साबंत ने इसकी गोशना की थी और रेवीज नेदन का का रेवीज अगर हम लोग देखे गुआ की बात करें तो इससे राज़ बनाया गया था 30 मई 1987 को और इसकी राध्धानी की बात करें तो पढ़जी इसकी राध्धानी है और यहां बिधाल सभा सीटें देखने को मिलेगी 40 सीटें और राज़ सभा में एक सीफ है लोग सभा में यहां दो सीटें आपको देखने को मिल जाएगी तो यह आपका जून महिने का जो भी करेंट अफेरस की गटनाय गटी उनसे सम्मदित आपके जितने भी तरह की कुश्चन्स बन सकते थे उन्हें हम लोग उन्हें विस्ताल से देखा हुआ है यह की करके देखा हुआ है तो जून के बाद जुलाई महिने में हम लोग मिलते हैं जुलाई महिने के भी सभी कुश्चन्स आपके सामिल किये जाएंगे और बड़े विस्ताल से बात करेंगे हम लोग आप लोगे निवाय करती रहिए, हम लोग उस महीने में मिलते हैं, ठीक है?